नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND COACHING CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। हम सभी जानते हैं इतने लिमिटेड टाइम में चीज़ों को रिवाइज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन फिर भी अगर परेशानी आ गया है तो उसको तो हम लोगों को सॉल्व करना ही होगा, उस परेशानी से लड़ना ही होगा। हम लोग कोई एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते हैं कि हम लोगों के पास समय है या नहीं। जो भी अपने तरफ से हम कर सकते हैं वो तो करना ही पड़ेगा और वही हम लोग यहाँ पे प्रयास कर रहे हैं। आपको ये एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए कि हम जो है मेहनत नहीं किए इसलिए मेरा एग्जाम नहीं निकला। एग्जाम निकलना ना निकलना ये बात की बात है। अपने तरफ से पूरा मेहनत करना ये आपका एक तरह से कहिए कर्तव्य है और ये आपको करना भी चाहिए और वही हम लोग कर रहे हैं। और जो भी चीज़ आपको करने के लिए कहा जाता है वो चीज़ हम खुद करके यहाँ पे आपको बता रहे हैं, तब आपको करने के लिए यहाँ पे हम कह रहे हैं। तो इस तरह से यहाँ पे आज हम लोग पेपर वन को डिस्कस करने वाले हैं। पेपर वन आप जानते हैं, जैसे पेपर टू इंपॉर्टेंट है, पेपर वन भी है, लेकिन पेपर वन पे हम लोग डिस्कस नहीं कर रहे थे क्योंकि ये बहुत लेंदी टॉपिक है। अगर इसमें हम लोग इंटर करते तो एक लंबा समय खींचा जाता। लेकिन अगर लास्ट टाइम में हमको रिवीजन करना है तो क्या कर सकते हैं, जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि JPSC में इससे पहले पूछे जा चुके हैं, तो इस तरह के प्रश्नों को आज यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे और ये जानने का प्रयास करेंगे कि JPSC किस तरह के प्रश्न पूछता है, चाहे वो सिविल सर्विस का एग्जाम हो चाहे अदर कोई भी एग्जाम हो। तो इस तरह से आपको JPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ में आ जाएगा कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स में किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं और उसको हम लोग इस वीडियो में रिवीजन करने का प्रयास करेंगे। हम प्रयास करेंगे कि सिलेबस के अनुसार आपको चीजों को बताया जाए। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहला टॉपिक है हिस्ट्री, इसमें पंद्रह क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो JPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा आज दो हज़ार इक्कीस तक जो एग्जाम हुआ था उसमें इतिहास से दो सौ तेरह प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं। तो इन दो सौ तेरह प्रश्नों को, जिसमें इतिहास में आपका प्राचीन, मध्यकालीन और आपका आधुनिक तीनों भारत यहाँ पे आता है, तो ये आपका दो सौ तेरह प्रश्न को हम लोग यहाँ पे रिवीजन करेंगे। फिर सेकंड नंबर में यहाँ पे आपका ज्योग्राफी, जिससे दस प्रश्न यहाँ पे आपको पूछा जाएगा। तो इसी तरह से आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखिएगा तो दो सौ सात प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर में पूछा गया है JPSC के द्वारा। उसके बाद तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है हम लोगों का पॉलिटी, जिससे दस प्रश्न पूछा जाएगा। और पॉलिटी से जो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है JPSC में दो सौ ग्यारह प्रश्न दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पे पूछा गया। अगला जो सेक्शन है थोड़ा सा वास्ट है और एक तरह से कहिए डायनेमिक है, टाइम टू टाइम चेंज होते रहता है, जो कि इकोनॉमिक्स है। तो अगर समय बचेगा तो हम लोग इकोनॉमिक्स को भी यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। ये हो सकता है out of question, out of date वाला क्वेश्चन मिल जाए, लेकिन फिर भी बेसिक चीज अगर समझने लायक होगा तो उसको भी हम लोग समझेंगे। इसके बाद science और टेक्नोलॉजी काफी इंपॉर्टेंट है, पंद्रह सवाल है और science और टेक्नोलॉजी के कुछ पार्ट जो है ऑलरेडी हम लोग JSSC के समय रिवीजन कर चुके हैं, तो उम्मीद करते हैं थोड़ा बहुत आपको आइडिया होगा। तो लास्ट में अगर टाइम बचेगा तो हम लोग जो है वो science को भी यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो अपने तरफ से हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं कि चीजें जो है रिवाइज हो जाए, जितना होगा ठीक, नहीं होगा तो कम से कम अपने में ये एक तरह से कहिए गलानी नहीं रहेगा कि हम लोग जो है प्रयास नहीं किए थे। अपने तरफ से जो भी JSSC या JPSC जो भी हम लोगों को समय दिया है वहां पे हम लोग प्रयास कर रहे हैं।
चलिए देखिए, अभी अगर आप दोष देते रह जाइएगा कि इतना कम समय दिया है, हम क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, तो दोष देने वाला देते रह जाएगा और मेहनत करने वाला निकल जाएगा। इसीलिए आप इतने दिन से पढ़ रहे हैं, एग्जाम इतना दिन से पेंडिंग है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आप पढ़ रहे होंगे, बस उसी चीज़ों को रिकॉल करना। ऐसा नहीं है कि इतिहास आप पहली बार पढ़ रहे हैं, इससे पहले भी पढ़े होंगे, बस चीज़ों को हम रिवाइज करवा रहे हैं जो कि एग्जाम में आया हुआ है, वो भी JPSC के एग्जाम में आया हुआ है, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज होने वाला है। चलिए यहाँ पे आपको एक चीज़ और क्लियर कर देते हैं कि इतना लिमिटेड टाइम में हम चीज़ों को रिवाइज करवा रहे हैं, तो किसी भी आंसर के सॉरी आंसर को एक्सप्लेन हम नहीं करेंगे, केवल आंसर, क्वेश्चन और आंसर यहाँ पे पढ़ेंगे। अगर किसी का एक्सप्लेनेशन आपको जानना है तो वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, एक्सप्लेनेशन यहाँ लिखा हुआ है, आप एक्सप्लेनेशन पढ़ सकते हैं उसका। चलिए यहाँ पे शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला टॉपिक है यहाँ प्राग ऐतिहासिक काल। प्राग ऐतिहासिक काल किसको कहते हैं? जिसका जो है लिखित आपका कोई भी साक्ष्य आपको नहीं मिलता है, उसको हम लोग प्राग ऐतिहासिक काल कहते हैं, जिसमें आपको है ना पूरा तात्विक जो अवशेष है उसी के आधार पे आपको इतिहास को रचना पड़ता है। फिर आदि ऐतिहासिक काल में होता है सैंधव सभ्यता, जिसमें कुछ लिखित स्रोत तो मिलते हैं लेकिन उसको पढ़ नहीं सकते हैं। और एक होता है ऐतिहासिक काल, जैसे कि वेद, जिसको हम लोग पढ़ रहे हैं और उसके बारे में जान रहे हैं। तो चलिए प्राग ऐतिहासिक काल में देखते हैं पहला जो सवाल है वो कौन सा आपका होने वाला है। पहला सवाल हम लोगों का है, मानव उपयोग में लाई गई पहली धातु कौन सी थी? तो इसका सही आंसर है तांबा। तांबा का एक तरह से कह सकते हैं पहली बार यहाँ पे प्रयोग किया गया था। उसके बाद ताम्र पाषाण युग यहाँ पे आता है, जिसमें पाषाण और तांबा दोनों को मिला के यहाँ पे प्रयोग किया जाता है। तो याद कीजिएगा, पहला जो धातु है जो कि मानव के द्वारा उपयोग किया गया वो कौन सा था? तांबा था। अब हम लोग चलते हैं सैंधव सभ्यता में, जो कि आद्य ऐतिहासिक यानी कि लिखा हुआ साक्ष्य तो मिला है लेकिन हम लोग उसको पढ़ नहीं पाए हैं। तो इस तरह से भारत में चांदी उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य जो है वो आपको कहां पे मिलेंगे? तो ये आपको हड़प्पा में ही देखने को मिलेंगे। कहने का मतलब हड़प्पा संस्कृति में हमको चांदी का साक्ष्य मिलता है, लोहा नहीं मिलेगा लेकिन आपको चांदी वहां पे मिलेगा। सोना का भी वहां पे साक्ष्य आपको देखने को मिलता है। कई आभूषण जो है आपको यहाँ पे देखने को मिले हैं। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता निम्न में से किससे संबंधित है और व्यापार करती थी? मतलब सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो आ, हम लोग देखते थे वहां जो लोग भी रहते थे वो कहां कहां से व्यापार करते थे। तो अगर आप देखिएगा तो पर्शिया से भी व्यापार करते थे, मेसोपोटामिया से भी और मिस्र से। क्लास 12 का आप एनसीईआरटी पढ़िएगा प्राचीन भारत, तो वो सारा मैप के साथ ये दिखाया हुआ है। तो इस तरह से आंसर जो हो जाएगा हमारा सभी होगा कि मेसोपोटामिया से भी करते थे, मिस्र से भी करते थे और पर्शिया से भी ये जो है आपका एक तरह से कहिए व्यापार करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हड़प्पा का बृहदतर स्थल कौन सा है? मतलब सबसे बड़ा स्थल जो है वो कौन सा है? तो कई हड़प्पा स्थल है जिसमें से भारत में जो बृहदतम बड़ा स्थल है वो माना जाता है फिलहाल के लिए राखी गढ़ी। तो इस तरह से यहाँ पे राखी गढ़ी के बारे में दिया गया है। तो यहाँ पे हम लोग चार प्रश्न देख लिए। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर यहाँ पे बढ़ते हैं।
चलिए अगला है पुराणों की संख्या कितने हैं, तो कितने पुराण हैं, तो 18 यहाँ पे पुराण है। तो इस तरह से यहाँ पे आपके सभी पुराण आपको थोड़ा बहुत याद होना चाहिए, आप देख लीजिएगा। धर्मशास्त्र के अंतर्गत कौन आते हैं, तो धर्मशास्त्र में आपका धर्म सूत्र भी आता है, स्मृति भी आता है और टीकाएं भी आती हैं। तो इस तरह से टीका जो होता है एक तरह से कह सकते हैं किसी का समरी लिखा गया है, जो कुंजिका हम लोग बोलते हैं ना, उस तरह से होता है। तो इस तरह से धर्मसूत्र, स्मृति और टीका सभी जो है वो धर्मशास्त्र के अंतर्गत आते हैं। हम फिर से बोल रहे हैं सबको डिटेल वाइज कवर कर पाना इस लास्ट टाइम में बहुत मुश्किल है। तो अगर आपको कोई भी एक्सप्लेनेशन पढ़ना है तो वीडियो पॉज करके यहाँ पे देख के पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित चार वेदों में किसे एक जादुई और माया से संबंधित माना जाता है? पहला ऑप्शन है ऋग्वेद, दूसरा यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो इसको हम लोग याद करते हैं जादुई माया यानी कि अंधविश्वास। अंधविश्वास से अ से अथर्ववेद और अ से अंधविश्वास होता है। तो इस तरह से इसका आंसर जो हो जाएगा वो अथर्ववेद हो जाएगा। निम्नलिखित ऋग्वैदिक देवताओं में से किसे अक्सर अतिथि के उपाधि देकर संबोधित किया जाता था? तो अतिथि का उपाधि जो है वो किसे देकर संबोधित किया जाता है, ऐसा दिया जाता है अग्नि को अतिथि का रूप से उपाधि से यहाँ पे संबोधित किया गया है। सबसे प्राचीन वेद कौन है, तो इसको कौन नहीं जानता है, ऋग्वेद जो है प्राचीन वेद माना जाता है, 1000 से 1500 बीसी के बीच में यहाँ पे लिखा गया था, जिसमें 10 मंडल और 1028 सूक्त यहाँ पे देखने को मिलेंगे। झेलम नदी का प्राचीन नाम जो है या वैदिक काल का नाम क्या है, तो झेलम नदी का वैदिक नाम जो है वो वितिस्ता है। अगर और यहाँ पे नाम याद करना चाहे तो दिया गया है काबुल को कुंभा के नाम से, कुरम को कुरमु के नाम से, गोमल गोमती, स्वात सुवास्तु, सतलज सुताद्री, सतुद्री, व्यास को विपाशा, रावी को परुष्णी और झेलम को वितस्ता और चिनाब को अस्कनी के नाम से जाना जाता है। तो इस तरह से ये चीज आप याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा ग्रंथ संगीत से जुड़ा हुआ है? तो संगीत स से संगीत, स से सामवेद। तो इस तरह से अ से अंधविश्वास हो गया था अथर्ववेद जादुई विला, और स से सामवेद यानी कि संगीत का यहाँ पे बात होगा। उसके बाद है सत्यमेव जयते कहाँ पे है, तो इसको कौन नहीं जानता, मुंडकोपनिषद में सत्यमेव जयते का उल्लेख किया गया है। उपनिषद जो है उसमें यहाँ पे उल्लेख किया गया है। ऋग्वेद में कितने मंडल है, अभी तुरंत आपको बताया गया 10 मंडल यहाँ पे है और 128 सूक्त के बारे में यहाँ पे दिया जाता है। ऋग्वेद काल में आमजू शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो वैसी लड़कियां जो अविवाहित हैं और अपने माता पिता के साथ रहती थी उनको हम लोग जो है आमजू के नाम से जानते थे। अगला प्रश्न है, ऋग्वैदिक जनसभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी तो कौन सा जनसभा था? तो सभा और समिति समिति था, जिसमें सभा के बारे में कहा जा रहा है कि वो जो है न्यायिक कार्यों से संबंधित थे। आगे दिया गया है बौद्ध, जैन और भागवत और शैव धर्म से संबंधित प्रश्न। यहाँ पे पूछा गया है सही कालानुक्रम कौन है, तो पहले शंकराचार्य है, फिर रामानुजाचार्य और चैतन्य महाप्रभु जो कि झारखंड से होते हुए गुजरे थे उनका यहाँ पे आता है। तो इस तरह से भक्ति आंदोलन का एक तरह से शुरुआत अगर आप कहिएगा तो शंकराचार्य वगैरह से ही माना जाता है। तो यहाँ पे ये सारा चीज आपको देखने को मिला है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ दिया है चवार्क दार्शनिक प्रणाली जो है उसको क्या जानते हैं, मतलब यहाँ पे बोलता है ना कि जब तक जियो है ना, उधारी लेके भी जियो, घी पी के भी जियो, कोई टेंशन नहीं लेना है, मरने के बाद स्वर्ग नर्क जैसा वहां पे कुछ होता नहीं है, तो इसको बोलता है लोकायत प्रणाली के नाम से इसको जाना जाता है। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो मखली गोशाल। और भी संप्रदाय के आप याद कर सकते हैं, जैसे सांख्य का है कपिल, न्याय दर्शन का है गौतमी, वैशेषिक का है कनाद, योग का है महर्षि पतंजलि, इसको तो सब जानते होंगे। और मीमांसा में पूर्व मीमांसा का है जैमिनी और उत्तर मीमांसा का जो है वो बादरायण है। शैव संतों के लेखन के संग्रह को पांचवा वेद भी, वेद भी कहा जाता है, तो पांचवा वेद के रूप में जाना जाता है। वैसा कौन सा शैव लोगों का संग्रह था? तो तिरी तिरुमुराई जो है उसको कहा जाता है शैव संतों का ये संग्रह है जिसको पांचवा वेद के तौर पे जाना जाता है। स्तूप किससे संबंधित है? तो बुद्ध का जो अवशेष रखा गया था उसको स्तूप में रखा गया था और इसीलिए हम लोग कहते हैं ये महापरिनिर्वाण, यानी उनका जीवन का जब अंत हो गया उसको हम लोग यहां से जोड़ते हैं, उनका अवशेष रखा गया था स्तूप में। तो इस तरह से हम लोग बीस प्रश्न यहाँ पे समाप्त कर दिए। बहुत सारे प्रश्नों को यहाँ पे हम लोग कवर करने वाले हैं। जातक कथा संबंधित है, तो जातक क्या है? बुद्ध के पूर्व जन्म से। अगर किसी को अच्छा, जैसे हम लोग होता है ना कि जानवर वगैरह क्या कहानी से आ, बहुत सारे आपको लोक कथा समझाए जाते हैं जिससे उन लोगों के जीवन में नैतिक आचरण आ सके, तो इसीलिए बुद्ध के पूर्व जन्म की जितनी कथाएं हैं उसको जातक कथा के अंतर्गत हम लोग यहाँ पे रखते हैं। गांधार शैली की मूर्ति कला में बुद्ध का सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोदेश के संबंध में मुद्रा का क्या नाम? देखिए अलग अलग यहाँ पे मुद्रा मिलेगा, तो जो धर्म सारनाथ में वो प्रथम यहाँ पे क्या करते हैं, धर्म उपदेश देते हैं, उसको धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हैं। उनके पांच शिष्य थे, उनको पांच शिष्य को ही पहली बार वो सारनाथ में, और शिष्य में एक टीचर ही थे, मतलब बचपन में उसको वो पढ़ाए थे, है ना, और फिर बाद में वो उसके शिष्य भी बन जाते हैं। तो ये सारा चीज आपको वहां देखने को मिला है। बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? तो ये है देवी और देवताओं की पूजा। तो देखिए महायान और हीनयान में क्या है कि महायान जो होता है वो क्या करते हैं कि वो लोग जो है यहाँ पे बुद्ध को ही एक तरह से कहिए भगवान मान लेते हैं, और हीनयान जो है बुद्ध को महापुरुष के तौर पे पूजा करते हैं। तो इस तरह से और भी बहुत सारा डिफरेंस है, तो ये सारा चीज आपको देखने को मिलता है। यमक है ना, बुद्ध पिटक से संबंधित थे, तो यहाँ पे ये है अडिडम पिटक, यानी कि ये पिटक होना चाहिए, पिटक नहीं होना चाहिए, पिटक। तो यहाँ पे अभिधम्म पिटक जो है, विनय पिटक, सुत्त पिटक, ये तीन पिटक आपको देखने को मिलेगा। पिटक मतलब होता है टोकरी, जिसमें उसका जो महत्वपूर्ण बात है उसको वहां पे रखा गया है। तो इस तरह से यहाँ यमक जो है वो अभिधम्म पिटक से संबंधित है, यहाँ पिटक नहीं होगा, पिटक होगा। चलिए उसके बाद है सुल्तानी युग में बौद्ध धर्मों का कौन सा शाखा सबसे प्रभावशाली रहा था? सुल्तान कहने का मतलब आपका दिल्ली सल्तनत के काल में हम मान सकते हैं। तो इस समय वज्रयान यानी तंत्र मंत्र जो है वो बहुत ज्यादा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो वज्रयान जो है शाखा जो है ये बहुत ज्यादा क्या था, फेमस था सल्तनत के युग में। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां दिया था? वही पांच शिष्य को दिए थे, सारनाथ में, धर्म चक्र प्रवर्तन के तौर पे जाना जाता है। उसके बाद है यहाँ पे हीनयान बौद्ध साहित्य का प्रमुख ग्रंथ कौन है? तो हीनयान से संबंधित जो सॉरी यहाँ पे भाषा है, कौन सी भाषा में लिखा गया है? तो पाली भाषा में इसको लिखा गया है। इनमें कौन जो है एशिया का ज्योतिपुंज के तौर पे जाना जाता है? तो गौतम बुद्ध को, क्योंकि ये एक तरह से कहिए लोगों का मन का जो अंधेरा था या दिमाग में जो अंधेरा भरा हुआ था उसको क्या किए थे, दूर किए थे। और ना केवल भारत का बल्कि एशिया में, क्योंकि बौद्ध धर्म आप जानते हैं जैसे जापान तक में भी ये फैल गया, यानी कि भारत के उत्तर में भी फैला और भारत के दक्षिण में भी फैला, और इसीलिए इसको एशिया का ज्योतिपुंज के तौर पर जानते हैं। दिगंबर और श्वेतांबर कौन नहीं जानता है, ये जैन धर्म से संबंधित है। तो इस तरह से दिगंबर और श्वेतांबर है। श्वेतांबर श्वेत वस्त्र को धारण करते थे और दिगंबर जो थे वो वस्त्र धारण नहीं करते थे। स्तूप जहां बुद्ध अथवा उनके मुख्य शिष्य के शारीरिक कायिक अवशेष रखे जाते थे उसको अभी क्या बोला गया, यहाँ पे शारीरिका कहा जाता है, यानी स्तूप का ये भाग होता है जहां पे उसके अवशेष को रखा जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये सारा चीज आपका दिया गया है। अनेकांतवाद जो है उसमें किसका सिद्धांत है? तो देखिए ये जो है जैन मत का। अनेकांतवाद क्या है कि देखिए बोलता है ना कि एक हाथी है उसको आप छुइएगा तो कोई आ, आ, मतलब यहाँ पे पांच छह अंधा व्यक्ति उसको अगर छूता है तो अगर पूंछ को छूता है तो हाथी बोलेगा सांप के जैसा है, अगर पैर को छूता है तो खंभा के जैसे है, अगर पेट को छूता है तो मैदान के जैसे है। तो इस तरह से यहाँ पे सबका अलग अलग मत है, हाथी ही है लेकिन सबका अलग अलग मत है। तो उसी तरह से और कोई गलत भी नहीं है, जो पूंछ को छू रहा है बोल सकता है क्योंकि वो उसका वही अनुभव रहा है। तो इसीलिए कहा जाता है कि यहाँ पे आपका अनेकांतवाद, एक ही तथ्य के कई अर्थ निकाले जा सकते हैं, और इसीलिए ये जो है एक तरह से कहा जाता है जैन धर्म जो है धार्मिक रूप से बहुत ज्यादा सहिष्णु थे, सभी के बात को समझने का ये लोग प्रयास करते थे। जैन ग्रंथ की रचना इनमें किस भाषा में हुई थी? तो जैन ग्रंथ की रचना जो है वो प्राकृत भाषा में की गई थी। तो यहाँ पे ये दिया है। सोलह महाजनपद में अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? तो अष्टाध्यायी जो है वो पाणिनि के द्वारा यहाँ पे लिखा गया है। तो ये जो है पाणिनि के द्वारा लिखा गया संस्कृत व्याकरण यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, व्याकरण किताब है। पाटलिपुत्र किन नदियों के संगम पे है? तो ये गंगा और यहाँ पे सोन नदी के संगम में पटना यानी पाटलिपुत्र आपको देखने को मिलेगा। सोन नदी इधर से जा रही है, Jharkhand होते हुए गुजरती है, और गंगा तो है ना आपका गंगोत्री यूपी होते हुए यहाँ पे आ रही है। मगध साम्राज्य की पहली राजधानी कौन थी? तो गिरिव्रज थी, यानी कि गिरिव्रज था, है ना। उसके बाद इसका राजधानी में परिवर्तन किया गया। सोलह महाजनपद में मथुरा की राजधानी क्या थी? तो मथुरा जी की राजधानी जो थी वो सुरसेन है, यानी राजधानी यहाँ पे पूछा जा रहा है। मौर्य और मौर्योत्तर काल में देखिए किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो यहाँ पे है ना जो है पान चाऊ नाम है, पेन चाऊ लिखा है, पान चाऊ जो है वो कनिष्क को यहाँ पे हराता है, जो कि शक संवत यहाँ पे सॉरी हाँ शक संवत जो है वो प्रारंभ कराते हैं। तो इस तरह से ये जो है कनिष्क शक संवत, अच्छा यहाँ पे पूछा भी गया शक संवत कब से माना जाता है? तो अठहत्तर यदि जब कनिष्क जो है राजा बनते हैं तब से यहाँ शक संवत का प्रारंभ माना जाता है। अब नेक्स्ट यहाँ पे प्रश्न देखते हैं जो कि संबंधित है अर्थशास्त्र से। अर्थशास्त्र को कौन नहीं जानता है? कौटिल्य के द्वारा लिखा गया था ये मौर्य युग में। चंद्रगुप्त के, ये चंद्रगुप्त मौर्य जो है उनके गुरु थे, और एक तरह से कहिए इन्हीं के मार्गदर्शन पे वो घनानंद को पराजित करके यहाँ पे अधिकार कर लेता है। प्राचीन भारत में इनमें से कौन से एक नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए थे? तो सोने के सिक्के नियमित रूप से जो चलाया जाएगा वो किनके द्वारा किया जाएगा? आपका कुषाण के द्वारा किया जाएगा।
वही कनिष्क कुषाण। तो कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर थी। तो पूछा जा सकता है कनिष्क की राजधानी कौन थी? पुरुषपुर। निम्न में से उसके वृहद साम्राज्य के किस स्थान को लगभग दूसरी राजधानी के नाम से यहाँ पे प्राप्त था? तो वो कौन था? मथुरा। तो इस तरह से यहाँ पे मथुरा जो है वो आपका कह सकते हैं भारत का जो नीचे वाला इलाका था, मतलब उसका साम्राज्य का इस तरह से अगर कहिएगा तो ये मथुरा इस आसपास में, दिल्ली आसपास में आपको देखने को मिलेगा, और पुरुषपुर आपको इस आसपास में देखने को मिलेगा। तो ये दक्षिण का राजधानी था मथुरा। आगे देखने को मिलता है सिकंदर भारत पर आक्रमण यहाँ पे कब करता है? तो तेरह सौ सॉरी तीन सौ छब्बीस ईस्वी पूर्व में यहाँ पे वो आक्रमण करता है। थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं, स्क्रॉल करने में बहुत टाइम लग रहा है। चलिए निम्न, उम्मीद करते हैं आपको दिख रहा होगा। निम्नलिखित में किसे, सॉरी इसको थोड़ा सा और बड़ा करते हैं, थोड़ा ज्यादा ही छोटा हो गया। निम्न में किसने चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में सुदर्शन झील का निर्माण किया था? तो यहाँ पे पुष्पगुप्त वैश्य जो कि सौराष्ट्र में था वो सुदर्शन झील का क्या करेगा, निर्माण करवाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे अशोक के काल में इसी सुदर्शन झील का एक तरह से कहिए मरम्मत जो है तुसाप के द्वारा किया जाएगा। मौर्य इतिहास के स्रोत इंगित करते हैं कि भारत में दासता नहीं है, तो मतलब दासता नहीं था, यहाँ दास प्रथा नहीं था, ऐसा कौन या कहां से पता चलता है? तो मेगास्थनीज जो आए थे वो अपने एक किताब लिखे थे इंडिका, उसमें पता चलता है कि भारत में दासता जैसा कोई यहाँ पे प्रचलन तो था ही नहीं, मतलब कोई भी व्यक्ति किसी को दास नहीं रखता था। तो यहाँ पे दास के साथ भी इतना अच्छा व्यवहार अगर रखा भी जाता होगा तो इतना अच्छा व्यवहार किया जाता था कि यहाँ पे कोई ये मान ही नहीं सकता है कि ये जो है दास थे। इसीलिए मेगास्थनीज जब यहाँ पे इंडिका लिखे तो यहाँ पे लिखे कि यहाँ भारत में दास नहीं था। मेगास्थनीज जो है इंडिका जो है वो लिखते हैं तो ये सब बताते हैं। मौर्य काल में टैक्स छुपाने के लिए इनमें से क्या दंड दिया जाता था? तो यहाँ पे अगर मौर्य काल में अगर टैक्स छुपाइएगा तो बोला जाता है मृत्यु दंड दिया जाता था। निम्न में किसे रानी का अभिलेख कहा जाता है? अशोक की रानी के द्वारा वह किया गया था। तीसरा लघु स्तंभ जो है उसको रानी के अभिलेख के तौर पे यहाँ पे क्या करते हैं हम जानते हैं, जो कि कौशाम्बी अभिलेख के नाम से भी जानते हैं क्योंकि कौशाम्बी में ये आपको देखने को मिलेगा। आगे है निम्न में निम्न मूल पाठ प्राचीन भारत के जासूसी प्रणाली के संबंध में एक विस्तृत महत्वपूर्ण जानकारी देता है। तो कौन जो है यहाँ पे आपको जासूसी के प्रणाली के संबंध में विस्तृत जानकारी देता है? तो यहाँ जो है आपका ये जो है हमको लगता है इसका जो है बी आंसर होगा। हाँ, यहाँ पे वही चीज है, कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है उसी में आपको जासूसी प्रणाली के संबंध में विस्तृत जानकारी यहाँ देखने को मिलता है। चलिए, तो किसी किसी में थोड़ा बहुत डाउट भी हो सकता है, ये सब क्वेश्चन अगर नहीं देखे होंगे थोड़ा सा तो डाउट भी होता है। ऐसा नहीं है कि केवल आप ही होता है, हमको भी कभी कभी यहाँ पे डाउट हो जाता है। चलिए, क्योंकि हर कोई जो है वो चीज़ों को याद ही करने का प्रयास करता है, कभी कभी किसी न किसी से तो गलती तो हो ही जाता है। ऐसा नहीं है कि जितना हम बता रहे हैं एकदम ए टू जेड सब याद ही रहता है, थोड़ा बहुत तो आदमी भूलता ही है और स्पीड में कभी कभी भूल भी जाता है।
चलिए, सन्निधाता जो होता है वो क्या होता है, तो सन्निधाता जो होता है कोषागार होता है, यानी पैसा को यहाँ पे कलेक्ट करने वाला। तो इस तरह से ना आ, मतलब वो टैक्स के रूप में वहां पे रखता होगा सन्निधाता के तौर पे, उसको हम लोग क्या करते हैं जानते हैं। समाहर्ता के बारे में दिया गया है, राजस्व अधिकारी है, सेनापति युद्ध विभाग होता है, प्रदेष्टा फौजदारी से संबंधित था, कर्मांतिक जो है उद्योग धंधे से संबंधित था, व्यवहारिक दीवानी न्यायालय और न्यायाधीश से संबंधित था, अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक करता था, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। मौर्य साम्राज्य के पेशावर के निकट उत्तर पश्चिम भाग में अशोक के शिलालेख थे, तो खरोष्ठी लिपि में लिखा गया था। जब भाषा वगैरह सब हम लोग पढ़े थे तो वहां पे आपको यहाँ पे बताया भी गया था। अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे चाणक्य ने कौन सा ग्रंथ लिखा है, तो चाणक्य अभी हम लोग तुरंत देखें कि अर्थशास्त्र लिखा गया है। कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था, तो ये महायान धर्म का अनुयायी था। महायान धर्म को ये क्या करता है, मानता था और उसको बढ़ाया भी था। किस ऋषि के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत की आर्यकरण किया, तो देखिए अगस्त्य ऋषि, इसी के बारे में एक कहानी अगर आप पढ़े होंगे, विंध्याचल पर्वत को बोलता है कि झुको, क्योंकि कहा जाता है विंध्याचल पर्वत हिमालय से भी ऊंचा हो गया था। तो यहाँ पे क्या हो गया, दक्षिण भारत के लोगों को ऐसा मान्यता है लोक कथा में कि सूर्य का रोशनी नहीं जा रहा था, इसीलिए अगस्त्य ऋषि को कहा गया कि आप जो है ये जो इतना तेजी से बढ़ रहे हो उसको रोकिए। तो अगस्त्य ऋषि बोलते हैं कि हमको जाना है दक्षिण भारत और इसीलिए तुम झुको और जब तक हम वापस नहीं आएंगे तुमको उठना नहीं है। और इस तरह से अगस्त्य ऋषि जो है दक्षिण भारत चले जाते हैं और उसके बाद कहा जाता है कि वो वापस कभी आए नहीं उत्तर, और इसीलिए विंध्याचल पर्वत जो है कभी ऊपर नहीं उठा और अवशिष्ट पर्वत के तौर पे अभी इसको हम लोग जानते हैं। ये लोक कथा वगैरह है। तोरमान किस जातीय दल से संबंधित था, तो ये हुनों का जब आक्रमण होता है गुप्तोत्तर काल में, तब वहां पे तोरमान के बारे में हम लोग जानते हैं। अजंता की कला को इनमें से किससे सहायता दिया था, तो अजंता के जो सहायता दिया था वो वाकाटक। एक्चुअली बहुत सारे लोग दिए थे जिसमें वाकाटक भी एक नाम आता है। एलोरा की गुफा शैलकृत मंदिर है, तो हिंदू बौद्ध और जैन, यानी कि इसमें हिंदू से संबंधित भी और बौद्ध से संबंधित भी और जैन से संबंधित भी मिलेगा, लेकिन अजंता जाइए तो केवल बौद्ध से संबंधित आपको मिलेगा। कवि कालिदास नाम का उल्लेख किसमें हुआ है, तो ये एहोल जो अभिलेख है वहां पे आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपका पुलकेशिन द्वितीय और हर्षवर्धन के बीच भी आपको लड़ाई देखने को मिलता है एहोल अभिलेख में, तो वहीं पे कवि कालिदास का भी उल्लेख हुआ होगा। आगे यहाँ पे देखने को मिलता है, यहाँ मिलान करना है कि यहाँ पे कौन किससे संबंधित है, तो यहाँ पे देखिए चंद्रगुप्त जो है कुमार देवी से संबंधित है, यहाँ पे समुद्रगुप्त जो है दत्ता देवी से, चंद्रगुप्त द्वितीय कुबेर नागा से, कुमार द्वितीय द्वितीय कुमार गुप्त जो है अनंता देवी से ये संबंधित है। चलिए फिर अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना किसके द्वारा किया गया? अभिज्ञान शाकुंतलम जो है इस बहुत फेमस है, पिक्चर भी आया था कालिदास के द्वारा। यहाँ पे कुछ रचनाएं देखें तो महाकाव्य में रघुवंशम, कुमार संभव, खंड काव्य में देखें तो मेघदूत और ऋतु संहार, और नाटक में अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविका अग्निमित्र और विक्रमोदेव चरित करके विक्रमोश्वरित करके यहाँ पे दिया गया। आगे देता है वह कौन सा गढ़वाल राजा था जिसने एक नए प्रकार का कर तुरुस्त दंड किया, दंड लगाया। तो गढ़वाल राजा के बारे में आपको देखना है तो चंद्रदेव जो था एक तरह का यहाँ पे दंड क्या किया गया था, ये लगाया था, तुरुस्त दंड है ये आ, कहा था।
आगे यहाँ पे देखते हैं, पाल व प्रतिहार समय में सीधे प्रशासित क्षेत्र में जिले को किस नाम से जाना जाता था? मतलब सीधे डायरेक्ट अगर रूल होता था तो उसको हम लोग किसके नाम से जानते थे? तो विषय के नाम से जानते थे। चालुक्य शासक पुलकेशिन जो है हर्ष के साथ अभी हम लोग देखे थे कि ऐहोल अभिलेख से हमको जो जानकारी मिलता है, पुलकेशिन द्वितीय और हर्षवर्धन के बीच ये लड़ाई हुआ था। हर्षवर्धन उत्तर भारत का राजा था और पुलकेशिन जो था चालुक्य वंश यानी कि हम कह सकते हैं विंध्याचल पर्वत के दक्षिण का राजा था। तो ये जो लड़ाई हुआ था लगभग छह सौ चौंतीस के आसपास यहाँ पे हुआ था। चीनी तीर्थयात्री जिसने छठी शताब्दी में भारत दर्शन किया था, तो कौन सा चीनी तीर्थयात्री था? सु युंग आपको देखने को मिलेगा। जब हुन लोगों का यहाँ पे आक्रमण होगा उस समय ये आते हैं। चलिए यहाँ पे अब हम लोग जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जाते हैं और ये 63 यहाँ पे क्वेश्चन है। यहाँ पे बोल रहा है निम्नलिखित में कौन एक कवि एवं संगीतज्ञ भी था जो कविराज और कवियों के शासक के उपनाम से भी जाना जाता था? तो समुद्रगुप्त। वीणा बजाते हुए इसको दिखाया गया है आ ना, इसके सिक्के में। ये सब बहुत ज्यादा आप लोग ना रिवीजन किए होंगे तो जानते भी होंगे। भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त। चूंकि ये बोलता था इसका घोड़ा जो है वो तीनों समुद्रों का पानी पिया हुआ है, ऐसा ये लोग बोलते थे। किस गुप्त शासक के समय चीनी यात्री फाहियान भारत आए थे? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय फाहियान जो है यहाँ पे आते हैं और ये बोलते हैं कि यहाँ के राजा जो है वो फांसी का सजा नहीं देते थे। इस तरह से कई उल्लेख किए हैं। अब यहाँ 800 से 1200 का राजनीतिक और सामाजिक स्थिति हम देख लेते हैं। अनुलोम विवाह जो है वो क्या होता था कि उच्च वर्ण का व्यक्ति जो होता था वो निम्न वर्ण के व्यक्ति से शादी कर लेता था, तो उसको हम लोग यहाँ पे आपका अनुलोम विवाह कहते थे। मतलब पुरुष उच्च वर्ण का और महिला जो है निम्न वर्ण का होना चाहिए, वही चीज यहाँ पे दिया गया है। तो ये सारा चीज यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, है ना। स्मृतियों के अनुसार विवाह कितने प्रकार के होते हैं? तो आठ प्रकार के विवाह होते हैं, ये कौन नहीं जानता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। पूर्वी भारत में प्रमुख भारतीय रोम व्यापारिक स्थान क्या था? तो ये तामलुक जो है, ये तामलुक उड़ीसा से संबंधित है, जहां तक हमको लग रहा है। यहाँ पे देखते हैं तामलुक जो है पश्चिम बंगाल, हाँ पश्चिम तामलुक था जो पश्चिम बंगाल और मिदनापुर जिले में स्थित एक प्राचीन नगर यहाँ पे उड़ीसा बंगाल का एरिया ही यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यानी पूर्वोत्तर हिस्सा। राजतरंगिणी जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है? तो कल्हण के द्वारा यहाँ पे इनके द्वारा लिखा गया है। और कल्हण जो है कश्मीर में रहने वाले एक कवि थे जो कि राजतरंगी क्या करते हैं, लिखते हैं। तो यहाँ बोलता है इस ग्रंथ की रचना कश्मीर नरेश जय सिंह द्वितीय के काल में हुई थी। इसके आठ तरंगों में कश्मीर देश के प्रारंभ से लेकर बारहवीं शती तक का इतिहास का वर्णन यहाँ पे किया गया। अब यहाँ पे प्राचीन और मध्यकालीन में विविध हम लोग, सॉरी प्राचीन काल अब समाप्त होने वाला, मध्यकालीन शुरू होने वाला है, तो जो मिसलेनियस टर्म है उसको यहाँ पे बताया गया है। कालक्रम यहाँ पे आपको बताया है, तो सबसे पहले सातवाहन आया, वाकाटक आया, फिर यहाँ पे चालुक्य है। तो यहाँ सातवाहन के बारे में, वाकाटक के बारे में, चालुक्य के बारे में बताया गया है। अभी इतना टाइम नहीं है सबके बारे में यहाँ पे डिस्कस कर सके, थोड़ा बहुत इतना आपको खुद से केवल अभी देखिए कि लिमिटेड टाइम में क्वेश्चन देखना है, बहुत सारा प्रश्न को देखना है, कितना चीज हम आपको यहाँ पे बताए। ईसा की प्रथम शताब्दी में नेचुरल हिस्टोरिका किसके द्वारा लिखा गया था? तो यहाँ पे प्लिनी के द्वारा ये जो है नेचर नेचुरल हिस्टोरिका के तौर पे लिखा गया ये किताब है। कलन की राजतरंगिणी, फिर वही चीज है, गौडोह की रचना किसके द्वारा किए थे? वाकपति के द्वारा यहाँ पे गौडोह की रचना किया गया। इतिहास में है ना पुस्तक गौडोह की रचना वाकपति के द्वारा किया गया था। मतलब यहाँ पे बोल रहा है कलहन राजतरंगिणी का, तो गौडोह किसके द्वारा? तो वाकपति का यहाँ पे रचना किया गया था।
ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिया गया है। तो ये सारा चीज़ हम लोग जो है कन्नौज का ये राजा है, यशोधर्मन के दरबार में ये जो है वाकपति जो थे वो रहते थे और वही लिखे थे। कोणार्क किसके लिए है? तो सूर्य मंदिर के लिए यहाँ पे ऑप्शन डी है। तो कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा में आप गए भी होंगे उम्मीद करते हैं। विक्रमशिला विश्वविद्यालय इनमें से आज किस राज्य में पड़ता है? तो ये जो है बिहार में विक्रमशिला, नालंदा, ये सब तो वहीं पे पड़ेगा। और इस तरह से यहाँ पे है बख्तियार खिलजी जो है इसको नष्ट कर दिया था, ये भी हम लोग जानते हैं। मध्यकाल आ जाते हैं दिल्ली सल्तनत में शाहनामा का लेखक कौन है? तो शाहनामा के लेखक है फिरदौसी। तो इस तरह से फिरदौसी जो है शाहनामा के लेखक है, ऐसा यहाँ हम लोग जानते हैं। अब देखते हैं दूसरा प्रश्न जो है वो कौन सा है, या नेक्स्ट प्रश्न जो है सतहत्तर नंबर क्वेश्चन सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित में किसने सुप्रसिद्ध साहित्य ग्रंथ तहकीकात ए हिंद यहाँ पे होना चाहिए था वो लिखा गया था। तो अल बरूनी जब यहाँ भारत में आए थे तो यहाँ क्या था रीति रिवाज सारा चीज को वो क्या करते हैं तहकीकात ए हिंद या किताबुल हिंद की यहाँ पे ये रचनी का रचना करते हैं। तो ये मोहम्मद गजनी के साथ भारत में आए थे और इनके साथ आके भारत में जो कुछ भी देखते हैं उसको इस किताब में वो लिखते हैं। प्रसिद्ध अरब विद्वान इब्न बतूता इन निम्नलिखित में किसके शासनकाल में भारत आया था? तो किसके शासन में आया था? मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको पागल के नाम से हम लोग क्या करते हैं, पागल राजा के तौर पे भी बहुत कोई इसको जानता है। प्रथम वास्तविक मेहराब किस सल्तनत कालीन स्मारक में दृश्यहीन है? मतलब मेहराब मतलब यहाँ पे आपका जो दरवाजा इस तरह से बन रहा है उसमें कहाँ पे अपना देखने को मिलता है? तो ये जो है आपका बलबन का मकबरा में आपको देखने को मिलता है, मेहराब वगैरह सब है। तो किलाए पिथौरा का है ना दक्षिण पूर्व में स्थित है, यहाँ पे बलबन का मकबरा करके दिया गया है। कुवत उल इस्लाम मस्जिद को ढाई दिन का झोपड़ा स्थित है तथा ढाई दिन का झोपड़ा जो है स्थित है, तो ये कहाँ कहाँ है? तो अजमेर में है और दिल्ली में है, तो ये नहीं होगा, ये दिल्ली में होगा। मतलब कुवत उल इस्लाम जो है मस्जिद जो है वो जो है आपका दिल्ली में है और ढाई दिन का झोपड़ा जो है वो अजमेर में। कहा जाता है कि ये सरस्वती मंदिर था, उसको तोड़ के ये ढाई दिन का झोपड़ा ये बनाया गया था। इल्तुतमिश के द्वारा ये जो है कुवत उल इस्लाम मस्जिद भी यहाँ पे बनाया गया था। नेक्स्ट यहाँ पे आपका यहाँ पे हाँ दिया हुआ है कुतुबुद्दीन ऐबक जो है अजमेर में ढाई। यहाँ पे देखिए नमाज मस्जिद यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, संस्कृत विद्यालय या पहले संस्कृत विद्यालय था, कहीं कहीं यहाँ पे सरस्वती मंदिर के तौर पे जाना जाता है। तो अलग अलग इतिहासकार अलग अलग तौर पे यहाँ पे बताते हैं। हम जो किताब पढ़े थे वहाँ बोला जा रहा था सरस्वती मंदिर है। जजिया सल्तनत काल में मूल रूप में एक प्रकार का गैर मुसलमानों पर लगाया जाता था जिसके प्रतिफल प्राप्त होते थे। तो यहाँ पे है जीवन एवं संपत्ति की सुरक्षा, यानी कि अगर आप जजिया कर करते हैं तो आपको कोई भी नुकसान नहीं करेगा, ना आपका जान मारेगा और ना ही आपका संपत्ति लूट के जाएगा। सैनिक सेवा भी आपको मिलता था। इस तरह से दोनों इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मतलब आप जो है अगर मुसलमान नहीं है दूसरे जाति के हैं तो आपकी सुरक्षा के लिए जो टैक्स लिया जाता था वो जजिया के तरह से लिया जाता है। तुर्क ए चहलगानी किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये इल्तुतमिश के बनाया द्वारा बनाया गया। ये तुर्क ए चहलगानी यानी 40 दलों का गठन किया जाता है। इसी से आगे बलबन निकलता है और बलबन जो है आगे चल के यहाँ पे राजा भी बन जाता है। किस सल्तनत के शासक ने सीमा विस्तार की नीति नहीं है, मतलब बोला कि लड़ाई झगड़ा नहीं करना है भाई बलबन। बूढ़ा के समय ये बना था, बूढ़ा बुजुर्ग था तो लड़ेगा का, ये बोला कि जितना है उसी को बचा ले वही काफी है। दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से, देखिए ये जब जीता था कुतुबुद्दीन ऐबक तो कई यहाँ दान दक्षिणा करवाया था, इसीलिए लाख बख्श के तौर पे इसको जाना जाता है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 85, कुतुबुद्दीन ऐबक एक तुर्क था, तो तुर्क में क्या था, गुलाम था, इसीलिए तो इसको गुलाम वंश के नाम से भी जानते हैं। तो इस तरह से ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक था गुलाम के तौर पे यहाँ पे आया था और धीरे धीरे ये जो है यहाँ पे क्या कर लेगा, आ, मतलब पूरे भारत में इसको अधिकार मिल जाएगा और उसके बाद ये जो है यहाँ पे साम्राज्य का स्थापना करेगा। चलिए, तो इस तरह से ये सारा चीज़ आपका। मोहम्मद गजनी और मोहम्मद गोरी के आक्रमण ने क्या किया, भारतीय नरेशों की दुर्बलता को यहाँ पे प्रकट किया। सीधा सा मतलब है कोई बाहर से आके आपके साम्राज्य पे अधिकार कर रहा है तो इसका मतलब आप क्या कर रहे हैं, आप अपने में ही लड़ रहे हैं कि अपने में बिजी हैं लड़ने में। अगर हम पूरे भारतवासी अपने में लड़ेंगे तो पाकिस्तान, चाइना, एक छोटा सा पाकिस्तान भी आके हमको हरा सकता है। इसलिए अपने में कहा जाता है संगठन रहना, संगठित रहना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। मोहम्मद गजनी के साथ भारत में आने वाला विद्वान कौन था, तो अलबरूनी, किताबे हुल्द हिंद जो है अभी आपको बताया गया, या तहकीकात हिंद जो है इनके द्वारा लिखा गया था। उसके बाद है किरोरी, खिलजी वंश है। किरोरी शब्द राजस्व अधिकारी के रूप में किन शासक के प्रशासनिक पद्धति से संबंधित था, तो यहाँ पे अलाउद्दीन, ये करोड़ी जो है अलाउद्दीन खिलजी शायद होना चाहिए, देख लेते हैं एक बार। नहीं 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 अलाउद्दीन खिलजी नहीं है, ये आपका अकबर दिया गया है, सल्तनत खिलजी वंश दिया, अकबर कैसे हो जाएगा। किरोरी शब्द राजस्व अधिकारी में निम्न में से किस शासक प्रशासनिक पद्धति से संबंधित था? एटी एट का ऑप्शन यहाँ पे क्या दिया गया है, ऑप्शन डी दिया है, मुगल बादशाह अकबर, सल्तनत काल करके अकबर का पूछ रहा है। चलिए ठीक, अब मान लीजिए अभी तो सर्च नहीं किया और ये हमको याद भी नहीं है, पता नहीं, इसीलिए हम नहीं ज़्यादा बता सकते हैं डिटेल, अभी फिलहाल के लिए यही मान के चलिए। 89 किस सुल्तान के बारे में कहा जाता है कि उसे भूमि कर को उत्पाद का 50% तक कर दिया गया था, तो अलाउद्दीन खिलजी। जब आपको जमीन वाला अभी हम पेपर टू के संदर्भ में बताए थे तो अकबर बताया था कि जो भी कृषि का उपज है एक तिहाई उसको बेच के बाजार मूल्य मिलता है, वही उसका मालगुजारी देना पड़ेगा, टोडरमल ये किए थे। दशमलव प्रणाली पर आधारित संगठित सेना जो था वो किसके पास था, अलाउद्दीन खिलजी के पास, क्योंकि ये अपना साम्राज्य का विस्तार करना चाह रहे थे, इसीलिए कहा जाता है चंगेज खान के सेना के जैसे ये अपने सेना को मजबूत बताना चाह रहा था। निम्नलिखित में किसे अलाउद्दीन खिलजी के साथ खिलजी साम्राज्य के पतन का कारक माना जाता है, तो मलिक कफूर जो कि इसका सेनापति था, जो कि पतन मतलब दक्षिण तक ये लोग पहुंच गया था, तो जब भी ये थोड़ा कमजोर होंगे तो बाकी है ना सब इसका विद्रोह करेंगे। फतुआते फिरोज शाही के लेखक कौन है, तो फिरोज शाह तुगलक, यहाँ फिरोज शाही से मिल जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अमीर ए कोही एक नया विभाग किस सुल्तान के द्वारा शुरू किया गया, तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा अमीर ए कोही नाम का एक नया विभाग जो है, वही पागल राजा जिसके बारे में कहा जा रहा है, वो यहाँ पे शुरुआत करता है। तो दीवान है ना, यहाँ पे दिया गया है दीवान ए अमीर ए कोही कृषि विभाग से संबंधित था, दीवान ए मुस्तखराज राजस्व विभाग से संबंधित था, दीवान ए बंदगान दास विभाग से संबंधित था। तो इस तरह से ये अलग अलग विभाग थे।
राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? फिरोज शाह तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक जो काम बिगाड़ के गया था उसको सुधारने का काम यही करता है। बहुत सारे कल्याणकारी काम जो है फिरोज शाह तुगलक के काल में आपको देखने को मिलेगा भी। अब सल्तनत काल का बचा खुचा जो फैक्ट है वो हम लोग देखते हैं। तोताए हिंद के नाम से जाना जाता है, इल्तुतमिश को हम लोग तोताए हिंद के नाम से जानते हैं। उसके बाद है निम्नलिखित युग्म में गलत युग्म कौन है उसको पहचाना है। तो ये महा, ये जो औलिया यहाँ पे लिखा है तो औलिया जो है वो दिल्ली से संबंधित है। आ, ये एक तरह से कह सकते हैं क्या सूफी, हाँ सूफी से संबंधित है। चिश्ती सिलसिला जो है दिल्ली के दोआब क्षेत्र में, सुरावदी जो है वो सिंध से है, औलिया मध्य प्रदेश से नहीं बल्कि ये क्या हो गया आपका दिल्ली से हो गया। फिरदौसी जो है वो बिहार से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे हम लोग जाते हैं और देखते हैं निम्नलिखित में कौन सा बारहवीं शताब्दी में गजनी साम्राज्य के पूर्ण विनाश का उत्तरदायी था? तो यहाँ पे आपका गौर का अलाउद्दीन हुसैन। अथावनामा, अथावना क्या है? अथावाना का मतलब क्या है? भगवान जाने, भू राजस्व विभाग के नाम से यहाँ पे जाना जाता था। चौदहवीं शताब्दी में जावा की पुस्तकों में जम्बू द्वीप किस देश को कहा गया है? तो जम्बू द्वीप तो हम लोग भारत को ही कहते हैं, तो ये तो हर कोई जानता है। मध्यकाल की सरकार एक समग्र संरचना थी, ये विलय था, किसका विलय था? फारस और अरब का विलय था, मतलब इससे मिला जुला के यहाँ पे ये बनाया गया था। विजयनगर जो कि मान के सकते हैं सल्तनत काल में ये एकमात्र हिंदू साम्राज्य के तौर पर ये जाना जाता है। प्रसिद्ध हजारा मंदिर विश्व विद्यमान हिंदू मंदिर स्थापत्य कला का अभूतपूर्व नमूना है। यह निम्न में से किस शासक के काल में निर्मित, निर्मित हुआ था? तो कृष्णदेव के शासन काल में ये इसका निर्मित हुआ था। कृष्णदेव जो है विजयनगर साम्राज्य के सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पे राजाओं में से एक है। यहाँ पे देखिए कृष्णदेव राय ने हजारा एवं विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया। कृष्णदेव राय ने नागलपुर नामक नगर बसाया। इसकी उपाधि आंध्र भोज थी। इसका शासनकाल में तेलुगु साहित्य का क्लासिकल युग माना जाता है, मतलब काफी ज्यादा ये जो है तेलुगु साहित्य को बढ़ावा दिए थे इनके शासनकाल में। निम्नलिखित राज्य में दो भाइयों हरिहर और बुक्का, वही है, है ना, विजयनगर हरिहर और बुक्का के द्वारा स्थापित किया गया था। इसमें किस राज्य में आंध्र भोज भी कहा जाता है? अभी तुरंत बताया गया कृष्ण देव राय को आंध्र भोज के नाम से भी जानते हैं। पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में धार्मिक आंदोलन देख लेते हैं कि ये धार्मिक आंदोलन कैसे है, तो डायरेक्ट इसका हम मिलान कर लेते हैं, समय इतना नहीं है। हाई के हिंद जो है अब्दुल वाहिद बिलग्रामी से संबंधित है। तहजीबुल अखलाक इब्न मिस्कावा, मिस्कावाइया से है। कुंजूर तिजार बैलक कबाई की है और ज्वामिल हिकायत ये सदरुद्दीन मोहम्मद औफी है। भगवान जाने इस तरह से अटरंगी के सवाल कहाँ है, ये जनरल किताब में मिलता भी नहीं है और हमको भी ये क्लियर करना चाहते हैं कि याद नहीं था, देख के ही हम यहाँ पे बता रहे हैं आपको। भारत में चिश्ती सिलसिला किसके प्रारंभ से किया गया था? तो शेख मोइजुद्दीन, मोइजुद्दीन चिश्ती के यहाँ पे हुआ था। तो ये 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है। अति कट्टरपंथ सूफी संप्रदाय कौन है? नक्शबंदी। यहाँ पे सबसे ज्यादा कट्टर ये लोग थे। वैसे भी सूफी माना जाता है कि ये जो है कट्टरता से दूर रहते हैं, लेकिन फिर भी कोई कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पे कट्टरपन दिखा रहे थे, जिसमें से नक्शबंदी जो है वो बहुत ज़्यादा कट्टर थे, ऐसा यहाँ पे कहा जाता है। तो ये जो है आपका समाप्त हो गया। फिर है निम्नलिखित में किसे, किसने दिल्ली के आठ सुल्तानों का शासन देखा था? तो अमीर खुसरो के बारे में कहा जाता है दिल्ली के आठ सुल्तानों का शासन यहाँ पे देखा गया था। विशिष्ट अद्वैत सिद्धांत के संस्थापक कौन है? तो कई यहाँ पे आपका सिद्धांत दिया गया है, तो आपका विशिष्ट अद्वैत सिद्धांत जो है वो रामानुज के द्वारा यहाँ पे दिया गया था। तो यहाँ पे कुछ दिया गया है कि ये जो संस्थापक है रामानुज थे, वल्लभाचार्य शुद्ध शुद्धाद्वैत मत के यहाँ पे क्या है संस्थापक है, जिसको पुष्टि मार्ग के भी नाम से यहाँ पे जाना जाता है। भारत सरकार ने 1977 में एक रुपये डाक टिकट जारी किया था। माधवाचार्य जो है द्वैतवाद से संबंधित के प्रतिपादक है और द्वैतवाद वेदांत के तीन प्रमुख यहाँ पे दर्शन ऐसा दिया गया है। मुगल साम्राज्य के बारे में निम्नलिखित में कौन सा शासक अशिक्षित था? तो अकबर जो है, आना पिक्चर देखे होंगे तो आप देखे होंगे कि उनकी पत्नी जब लिख के दिखाती है अकबर तो उसको खुद ही नहीं समझ में आता है कि लिखी क्या है। फिर है पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? खानवा का प्रथम सही सुमेलित यहाँ पे नहीं है, वो चीज़ आपको यहाँ पे दिया गया है। तो पानीपत का प्रथम युद्ध है ना, जो एक तरह से कहिए यहाँ पे बाबर को भारत में स्थापित करेगा, इब्राहिम लोदी से युद्ध करेगा, वही है। फिर है खानवा का युद्ध है 1527 में, प्लासी का युद्ध है और चित्तौड़गढ़ का युद्ध है सत्रह सौ सड़सठ में। यहाँ पे जजाऊ का निर्णय निर्णायक युद्ध किस दो मुगल राजकुमारों के बीच है? ये तो हमको भी नहीं पता है कि कहाँ है, बहादुर शाह प्रथम और मोहम्मद आजम। छोटा मोटा लड़ाई लड़ते रहता होगा, अंग्रेज के मृत्यु के बाद इतना छोटा मोटा लड़ाई लोगों के बीच हुआ, एक राजा दूसरा राजा कब हटा देता था पता नहीं चलता था, तो उस समय इतने छोटे छोटे लड़ाई को कौन याद करेगा। मुगल काल में निम्नलिखित में किस महिला ने ऐतिहासिक विवरण दिया था? तो गुलबदन बेगम जो है वो जो है मुगल काल के बारे में जो ऐतिहासिक विवरण है वो यहाँ पे देती है। और अगर यहाँ पे देखा जाए तो बाबर की पुत्री जो थी वो गुलबदन थी और यही जो है हुमायूं नामा लिखती है, यानी अपने भाई के बारे में ये क्या करती है लिखती है। नूरजहां जहांगीर की पत्नी थी जिसने नूरजहां गुट बनाकर शासन में हिस्सा लिया था। मतलब कहा जाता है जब जहांगीर था उस समय नूरजहां का शासन में बहुत ज़्यादा एक तरह से कहिए भागीदारी हो गया था। तो ये सब आपको महिला के बारे में देखने को मिलता है। इनमें कर व्यवस्था को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से जाना जाता था, तो जाप्ती को बंदोबस्त के नाम से यहाँ पे क्या करते थे, जापते थे, यहाँ जानते थे। जाप्ती कर व्यवस्था को बंदोबस्त व्यवस्था के नाम से जाना जाता था। भूमि की माप करके नगद वसूली को जब्ती प्रणाली कहा जाता था। भूमि को नापेगा और है ना वहां से जो भी नगद लिया जाएगा उसको यहाँ पे जब्ती प्रणाली के तौर पे जानता था। बटाई में क्या होगा, जो भी गल्ला बक्सी होगा है ना, वहां पर बांट एक तरह से कहिए उत्पादन होगा, उसका फसल का उत्पादन का बंटवारा होता था। चलिए, किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता है? तो जिंदा पीर कहा जाता है औरंगजेब को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि 115 तक हम लोग पहुंच गए हैं और हमको लगता है टाइम कितना हो रहा है, टाइम छत्तीस मिनट के आसपास हो रहा है, मतलब छत्तीस मिनट में हम लोग 115 का सवाल सॉल्व कर लिए। तो देखिए स्पीड बोलने के चलते ही ये खत्म हो रहा है। निम्नलिखित में कौन सा कथन औरंगजेब के बारे में सत्य है? तो उसने सिक्कों का पर कलमा लिखवाना बंद कर दिया, नवरोज का त्यौहार बनाना मतलब बहुत कट्टर था, मुहतसीब नियुक्त किया गया, ये सभी के सभी यहाँ पे देता है। उनचास साल का शासन में क्या क्या नहीं किया।
औरंगजेब के बारे में कौन नहीं जानता, अकबर और औरंगजेब सबसे ज़्यादा फेमस तो यही लोग था। निम्नलिखित में एक सहिष्णुता दिखाया था, एक असहिष्णुता दिखाया था। निम्नलिखित में कौन सिंहासनारूढ़ होने के पश्चात सम्राट औरंगजेब कहलाया? तो कौन, मतलब औरंगजेब का पुराना नाम मोहम्मदीन मोहम्मद के नाम से इसको जाना जाता था। किस मुगल बादशाह ने तंबाकू के प्रयोग पर निषेध कर दिया? तो जहांगीर जो था बोला खैनी चूना भैया नहीं खाना है। जहांगीर ने के किस कलाकार को नादिरुजम्मा की उपाधि दी गई? तो अब्दुल हसन को यहाँ पे नादिर उज जामा की उपाधि यहाँ पे दिया गया था। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है जहांगीर के समय अब्दुल हसन को नादिर उल जमा और उस्ताद मंसूर को यहाँ पे नादिर उल अस्त्र के नाम से जाना जाता था। तो मंसूर को ये मंसूर को नादिर उल अस्त्र की उपाधि यहाँ पे दिया गया था। ये दोनों के दोनों कौन थे? चित्रकार थे। सुलह कुल का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो यही है सुलह कुल अकबर का है, भैया आपस में लड़ाई नहीं करो, हम सम्मान तुमको देते हैं, पैसा जो है तुम यहाँ पे अपना रखे रहो। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देखते हैं अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? तो यहाँ पे रॉल्फ फिंच जो है अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज यहाँ पे था, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह दिखता है? तो पंचमहल के बारे में अगर आप देखे होंगे उसका वास्तुकला तो आपको लगेगा कि ये जो है आपका बौद्ध विहार के समान है। देखिए आप तुलना कर दिया है कि नहीं है वो तो अलग चीज़ है। 122 में अकबर ने जिस मनसबदारी प्रणाली को लागू किया था वह किस देश में प्रचलित था? तो ये मंगोलिया में मनसबदारी प्रथा, यहाँ पे जागीरदारी मनसबदारी ये सब जो था उसमें से तो ये कहा जाता है आपका मंगोलिया में प्रचलित था, उसी को यहाँ पे अकबर जो है लगाता है। शुद्ध चांदी के चांदी के रुपये के आविष्कार किसके द्वारा किया गया? शेरशाह सूरी के द्वारा। बाकी समय में थोड़ा मिलावट होने लग गया था। अठहत्तर ग्रेन का था जहाँ तक हमको याद हो रहा है, यहाँ लिखा हुआ तो नहीं है। किस शासक को ग्रांड ट्रंक रोड के निर्माण का श्रेय दिया जाता है? ये भी अगेन शेरशाह सूरी को ही दिया जाता है। पानीपत का प्रथम युद्ध अभी आपको बताया गया 1526 बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। कौन सा युद्ध बाबर के द्वारा नहीं लड़ा गया? तो खानवा, चौसा, चंदेरी और घाघरा। तो चौसा का युद्ध बोलता है हाँ, हुमायूं और अफगान शासक शेरशाह सूरी के बाद लड़ा गया था, बाबर के द्वारा नहीं लड़ा गया था। बाकी खानवा, चंदेरी और घाघरा जो है वो बाबर के द्वारा लड़ा गया। शेरशाह का मुद्रा दाम किस धातु से बना हुआ था? तो दाम जो बना हुआ था वो तांबा का बना हुआ था। सोने का सिक्का को मोहर के तौर पे जानते थे और चांदी का सिक्का को यहाँ पे रुपया के तौर पे जानते थे और तांबा का को दान के तौर पे, दाम के तौर पे जानते थे। हुमायूं को शेरशाह सूरी से किस युद्ध में पराजित किया था? तो शेरशाह सूरी के यहाँ पे आपको कन्नौज का जो युद्ध है उसमें हुमायूं जो है वो शेरशाह सूरी, हुमायूं को शेरशाह सूरी जो है उसमें क्या करता है, बिलग्राम का युद्ध या कन्नौज का युद्ध में पराजित कर देता है। चलिए 128 है, यहाँ पे एक सौ उनतीस में मदद ए मास, मदद ए मास क्या होता था? तो भूमि दान के तौर पे जानते हैं मदद ए मास को। उसके बाद विविध हम लोग कंटिन्यू करेंगे, थोड़ा पाउज ले लेते हैं, पानी वगैरह पी लेते हैं, आप लोग भी पाउज कर सकते हैं।
विविध में यहाँ पे देखते हैं मुगल कालीन, यहाँ पे बोलता है हेमचंद्र विक्रमादित्य भारतीय इतिहास में किस नाम से जानते हैं? तो विक्रमादित्य को हम लोग हेमू के नाम से यहाँ पे जानते हैं। अगला यहाँ पे प्रश्न है, जो नेक्स्ट प्रश्न है, मुमताज ताजमहल का असली नाम क्या था? तो अर, अर्जुमन बानो बेगम के नाम से ताजमहल, मुमताज महल के नाम को हम लोग जानते हैं और इसी के नाम पे आपका जो है वो ताजमहल बना था। आगे बोलता है निम्नलिखित में से शाहजहां के किस पौत्र ने औरंगजेब की पुत्रियों से वैवाहिक संबंध यहाँ पे रखा था? और सिपह सिपहर सिकोह दारा शिकोह का पुत्र और इजिद बख्श मुराद का पुत्र। तो इतना कौन जानता है कौन किसके साथ शादी किया था? आंसर है दोनों। तो कम से कम क्वेश्चन रिवीजन कीजिएगा तो ये सब नाम समझ में आएगा। ऐसा क्वेश्चन पूछना नहीं चाहिए, लेकिन 2019 में इस तरह के भी अतरंगी सवाल पूछे जाते हैं। अबुल फजल की मृत्यु इसमें किस कारण से हुई थी? तो अब ये भी बताना होगा। शहजादा सलीम के कारण यहाँ पे अबुल फजल अबुल फजल का यहाँ पे मृत्यु हुआ था। तो इस तरह से यहाँ पे आपका ये सारा चीज़ दिया गया है। मराठा राज्य और संघ के बारे में किसने कहा था हमें जर्जर वृक्ष के तने पर प्रहार करना चाहिए, शाखाएं तो स्वतः गिर जाएंगी, इसलिए मराठा ध्वज कृष्णा से सिंधु तक लहराना चाहिए करके यहाँ पे दिया है। तो ये बोले थे बाजीराव प्रथम के द्वारा। तो इस तरह से ये दिया गया है। निम्नलिखित में कौन सा किला शिवाजी द्वारा सर्वप्रथम जीता गया था? तो तोरण जो है वो सर्वप्रथम शिवाजी के द्वारा जीता गया था। निम्नलिखित में किस किले में राज राम आठ वर्षों तक मुगलों के अधिकार में रहा था? बचपन में ही इसको उठा के ले गया गया था जिंजी में। उसके बाद यहाँ पे है निम्नलिखित में किस सम्राट बहादुर शाह द्वितीय के दोनों पुत्रों में एक पुत्र का कत्लेआम कर दिया गया था? निम्नलिखित में किसने बहादुर शाह द्वितीय के दो पुत्रों में से, अब ये भी पूछा जाएगा कि किसका बेटा को कौन मारा है। सी यहाँ पे ऑप्शन दिया है लेफ्टिनेंट हडसन। वाह, तो इस तरह से लेफ्टिनेंट हडसन जो है वो जो है इस तरह से उसका हत्या कर देता है। कितना याद रखेगा। शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि ली थी? हाँ, इस तरह का सवाल आप पूछिए कि सोलह में छत्रपति का वो क्या करते हैं, रायगढ़ में मराठों के राजा के रूप में ताज पहना और छत्रपति की उपाधि वो क्या करते हैं, धारण धारण करते हैं। तीसरा युद्ध कब होता है? पानीपत का सत्रह सौ इकसठ में यहाँ पे पानीपत का सत्रह होता है, जिसमें मराठा साम्राज्य और अहमद शाह अब्दाली जो कि अफगान के थे उनके बीच यहाँ पे आता। मराठा में जो नेतृत्व कर रहे थे सदाशिव राव भाव के द्वारा किया जा रहा था। अब हम लोग चलते हैं आधुनिक भारत की ओर और देखते हैं आधुनिक भारत में क्या प्रश्न पूछा गया। मुगल साम्राज्य के पतन और स्वायत्त राज्यों का उदय से निम्नलिखित में किसने सम्राट बहादुर शाह द्वितीय के दो पुत्रों एवं एक पौत्र का कत्लेआम कर दिया गया? वही लेफ्टिनेंट हडसन को फिर से यहाँ रिपीट किया गया, कोई दिक्कत नहीं है। राजा बनाने वाले के नाम से जाने जाते थे कौन? तो सैयद बंधु, क्योंकि ये जिसको चाहते थे उसको बनाते थे, मतलब कठपुतली राजा ये लोग बनाते थे। तो इस तरह से सैयद बंधु के तौर पर इसको जानते हैं। और ये सब कॉमन है, ये सब पढ़ते हैं। तो ये कुछ आ, एक तरह से कहिए इरिटेटिंग करने वाला प्रश्न आपको दिखता है तो थोड़ा लगता है कि ऐसा प्रश्न आएगा तो कैसे बनाएंगे, लेकिन चलिए एक दो प्रश्न छोड़ने के लिए भी होता है। पंद्रह का पंद्रह आपको थोड़ी बनाना है। ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टो नोवो के युद्ध में हराया, हाँ ये सब इंपॉर्टेंट है। आयरकूट जो है वो काफी इंपॉर्टेंट जाने जाते हैं आयरकूट जो है वो जनरल है। तो इस तरह से आयरकूट जो है ये जो है पोर्टोनोवो के युद्ध में ब्रिटिश हैदर अली को क्या करते हैं, जो कि मैसूर के राजा थे, तो उसको वो क्या करते हैं, पराजित करते हैं। भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी, और एक जो है आपका ये भी पोर्टोनो आयरकूट वाला याद कीजिएगा, फ्रांसीसी लोग को भी ये हराए थे। चलिए, भारत के साथ व्यापार के लिए सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी किन लोगों ने आरंभ की थी? तो यहाँ पे डच वाला के बारे में देता है कि डच जो है, देखिए यहाँ भारत के साथ व्यापार में सर्वप्रथम संयुक्त पूंजी कंपनी किन लोगों ने आरंभ की थी। यहाँ ब्रिटेन नहीं है, और ब्रिटेन नहीं होने के कारण यहाँ पे डच होगा। डच जो है ईस्ट इंडिया कंपनी से के दो साल बाद यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ दो सोलह सौ दो में ये क्या होते हैं, आते हैं। यहाँ पे सोलह सौ में ईस्ट इंडिया कंपनी ऑलरेडी आ चुकी थी। सर्वप्रथम भारत में व्यापारिक संबंध रखने वाला यूरोपीय कौन था? तो पुर्तगाल था, वास्को डी गामा। ये सभी कोई हम लोग क्या कहते हैं, जानते हैं। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है। ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्रीय राज्य महाराणा रंजीत सिंह के राज्य की राजधानी की थी, यहाँ थी पंजाब का राजधानी क्या था, लाहौर। उसके बाद है महाराजा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी का नाम क्या था? तो खड़ग सिंह उनका उत्तराधिकारी का नाम था। ब्रिटिश शासक का भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा? सत्रह सौ तिरानवे का बंगाल रेगुलेशन का निम्नलिखित विशिष्ट लक्षण क्या था? तो इसमें हिंदू और मुसलमानों की स्वीकृति विधियों को भी स्थान दिया गया था, मतलब जो भी उनका रूल विधि था, मतलब विधि व्यवस्था था, उसको स्वीकृति दिया गया था सत्रह सौ तिरानवे में। इसमें बंदाई अस्थायी बंदोबस्ती भी इस समय आया था। ब्रिटिश द्वारा निम्नलिखित में रैयतवाड़ी प्रथा कहाँ पे लिखी है? रैयतवाड़ी, महालवाड़ी, अस्थायी बंदोबस्ती अभी हम लोग C N T S P T के संदर्भ में पढ़ रहे हैं। या बम्बई प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवाड़ी को यहाँ पे लगाया गया था। और महालवाड़ी आपके उत्तर और पश्चिम साइड यानी पंजाब के साइड आपको महालवाड़ी देखने को मिलेगा। और हम लोग के एरिया में तो आपका अस्थायी बंदोबस्ती जो कि अभी आपको C N T S P T में बताया भी जा रहा है। ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष भारतीय राजनीतिक विकास हेतु भारत के औपनिवेशिक दर्जा का घोषणा यहाँ पे कर दी थी? तो ये है उन्नीस सौ उनतीस में यहाँ पे दिया गया है कि इस वर्ष भारतीय राजनीतिक विकास हेतु औपनिवेशिक दर्जा का घोषणा की गई थी। तो ऐसा प्रश्न तो हम पढ़े नहीं है, इसका क्या मतलब है बहुत ज़्यादा हम नहीं बता पाएंगे अभी फिलहाल। तो लॉर्ड इरविन के द्वारा ये किया गया था, कुछ लेके यहाँ पे होगा। औपनिवेशिक तो हम लोग बहुत पहले से यहाँ, लेकिन दर्जा दे दिया औपनिवेशिक दर्जा, चलिए ठीक है। भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्ती एवं रैयतवाड़ी प्रणाली क्रमशः यहाँ पे शुरू की गई, यानी अस्थायी बंदोबस्ती कहाँ है और रैयतवाड़ी कहाँ है ये आपको बताना है। तो बंगाल में अभी हम लोग बोलेंगे बंगाल, बिहार, उड़ीसा, जो कि अभी हम लोग C N T S P T में पढ़ रहे हैं, वहाँ पे अस्थायी है और रैयत है दक्षिण भारत में, और महालवाड़ी कहाँ होगा उत्तर पश्चिम में आपका, यानी पंजाब का एरिया में। किन आ, कौन सी वस्तु का उत्पादन अंग्रेजी काल में नहीं होता था? तो यहाँ अफीम का यहाँ पे चाइना से ये लोग करते थे ज़्यादातर। अफीम युद्ध के बारे में अगर थोड़ा बहुत वर्ल्ड हिस्ट्री अगर आप पढ़े होंगे या आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट होगा हिस्ट्री, तो आप पढ़े होंगे अफीम युद्ध। अठारह सत्तावन का विद्रोह के समय मुगल शासक कौन था? तो यहाँ पे बहादुर शाह जफर। इसकी तो नेतृत्व देता है बूढ़ा राजा जो बोलता है हम नेतृत्व नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी करवाता है इसको। अन्य जन आंदोलन में सहायक संधि स्वीकार करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन है? तो वेलेजली जो है वो सहायक संधि स्वीकार करवा रहे थे, और इस तरह से सहायक संधि में आपका हैदराबाद है, मतलब हम अपना सेना यहाँ पे रखेंगे, हमारे ऊपर कोई आक्रमण करेगा तो समझो कि तुम्हारे ऊपर आक्रमण किया है और मेरा साथ देना होगा। इस तरह से वेलेजली जो है वो सहायक संधि लेके यहाँ पे आ, आते हैं।
तो इस तरह से ये आपका दिया गया है। भारत में शिक्षा का विकास निम्नलिखित में किसको भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो मैग्ना कार्टा किसको कहा जाता है? चार्ल्स वुड यहाँ पे मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्यों मैग्ना कार्टा कहा जाता है? तो यहाँ बोलता है भारतीय शिक्षा को व्यवस्थित, संतुलित और विस्तृत बहुआयामी बनाया गया, जिसके कारण भारतीय शिक्षा की मैग्ना कार्टा कहा जाता है। वुड डिस्पैच के अनुसार लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में एक एक विश्वविद्यालय का स्थापना किया गया। देखिए इतिहास अगर डिटेल से पढ़िएगा तो बहुत अच्छे तरीके से बताया जा सकता है, लेकिन इस लिमिटेड टाइम में पढ़ना और चीज़ों को याद करना तो मुश्किल है। लेकिन फिर भी अगर आपका थोड़ा बहुत पहले से पढ़ा हुआ है तो एक बार रिकॉल तो ज़रूर हो जाएगा। यहाँ पे दिया गया है कि कौन किस किताब को लिखे हैं, तो डायरेक्ट इसका सही आंसर ही पढ़ लेते हैं, कहाँ इतना मिलाते रहेंगे। बीजी मतलब बाल गंगाधर तिलक गीता रहस्य है, Aurobindo Ghosh the ideal of human unity, Jawaharlal Nehru the unity of India और ह्यू टोये स्प्रिंग टाइगर। तो देखिए गीता रहस्य काफ़ी फेमस है, बीजी तिलक ये सबको जानता है, और the ideal of human unity Aurobindo Ghosh का ये थोड़ा कम ही मिलता है। फिर जवाहरलाल नेहरू का यूनिटी ऑफ इंडिया ये भी थोड़ा कॉमन है। तो अगर दो भी पता है तो थोड़ा सा गेस आप कर सकते थे, लेकिन मुश्किल था। लॉयल मोहम्मडन ऑफ इंडिया नामक किताब किसके द्वारा लिखा गया है? तो यहाँ पे सर, यहाँ पे ये जो होगा सैयद अहमद खां, अलीगढ़ विश्वविद्यालय, इन्हीं के एक तरह से कहिए तर्ज पे उन्नीस अठारह सौ पचहत्तर में निर्माण हुआ था। जहाँ तक हम बता रहे हैं वो उम्मीद है हमको सही लग रहा होगा। एनी बेसेंट गीता का अनुवाद अंग्रेजी भाषा में किस शीर्षक में की थी? तो the Lord song के तौर पे ये जाना जाता है, यानी कि गीता का अनुवाद एनी बेसेंट यहाँ पे थियोसोफिकल सोसाइटी से जुड़ी हुई थी। चलिए अब है यहाँ पे आपका कुछ गलत नहीं बताएं, एनी बेसेंट आपके ये जो है होम रूल आंदोलन से, सॉरी होम रूल आंदोलन से ये जुटी हुई थी एनी बेसेंट। हाँ शायद हम सही बता रहे हैं, कहीं कंफ्यूज ना हो जाए। थियोसोफिकल से भी जुड़ी हुई होंगी, होम रूल आंदोलन थियोसोफिकल सोसाइटी से जुड़ी हुई थी, होम रूल आंदोलन चलाई थी, सॉरी माफ कीजिए, है थोड़ा आखिरी आते आते तक गड़बड़ा रहे हैं। आनंद मठ के लेखक कौन थे? तो बंकिम चंद्र चटर्जी जो है आनंद मठ के लेखक थे लेखक थे। भारतीय समाचार पत्रों का इतिहास एवं पुस्तक में अगर है मुंह बंद करने वाला अधिनियम कौन सा कहलाता है? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, यानी कि यहाँ के जो भी लोकल लैंग्वेज वाले प्रेस थे उसको बिना अनुमति का आपको कोई भी चीज़ वहाँ पे छापना नहीं है, और इसीलिए कहा है मुंह बंद करने का ये काम था। The economic history of India के लेखक कौन है? तो ये हो जाएंगे आरसी दत्त। उसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा सही है? तो यहाँ पे सही सुमेलित डायरेक्ट हम लोग देख रहे थे, बी आर अंबेडकर मूक नायक लिखे थे, महात्मा गांधी यंग इंडिया ये तो काफी फेमस है, फिरोज शाह मेहता बॉम्बे क्रॉनिकल और देवेंद्र टैगोर इंडियन मिरर। तो याद करने का प्रयास कीजिएगा जितना याद होता है। भारत में प्रिंटिंग प्रेस कारखाना कब शुरू हुआ था? तो 1550 में पुर्तगालियों के द्वारा ये प्रिंटिंग प्रेस जो है वो शुरुआत हुआ था। यहाँ बोलता है पहला प्रिंटिंग प्रेस जो है अठारह पंद्रह सौ छप्पन में सेंट पॉल कॉलेज गोवा में स्थापित किया गया था। तो इस तरह से ये जो है आपका थोड़ा बहुत डेवलपमेंट देखने को मिलेगा।
अब देखते हैं कि कौन सा संगठन किसके द्वारा यहाँ पे किया गया है, सुमेलित नहीं है। ऑल इंडिया किसान सभा, महात्मा गांधी, आत्मीय सभा, राजा राममोहन राय, फॉरवर्ड ब्लॉक, सुभाष चंद्र बोस, राधा कृष्ण मिशन जो है विवेकानंद के द्वारा किया गया है। तो ऑल इंडिया किसान सभा जो है महात्मा गांधी के द्वारा नहीं बल्कि स्वामी सहजानंद के द्वारा किया गया था, यूपी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसान विद्रोह एवं आंदोलन। यहाँ पे दिया गया है चंपारण संघर्ष में निम्नलिखित में किसने महात्मा गांधी का साथ दिया था? तो वो हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा। उसके बाद यहाँ पे दिया है निम्नलिखित स्थानों में कहाँ महात्मा गांधी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह किया था? तो चंपारण में वो आते हैं और सत्याग्रह करते हैं। मोपला आंदोलन कहाँ से संबंधित या कहाँ हुआ था? तो ये मालाबार यानी कि केरल के तट में हुआ था। मोपला केरल के मालाबार जिले में 1921 में हुआ था। मोपला मुस्लिम काश्तकार थे। मोपला काश्तकारों का आंदोलन लगान और बेदखली के लेकर शुरू हुआ था। इस आंदोलन में लगभग दस हजार से अधिक हिंदुओं की हत्या की गई थी, उनकी संपत्ति लूट ली गई और उनके घर जला दिए गए। इनमें कौन 1930 के दशक में किसान सभा आंदोलन किससे सक्रिय रूप से जुड़े हुए थे? स्वामी विद्यानंद, स्वामी सहजानंद। तो अभी आपको बताया गया स्वामी सहजानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अब खत्म होने वाला है हिस्ट्री। इनमें किसका संबंध सनातन आदिवासी महासभा से है? अच्छा, सनातन है ठेबले उरांव जो है वो सनातन आदिवासी महासभा से इनका जोड़ता है। चलिए, अखिल भारतीय किसान सभा का स्थापना 1936 में सहजानंद सरस्वती के द्वारा, फिर से रिपीट क्वेश्चन है। कांग्रेस के पूर्ववर्ती यहाँ पे आ, आ, जो संगठन है उसको यहाँ सजाने के लिए दिया गया है। तो सबसे पहले बताया है इंडिया लीग 1875 में यहाँ पे स्थापना किया गया था शिशिर कुमार घोष ने। इंडियन एसोसिएशन 26 जुलाई 1876 को घोषणा किया गया था, यानी सेकंड नंबर में, और इसका संस्थापक सुरेंद्र नाथ बनर्जी और सहयोगी इसके आनंद मोहन बोस थे। मद्रास महासभा जो है 16 मई अठारह सौ चौरासी में मद्रास महाजन सभा की स्थापना हुई। कौन थे? राघवाचारी, आनंद चार्लू और जी सुब्रमण्यम। बॉम्बे एसोसिएशन ये थोड़ा सा फेमस है, यहाँ दिया गया है कि जमशेद जी जीजी भाई की अध्यक्षता में बुलाई गई थी, जिसमें एसोसिएशन के गठन की घोषणा की। गौरतलब है कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ पचासी में यहाँ पे किए गए थे। तो बॉम्बे एसोसिएशन जो है आपका बावन में बना था, जमशेद जी जमशेद जी जीजी भाई की अध्यक्षता में ये किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में दिया गया है, भारतीय है ना जो ग्लैडस्टोन, ग्लैडस्टोन तो नहीं है, ग्रैंड थी के नाम, ग्रैंड के तौर पे जाना जाता है, मतलब ग्लैडस्टोन दादा भाई नौरोजी के बोलता है, मतलब ये बहुत पुराने है, ग्लैड नहीं है कोई दूसरा यहाँ पे ग्रैंड, ग्रैंड मतलब बहुत पुराने एक तरह से कहिए स्वतंत्रता से, स्वतंत्रता सेनानी या एक तरह से कहिए ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से इसको जाना जाता है। हाँ, गैल्ड स्टोन के नाम से पता नहीं, हम तो ये समय ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से इसको जानता है, ग्रैंड ओल्ड मैन शायद इसी तरह से कुछ जानता है। चलिए, कांग्रेस के पूर्व स्वराज की घोषणा कब की थी? तो ये है ना लाहौर में जब उन्नीस सौ उनतीस में यहाँ पे झंडा फहराया गया तो पंडित जवाहरलाल नेहरू रावी तट पे कहते हैं कि अब हम जो है पूर्ण स्वराज्य की ओर आगे बढ़ रहे हैं और अब हम आज़ादी से कम कुछ स्वीकार नहीं करेंगे। इसलिए जब देश आज़ाद हुआ है ना तब से पहले 26 जनवरी को आज़ादी दिवस के तौर पे मनाते थे, स्वतंत्रता दिवस के तौर पे। और ये प्रश्न जो है वो पूछा भी गया था आपका सातवीं से दसवीं JPSC में, वो भी कहीं हो सकता है मिल जाएगा। निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, नहीं ये कलकत्ता में कहाँ हुआ था, तो ये कट जाएगा, तो एक ये तो कट गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन दादाभाई नौरोजी की अध्यक्षता में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मुस्लिम लीग दोनों ने लखनऊ में 1916 के अधिवेशन में लखनऊ समझौता किया था। ये दोनों स्टेटमेंट सही है, पहला स्टेटमेंट गलत होगा क्योंकि ये बंबई में हुआ था। हाँ, यहाँ पे देखिए बंबई में लिखा हुआ है। चलिए, कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा, ए ओ ह्यूम के द्वारा यहाँ पे किया गया था। 1927 में ब्रुसेल्स कांग्रेस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था, तो ब्रुसेल्स में कौन किए थे, तो कृपलानी जी तो नहीं किए थे, देख लेते हैं, एग्जैक्ट आंसर नहीं है। जे बी जवाहरलाल नेहरू ही किए थे, हाँ जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ही किया गया था, वो दिया गया। बंगाल विभाजन एवं स्वदेशी आंदोलन, तो यहाँ पे क्या दिया गया है, आधुनिक इतिहास के घटनाओं का कालक्रम। हाँ ये जो है 2021 में गलत यहाँ पे सीक्वेंस दिया था, इसलिए स्टार मार्क दिया है। स्वदेशी आंदोलन 1905 में, लखनऊ समझौता 1916 में, मॉर्ले मिंटो 1909 में, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग जो है आपका 1906 में किया गया था। तो इस तरह से यहाँ पे अखिल भारतीय मुस्लिम लीग जो है 5 के बाद आएगा, फिर आपका 9 आएगा मॉर्ले मिंटो, फिर आएगा आपका लखनऊ समझौता, तो इसको हटा दिया गया था। मुस्लिम भारत में होम रूल आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था, तो एनी बेसेंट, इसी के बारे में हम बात कर रहे थे और तभी गड़बड़ा गए थे। चलिए उसके बाद है क्रांतिकारी गतिविधियां। बारीन्द्र कुमार घोष के क्रियाकलापों ने एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया, अनुशीलन समिति। उसके बाद यहाँ पे आ, मतलब ये गुप्त तरह से छुप से छुप कर चलाया जाने वाला एक क्रांतिकारी संगठन था। अब समाप्ति की ओर हम लोग जा रहे हैं। 1913 में लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की थी, कहाँ पे की थी, तो सैन फ्रांसिस्को में किया था। अमेरिका का ये पश्चिमी तट था, ये भी कभी कभी पूछता है। मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 के संबंध में किसके सा, में किसके साथ हुआ था, तो प्रफुल्ल चाकी यहाँ पे थे। तो इस तरह से किंग्सफोर्ड का हत्या के ये लोग प्रयास कर रहे थे, लेकिन मरा नहीं था ये, शायद इसकी पत्नी मर गई थी या वो घायल हुई थी, अच्छा मारी गई थी, यहाँ पे तो लिखा भी हुआ है, पत्नी और पुत्री क्या हो गई थी, मारी गई थी, मारने गए थे कोई और, मर गया कोई और। रॉलेट एक्ट, खिलाफत और आंदोलन और असहयोग आंदोलन। महात्मा गांधी 1922 में असहयोग आंदोलन को वापस क्यों लिया था, तो इसको कौन नहीं जानता है, चौरा चौरी कांड के कारण लिया गया था। रॉलेट एक्ट लाने का प्रयोजन क्या था, तो राष्ट्रवादी और क्रांतिकारी गतिविधियों पर रोक लगाना। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे कहा जाता है कुछ भी, जब भी अगर शक के आधार पे भी अगर शक लग जाएगा कि आप कोई सरकार के खिलाफ कार्य कर रहे हैं तो आपको सरकार पकड़ सकती है बिना वारंट दिए हुए, इसलिए इसको काला कानून के तौर पे जाना जाता है। महात्मा गांधी एवं उनके विचारों को प्रभावित करने वाला प्रथम आदिवासी नेता कौन थे? जोडांग के नाम से, जोडांग के नाम से इसको जाना जाता है। तो आदिवासी नेता थे जोडांग, जो कि महात्मा गांधी को प्रभावित किए थे। और रानी गौडी यहाँ पे ये पूर्वोत्तर भारत से संबंधित है और रानी गॉडिन्यूल ने राष्ट्रीय आंदोलन महत्वपूर्ण भूमिका निभाई करके यहाँ पे दिया हुआ है। तो इस तरह से ये जो है आपका दिया है। रानी गॉडिन्यूल ने अंग्रेजों के साथ भारत में निकालने हेतु आदिवासी आंदोलन कहाँ चलाया जा रहा था, तो ये जो चलाया जा रहा था मणिपुर में यहाँ पे चलाया जा रहा था, इसलिए बोले पूर्वोत्तर भारत से ये संबंधित है।
गांधी ने दांडी मार्च कब शुरू किया था? तो 12 मार्च। अच्छा, 12 मार्च जो है, अगर ये वीडियो अगर 12 मार्च को हम अपलोड करेंगे तो 12 मार्च का दिन ही है आपका ये दांडी मार्च। चलिए उसके बाद है, अब यहाँ पे निम्नलिखित में किस, यहाँ पे आपका दिया गया निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? तो आपको बताना है। तो सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर, कमला देवी चट्टोपाध्याय, तो सभी के सभी। आ, ये हो गया। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कौन सा प्रश्न है। गांधी जी ने दांडी समुद्री तट पर नमक का उल्लंघन कब किया था? तो यहाँ पे होगा 6 अप्रैल, मतलब 12 मार्च को चले थे और 6 अप्रैल तक ये पहुंच गए थे। ब्रिटिश संसद द्वारा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित किया गया था, तो जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में इसको पारित कर दिया गया था कि अगस्त में आपको आज़ाद कर दिया जाएगा। भारतीय स्वतंत्रता के समय अंग्रेजी अंग्रेजी महाराज था। अच्छा, अंग्रेजी का वहाँ राजा कौन था? वो था जॉर्ज षष्ठम के तौर पर राजा था। पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसके द्वारा किया गया था? तो सिकंदर हयात खां के द्वारा पाकिस्तान प्रस्ताव का रूपरेखा यहाँ पे तैयार किया गया था कि आखिर पाकिस्तान बनेगा तो कैसे बनेगा। माउंटबेटन योजना ने निम्नलिखित में किस प्रांत में लोक निर्णयार्थ संस्तुति दी थी? तो यहाँ पे सिंध, बलूचिस्तान और उत्तरी पश्चिमी सीमा, मतलब यहाँ पे जिस तरह से निर्णय होगा वो लोग वहाँ पे जाएगा। माउंटबेटन प्लान यहाँ पे ऐसा शायद यहाँ पे दिया गया है, उत्तर पश्चिमी सीमा के प्रावधान किया था। किसकी असफलता के उपरांत भारत छोड़ो अभियान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो क्रिप्स मिशन के असफलता के आउटडेटेड चेक के तौर पे इसको जाना गया था। करो या मरो का नारा कौन दिए थे? महात्मा गांधी। सुभाष चंद्र बोस और उनका जो आईएनए था वो आ, से संबंधित प्रश्न को यहाँ पे पूछा गया। सुभाष चंद्र बोस अस्थायी सरकार का गठन की घोषणा यहाँ पे कब करते हैं? तो इकतीस इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस को वो अस्थायी आज़ाद हिंद फौज का ठीक करते हैं और अपने आप को वो जो है राज्य के प्रमुख प्रधानमंत्री के तौर पे घोषित भी करते हैं। गवर्नर और जनरल और वायसराय से संबंधित कुछ प्रश्न है, इसको देख लें। इनमें से किस वर्ष बंगाल के दासों के निर्यात को रोक दी गई? तो यहाँ पे आपका सत्रह सौ नवासी में। उसके बाद निम्नलिखित में किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने कुख्यात सांप्रदायिक पुरस्कार प्रस्तावित किया जिसके द्वारा विभिन्न संप्रदायों में भारतीय व्यवस्थापिका में पृथक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था सांप्रदायिक पंचायत के तौर पे जानते हैं Ramsay MacDonald. Public works department को 1845 से 1855 के दौरान स्वरूप देने वाला कौन था? लॉर्ड लॉर्ड डलहौजी, मतलब पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूडी हम लोग बोलते हैं ना, अभी भी है पीडब्ल्यूडी डलहौजी का then है। उसके बाद है निम्नलिखित में किसने किसे भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो चार्ल्स मैटकॉफ को मुक्तिदाता कहा जाता है क्योंकि जो रिस्ट्रिक्शन थे उसको वो कम किए थे। निम्नलिखित में किसको कर्जन के काल में इंग्लैंड से रेल की प्रणाली एवं प्रशासन का परामर्श हेतु आमंत्रित किया गया था, तो सी है थॉमस रॉबर्टसन। उसके बाद यहाँ पे दिया है भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसके काल में किया गया था, तो लॉर्ड रिपन के काल में अठारह सौ बयासी में। किसने और किस वर्ष की थी, तो ये दिया गया। भारतीय तत्कालीन गवर्नर लॉर्ड रिपन ने वायसराय की कार्यकारी परिषद के सदस्य विलियम हंटर की अध्यक्षता में तीन फरवरी अठारह सौ बयासी को प्रथम भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति यहाँ पे किया था। रियासतों का एकीकरण यहाँ पे अब चलिए खत्म होने वाला इतिहास। बाघ रियासत का ब्रिटिश में विलय बघात है, सॉरी बाघ क्या होता है, अठारह सौ पचपन में उनका विलय हो गया था, डलहौजी जो है किए थे। निम्नलिखित में अधिनियम द्वारा कलकत्ता का सर्वोच्च न्यायालय का स्थापना कब किया गया, तो रेगुलेटिंग एक्ट जो है आपका तिहत्तर के द्वारा किया गया। ये भी बहुत कॉमन सवाल है। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले छब्बीस जनवरी को कहा जाता था, हाँ यही प्रश्न आपको तभी हम बताए थे कि ये पूछा गया था, स्वतंत्रता दिवस के तौर पे जाना जाता है। निम्नलिखित को घटनाक्रम के अनुसार सजाइए, और ये जो घटनाक्रम के अनुसार यहाँ पे है पाला है, सी आर फार्मूला आया था, फिर गांधी जी ना का बातचीत होता है, फिर वेवल प्लान आता है, फिर कैबिनेट मिशन आता है। यहाँ पे डेट सबका दिया गया है, चलिए बाद में आराम से पॉज करके भी आप देख सकते हैं। आप इसको खत्म करने का प्रयास हम लोग कर रहे हैं। इसमें फ्रंटियर गांधी किसको कहा जाता है, सीमांत गांधी के तौर पे हम लोग कहते हैं अब्दुल कलाम आज़ाद को कहते हैं, क्योंकि ये सॉरी ओहो खान अब्दुल गफ्फार खान को यहाँ पे कहा जाता है, क्योंकि ये उत्तर पश्चिम में रह के गांधी जैसा यहाँ पे काम कर रहे थे एक तरह से, इसलिए सीमांत गांधी की गांधी से इसका तुलना किया गया था। उसके बाद है ब्रिटिश संसद के सदस्य के रूप में चुने जाने वाला प्रथम भारतीय कौन थे, दादा भाई नौरोजी। इसीलिए इसको हाँ यही बोल रहे थे, grand old man of India के नाम से उसको जाना जाता था, भारत का पितामह, ये आ, हमको पढ़ा हुआ याद हो रहा था। भारत चीन युद्ध कब होता है, तो बासठ में। अच्छा ये सभी पूछा जाता है। निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित तिथि नहीं है, तो यहाँ पे डायरेक्ट हम पढ़ देते हैं ब्लैक होल वाला, जो कि वही प्लासी के युद्ध से पहले बोला जाता है। सिराजुद्दौला यहाँ पे एक छोटे से कमरे में बंद करके मार दिए थे कई अंग्रेजों को, तो ये आपका 20 जून सत्रह सौ छप्पन का है। प्लासी का युद्ध तो सब जान रहे हैं, फिर सिराजुद्दौला के साथ ही हुआ था। बक्सर ये मुगल शाह आलम द्वितीय और बाकी राजाओं के साथ हुआ था। अवध और बंगाल के राजा देवगांव की संधि 17 दिसंबर 1803 को हुआ था। मराठा से संबंधित है जहां तक हम याद कर पा रहे हैं। निम्नलिखित में किसने ब्रिटिश भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की थी, तो भारत सरकार अधिनियम 1935 में प्रांतीय स्वायत्तता थोड़ा बहुत आपको देखने को मिलेगा। चलिए और कुछ है तो ख़त्म करते हैं। भारत में पहली बिजली रेलगाड़ी किस रास्ते चली थी, तो बम्बई टी से यहाँ पे कुर्ला हार्बर ऐसा दिया हुआ है। चलिए है ना, वीटी से कुर्ला हार्बर होगा, वी और टी अलग नहीं होगा। गीतांजलि की प्रख्यात कवि की संग्रहित रचना है, तो ये कौन नहीं जानता है, गीतांजलि बहुत फेमस है रविंद्रनाथ टैगोर जी का। ब्रिटिश भारतीय सैनिकों के लिए खादी वर्दी की शुरुआत किसने की थी, तो सर हैरी बर्टन लमस्टेन। तो ये जो है वो थोड़ा सा अनकॉमन है, याद रखिएगा, खादी वर्दी का है हेनरी बर्नेट लमस्टेन करके, जो भी है उच्चारण थोड़ा सा करने में दिक्कत हो रहा है। सही सुमेलन यहाँ ऑल इंडिया किसान समाज, सहजानंद ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आत्मीय सजा सभा जो है राजा राम मोहन, फॉरवर्ड ब्लॉक, सुभाष चंद्र बोस और रामकृष्ण मिशन विवेकानंद।
तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अतरंगी सवाल आपको नहीं देखने को मिला, ईजी सवाल ही पूछा गया था। अब हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे भूगोल को देखेंगे। इतिहास हम लोगों का ख़त्म हो गया एक घंटा में, भूगोल को भी हम लोग ख़त्म करने का प्रयास करेंगे लिमिटेड टाइम में ही। चलिए हम लोगों का एक घंटा यहाँ पे टाइम बीत गया और एक घंटा में हम लोग जो हैं वो हिस्ट्री कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग यहाँ पे भूगोल की ओर बढ़ रहे हैं। भूगोल में लगभग जो है इंडियन ज्योग्राफी हम लोगों को पढ़ना है। वर्ल्ड ज्योग्राफी तो यहाँ पे आप सिलेबस में देख पा रहे होंगे, वर्ल्ड ज्योग्राफी हम लोगों को नहीं पढ़ना है। जनरल ज्योग्राफी है, फिजिकल ज्योग्राफी है, इकोनॉमिकल ज्योग्राफी है, सोशल डेमोग्राफिक है। तो जो भी जनरल ज्योग्राफी के अंतर्गत आ रहा है, जो इंडियन ज्योग्राफी के अंतर्गत आ रहा है, उसी को हम लोग पढ़ेंगे। वर्ल्ड ज्योग्राफी में हम लोग यहाँ फिलहाल जाने वाले नहीं है। तो चलिए एक एक करके यहाँ पे देखते हैं। ज़्यादा सवाल नहीं है, लगभग 132 प्रश्न है। वर्ल्ड ज्योग्राफी को मिला के लगभग 207 प्रश्न था। तो हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी जैसे कि बोले नहीं देखेंगे तो ये कम समय में ही आपका खत्म हो जाएगा। पहला है भारतीय मानक समय एवं ग्रीनविच माध्य समय से कितने, मतलब जो हम लोगों का टाइम एक तरह से कहिए वो है, वो कितना है ग्रीनविच से कितना घंटा का अंतर है, तो ये साढ़े पाँच घंटा का अंतर है, जो कि इलाहाबाद के नैनी से क्या होता है गुजरता है या प्रयागराज से देता है साढ़े बयासी डिग्री। आगे है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीप की संख्या जो है वो कितने हैं, तो यहाँ पे अंडमान निकोबार में इस ऑप्शन के अनुसार यहाँ पे दिया गया 220 यहाँ पे दिया गया। निम्नलिखित में भारत की किस भाग में सामान्यतः प्रवाल द्वीप यहाँ पे प्रवाल द्वीप एटॉल पाए जाते हैं, तो ये लक्षद्वीप के। ऐसे भी प्रवाल होता है समुद्र में पाया जाता है ना, तो एटॉल का एक्चुअली जो कहते हैं ना, सॉरी यहाँ पे जानवर का जो खुर रहता है उस टाइप से ये बनता है एटॉल। चलिए तो नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा महीना श्रीनगर में गर्म का होता है, तो यहाँ पे दिया गया अप्रैल, मई, जून और जुलाई। तो जुलाई के आसपास यहाँ पे गर्मी थोड़ा बहुत यहाँ पे पड़ता है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का रॉस द्वीप दिसंबर 2018 में किसके नाम पे रखा गया था, तो सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे रखा गया था, क्योंकि वो जो है वहाँ पे ही अपना एक तरह से कहिए अधिकार वहाँ पे अथी किए थे। तो नरेंद्र मोदी जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का रॉस द्वीप के नाम से वहाँ पे क्या किए थे, वो अथी किए थे। जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे दिया गया है तीन द्वीपों का नाम बदल के यहाँ पे रॉस द्वीप का नाम बदल के यहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पे रख दिए। उसके बाद यहाँ पे नील द्वीप का नाम शहीद द्वीप के तौर पे और हैवलॉक द्वीप का नाम बदल कर यहाँ पे स्वराज द्वीप के नाम से रखा गया। तो रॉस द्वीप जो है उसका नाम सुभाष चंद्र बोस, नील का नाम है शहीद और हैवलॉक का नाम है स्वराज। भारत का पूर्वी सीमावर्ती राष्ट्र कौन है, तो पूरब में जाइएगा तो आपको नेपाल, भूटान, मलेशिया नहीं मिलेगा, पूरब में म्यांमार है, यहाँ पे आपको म्यांमार मिलेगा। कर्क रेखा के बारे में यहाँ पे दिया गया है कि कर्क रेखा जो है कर्क रेखा जो है वो कहाँ से नहीं गुजरती है? तो ये मणिपुर से नहीं गुजरती है, बाकी जो है सभी जगह से ये क्या होती है, गुजरती है। तो इस तरह से यहाँ पे आपका कर्क रेखा यहाँ से गुजरती नहीं है। आगे दिया गया निम्नलिखित जोड़ों में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? भारत का कुल क्षेत्रफल तीन दशमलव कितना है, दो आठ मिलियन वर्ग किलोमीटर है, ये सही है। अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट, ये भी सही है। भारतीय दे जो है देशांतर ये थी जो है जिसको रेखांकीय लिखा है अड़सठ से लेकर संतानवे में, ये भी आपका सही है। भारत में राज्यों की संख्या छब्बीस है, ये तो चेंज होते रहता है, वर्तमान में ऐसे भी अट्ठाईस है। भारत का कौन सा स्थान है जहां बांग्ला बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर मिलते हैं? तो ये जो है आपका कन्याकुमारी हो जाएगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है? तो ये सातवां स्थान है। भारत का एक राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है तो झारखंड से होकर कर्क रेखा गुजरती है। भारत का तट रेखा का कुल लंबाई जो है यहाँ पे एक्चुअली इकसठ सौ बासठ सौ आसपास है, यहाँ साठ हजार दिया है, इसीलिए इसका आंसर को स्टार मार्क किया गया है लगभग। तो यहाँ पे है, है ना, और सभी कुल मार्ग को अगर जोड़ दिया जाए तो पचहत्तर सौ के आसपास यहाँ पे होता है, तो पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर यहाँ पे दिया गया है। निम्नलिखित में कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ सीमा नहीं बांटता है? तो बिहार जो है भूटान के साथ सीमा नहीं बांटता है। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं भारत का देशांतरीय विस्तार क्या है, तो अभी आपको बताया गया अड़सठ से लेकर संतानवे तक, अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पैंतीस पच्चीस मिनट तक। निम्नलिखित में कौन सा बंदरगाह कोरोमंडल तट पर है? तो कोरोमंडल तट जो है उसमें नागापट्टनम आपको देखने को मिलेगा। चलिए उसके बाद यहाँ पे जो है आपका ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो स्थलीय सीमा की लंबाई जो है वो लगभग एक हज़ार एक हज़ार सॉरी यहाँ पंद्रह सौ दो किलोमीटर के आसपास यहाँ पे होगा। देखिए पंद्रह सौ सॉरी पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, पंद्रह सौ दो सौ के यह होता है। पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश की कौन सी प्रशासनिक इकाई के पश्चिमी तट पर स्थित है? तो ये जो है माहे, ये पश्चिम तट पे आपको क्या होगा मिलेगा, बाकी सब है पूर्वी तट पे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ये जो है इधर मिलेगा। चलिए उसके बाद है सियाचिन ग्लेशियर्स स्थित है, तो कहाँ पे है? काराकोरम श्रेणी में सियाचिन ग्लेशियर्स उपस्थित है। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो लिपुलेख जो है वो अरुणाचल प्रदेश में, यही सही सुमेलित है। बाकी दिया है सीप कला हिमाचल प्रदेश में, नाथुला यहाँ पे आपका दिया गया है सही सुमेलित नहीं है, सॉरी थोड़ा टाइम ज़्यादा हो जा रहा है लगता है गड़बड़ हो गया, ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी सही सही सुमेलित है। तो ये शिल्प कला हिमाचल प्रदेश में है, नाथुला सिक्किम में है, जोजिला लद्दाख में है, बोमडिला अरुणाचल प्रदेश में, और यांग यांगपा करके दिया है अरुणाचल प्रदेश में। समूह सम, सॉरी जम्मू कश्मीर मार्ग किस दर्रे से होकर यहाँ पे जाता है? तो नाथुला दर्रा से तो यहाँ पे होके जाएगा नहीं, यहाँ पे देखिए जम्मू कश्मीर जो है बनिहाल दर्रा से होकर क्या होता है जाता है। नाथुला दर्रा जो है वो सिक्किम से है, जोजिला दर्रा जो है वो जास्कर श्रेणी में है और श्रीनगर को लेह से जोड़ता है, और शोतांग जो है वो कुल्लू घाटी से हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति को जोड़ता है। भारत के कुल भूमि क्षेत्रफल का लगभग कितने प्रतिशत क्षेत्र पठारी हिस्सा में आता है? तो सत्ताईस दशमलव सात होता है। ग्रेट हिमालय की ऊंचाई कितनी है? तो आठ हज़ार आठ सौ।
अड़तालीस हम लोग याद रखते हैं, पचास भी अभी बढ़ा हुआ देता है। नंदा देवी कहाँ पे है? तो उत्तराखंड में नंदा देवी है। हिमाचल की श्रेणी में कौन प्राचीनतम है? तो वृहद हिमालय जो है वो सबसे, एक तरह से कह सकते हैं वो सबसे क्या है, प्राचीनतम है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे प्रश्न अगर हम देखें तो यहाँ पे पूछा गया है हिमालय की रचना समानांतर वलय श्रेणी में से हुई है, जिसकी प्राचीनतम श्रेणी है। फिर से वही चीज को पूछा है, जो ग्रेट हिमालय है वो इसका सही आंसर होगा। अधोलिखित उच्चावच आकृतियों को ध्यान दीजिए, बोल रहा है कि उत्तर से यहाँ दक्षिण की तरफ आपको क्या करना है, सजाना है। तो सबसे पहले अगर आप उत्तर में देखिएगा तो धौला धौलाधर देखने को मिलेगा, फिर लद्दाख देखने को मिलेगा, उसके बाद जास्कर और सबसे अंतिम में आपको काराकोरम की श्रेणी देखने को मिलेगी। फिर यहाँ पे इसको भी यहाँ पे पूर्व से पश्चिम यहाँ पे आपको समझाने का प्रयास कर रहा है, तो महादेव है। उसके बाद आपका यहाँ पे सेकंड नंबर में जो होगा वो कौन होगा, छोटा नागपुर का, सॉरी यहाँ पे मैकाल का पर्वत, फिर यहाँ पे छोटा नागपुर का पठार और तीसरा जो है वो खासी की पहाड़ियाँ। सीक्वेंस में ही दिया गया है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे प्रश्न को देखते हैं। हिमालय की उत्पत्ति का संबंध है टर्शरी क्रम की चट्टानों से दिया गया है, वो याद कर लीजिएगा। अरावली पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी कौन सा है? तो गुरु शिखर अरावली पहाड़ियों का सर्वोच्च चोटी है। आ, पटकई की पहाड़ियों को अलग करता है कौन करता है? म्यांमार। जैसे पूर्वोत्तर भारत में है, पटकई भूमि नागालैंड में आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से म्यांमार को अलग करती है। नीलगिरी की पहाड़ी कहाँ है? तो नीलगिरी का है पश्चिमी तट में आपको देखने को मिलेगा नीलगिरी की पहाड़ियाँ। अब जो है यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 32 है, 32 को देख लेते हैं कि यहाँ पे कौन सा है। निम्नलिखित में कौन सी घाटी लघु हिमालय में स्थित है? तो ये कांगड़ा घाटी जो है वो लघु हिमालय में आपका स्थित है। कैलाश पर्वत निम्न में से किस क्षेत्र में अवस्थित है? तो तिब्बत के क्षेत्र में कैलाश पर्वत अवस्थित है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह इस पर्वत श्रृंखला में डूबे हुए हिस्से हैं, तो टीएन शान जो है वो डूबे हुए हिस्से हैं, टीएन शान करके यहाँ पे, sorry Arakan Yoma, sorry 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 Arakan Yoma जो है यहाँ पे डूबा हुआ हिस्सा है। भारत के किस राज्य में मैकाल श्रेणी स्थित है? तो ये जो है छत्तीसगढ़ में मैकाल श्रेणी यहाँ पे स्थित है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे सवाल जो है वो है आपका 36, निम्नलिखित में किस युग में बुंदेलखंड विस्तृत या बुंदेलखंड में फैला हुआ है? फैला हुआ है। निम्नलिखित किस युग में बुंदेलखंड विस्तृत है? तो मध्य प्रदेश और उत्तर उत्तर प्रदेश में आपका बुंदेलखंड देखने को मिलेगा। भारत का लगभग कितने प्रतिशत क्षेत्र मैदानों के अंतर्गत आता है? तो आपका 43 प्रतिशत मैदान में और शेष यहाँ पे आपका 27 प्रतिशत जो है पठारी क्षेत्र के अंतर्गत आता है, उन्नीस उनतीस प्रतिशत है पर्वतीय क्षेत्र में आता है। अपवातंत्र नदी से यहाँ पे पूछ रहा है किसी शुष्क प्रदेश में वृहद सारे जलोढ़ शंकुओं के सम्मिलित होने से बना निक्षेपण का लक्षण कहलाता है क्या? तो आपका ये हो जाएगा बोलशोन होता है। उसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित में कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? तो महानदी जो है वो एस्चुरी नहीं बनाती है क्योंकि ये पूर्वोत्तर है, डेल्टा वगैरह बनाती है। चलिए जो पश्चिम की ओर बहती है वो एस्चुरी बनाएगी। निम्नलिखित में भारत में कौन सा नदी पश्चिम की तरफ बहता है? तो नर्मदा जो है वो पश्चिम की तरफ बहता है। निम्नलिखित में कौन सा विशेष लक्षण लक्षण नर्मदा के लिए उपयुक्त है? तो ये संरचनात्मक मूल यहाँ पे दिया गया है, यानी कि पत्थर काट को ये जो है नर्मदा नदी यहाँ पे बहती है।
मौसमी नदियां मुख्यतः पाई जाती है तो पंजाब हरियाणा में, क्योंकि सूख जाता है, क्योंकि इसका जो है हिम नद जो है वो मुख्य स्रोत नहीं है। नर्मदा नदी का उद्गम क्या है? तो अमरकंटक नर्मदा नदी का उद्गम है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि कौन सा यहाँ पे प्रश्न है, जल्दी जल्दी इसको आप बता देते हैं। देखिए इस लास्ट टाइम में बहुत ज़्यादा तो दिक्कत होता है दूसरों को समझाना, लेकिन फिर भी उम्मीद करते हैं अगर कोई एक जन भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरा जो बनाना वीडियो का है वो सफल हो जाएगा। नदी राज्य इंद्रावती जो है यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा जोड़ा यहाँ पे सही है, तो यहाँ पे केवल लूनी जो है राजस्थान में है वो सही है, बाकी सब यहाँ पे गलत है। तो यहाँ पे दिया गया है लूनी राजस्थान की अरावली पर्वत श्रृंखला से निकलती है, जबकि इंद्रावती छत्तीसगढ़ की प्रमुख नदी है। भीमा नदी कृष्णा की प्रमुख सहायक नदी है जो कि महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में बहती है, और घाट प्रभा नदी महाराष्ट्र और कर्नाटक में बहती है। उसके बाद फिर से यहाँ पे मिलाने के लिए दिया गया है, चलिए यहाँ पे मिला लेते हैं। कृष्णा की सहायक नदी भीमा, ब्रह्मपुत्र का तिस्ता, गोदावरी का इंद्रावती और यमुना का चंबल। ब्रह्मपुत्र नदी का प्रवेश समय यू टर्न यहाँ पे लेती है, तो नामचा बरवा में यू टर्न भारत में प्रवेश के समय ये लेती है। फोर्टी सिक्स है। और देखते हैं प्रश्न यहाँ पे कि ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो ये जो है चेमा युंगडुंग के नाम से जानी जाती है। कौन सी नदी बंगाल का दुख यानी बंगाल का सुख है? तो दामोदर, जिसमें डीवीसी बनाया गया है। निम्नलिखित में कौन सी नदी अवध के मैदान में आपको देखने को मिलेगा? तो घाघरा नदी जो है अवध के मैदान यूपी में देखने को मिलेगा। उसके बाद है निम्नलिखित में स्वच्छ पानी की झील जो है, कौन सी स्वच्छ पानी के मतलब मीठे पानी का झील है? कलेरू झील जो है आंध्र प्रदेश में है, कृष्णा गोदावरी डेल्टा के मध्य ये ताजे पानी की झील है। मासिन राम जो कि सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है वो कहाँ पे आपको मिलेगा? तो मेघालय में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट सवाल चलते हैं आप 42 की ओर। 42 में यहाँ पे आपको जलवायु के प्रमुख घटक जो झारखंड राज्य के वन क्षेत्र के जलवायु को प्रभावित कर रहे हैं वो है ना क्या होगा? जंगल के आग। फिर यहाँ पे दिया गया मतलब जंगल का में आग लग जाना, ये बहुत ज्यादा जलवायु को प्रभावित कर रहा है। भारत में निम्न में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून की वर्षा होती है? तो ये कोरल कोरोमंडल, इधर से यहाँ पे होते हुए कोरोमंडल तट में यहाँ पे होता है। उसके बाद यहाँ पे हम वन क्षेत्र में देखते हैं, ये तो बदल गया होगा लेकिन स्टैटिक क्वेश्चन को देखते हैं। दंडकारण्य भारत के किस क्षेत्र में है? तो ये जो है आपका छत्तीसगढ़ के एरिया में आपको देखने को मिलेगा, पूर्वी भाग में। यहाँ भारत वानिकी अनुसंधान संस्थान जो है वो कहाँ पे आपको देखने को मिलेगा? देहरादून में आपको ये देखने को मिलेगा। तो इस तरह से ये इसका आंसर जो हो जाएगा देहरादून होगा। भारत में उचित पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए कितना प्रतिशत वन होना चाहिए? तो तैंतीस परसेंट होना चाहिए। निम्नलिखित भारत के राज्यों में कौन सा राज्य, अब ये सब जो जो है वो चेंज हो गया होगा इसलिए इस सबको हम लोग नहीं पढ़ते हैं। वन स्थिति रिपोर्ट ये सब जो है अभी आपको नया रिपोर्ट रिसेंट वाला डाटा पढ़ना है इसलिए इसको इग्नोर करते हैं। ज्वारीय वन, हाँ ज्वारीय वन यहाँ पे गंगा के डेल्टा में ज्वारीय वन यहाँ पे मैंग्रोव वन पाए जाते हैं, ये आप याद कर सकते हैं। अरावली अपलाई डिवोलियर फॉरेस्ट कहाँ पाया जाता है? सुंदर, यहाँ पे इस तरह से। प्राकृतिक आपदा है, डिजास्टर मैनेजमेंट से भी यहाँ पे डिजास्टर से सवाल पूछा गया, तो चलिए इसको भी पढ़ लेते हैं। अगर किसी क्षेत्र का लैंड सेट आंकड़ा आज मिलता है तो उसके पश्चिम स्थित क्षेत्र का आंकड़ा कब यहाँ पे मिलेगा? उसी समय जब स्थानीय समय के अनुसार कुछ दिनों के बाद। कहने का मतलब पता नहीं ज़्यादा यहाँ पे लैंड सेट जो है वो हमको ज़्यादा आइडिया नहीं है, नहीं बता पाएंगे।
National centre for disaster management कहाँ स्थित है? तो ये जो है एनसीडीएम जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। निम्नलिखित में कौन सा आपदा के बाद का उपाय है? तो देखिए घर अगर धंस गया फिर से पुनर्निर्माण कर रहे हैं तो वो आपदा के बाद वाला है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2006 में, जब आपदा प्रबंधन अधिनियम आया था उसी समय। चट्टान और सेल से पूछा जा रहा है कि मृदा अपक्षय की समस्या से संबंधित है, तो कौन यहाँ से संबंधित है? तो वनोन्मूलन, अतिशय वर्षा, अतिशय कृषि से, अतिचारण से। तो ज़्यादा पानी आएगा तो भी, और ज़्यादा अगर भूमि को चरा दीजिएगा तो पेड़ पौधा खत्म हो जाएगा, तो भी यहाँ पे मृदा अपरदन हो सकता है। आगे दिया गया है लेकुस्टीन डिपॉजिट कश्मीर का, जिसे करेवा कहा जाता है, वो मशहूर है। तो करेवा जो है खेसी, केसर की खेती के लिए मशहूर है। विंध्य क्षेत्र में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो लाल मिट्टी वहां पे पाया जाता है। नवीन मृदा अवसाद के जमा होने को कहते हैं, तो ये जो है आपका खादर और बांगर। बांगर जो है पुराना हो गया, नया जो है खादर हो गया। ऐसे भी खाद नया होता है। भारत में कौन सा मृदा प्रारूप लोहे का अतिरिक्त होने के कारण बंजर होता है? तो लेटेराइट। ऐसे भी कहते हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे धूप वगैरह पड़ता है तो इसमें जो जीवाश्म है वो तो समाप्त हो ही जाता है, उपजाऊपन भी इतना पानी आता है कि ऊपरी हिस्सा जो है इसका जो उत्पादक वाला हिस्सा है वो बंद हो जाता है, मतलब बह जाता है। निम्नलिखित में कौन सा मृदा प्रारूप लोहे के अतिरिक्त होने के कारण अनुर्वर होता है? तो यह लेटेराइट फिर से वही है, मतलब ज़्यादा यहाँ पे लोहा का मतलब बॉक्साइड वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। पॉटजोल क्या है? तो पॉटजोल यहाँ पे कोनधारी वन में पाई जाने वाली एक क्या है, मिट्टी का प्रकार है। भारतीय मैदानों की पुरानी जलोढ़ मिट्टी जानी जाती है, तो ये भांगर बांगर में जानी जाती है। उसके बाद है पुरानी वाला बांगर है, वही है उसे। लेटेराइट मृदा उच्च ताप व भारी वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होती है, बिल्कुल सही है। लेटेराइट मृदा ह्यूमस समृद्ध होती है, नहीं होता है ह्यूमस मर जाता है। तो यहाँ पे जो है प्रथम सही है और द्वितीय गलत है, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पे होना चाहिए आंसर। सी दिया है तो देख लेते हैं पूछा क्या है। सी केवल, हाँ तो वही तो आपको पहला सत्य बताया, सी में था। चलिए ठीक, अब नेक्स्ट सवाल में हम लोग यहाँ पे चलते हैं। सिंचाई और नदी घाटी परियोजना कौन सी तट कृष्णा नदी डेल्टा से लेकर गंगा नदी डेल्टा तक विस्तृत है? तो काकी नाड़ा। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है गांधी सागर डैम का निर्माण किस नदी पे हुआ है? तो गांधी सागर जो है वो महानदी पे हुआ है। निम्नलिखित बांधों में एक सिंचाई के लिए नहीं है, तो कौन है? शिव समुद्रम जो है सिंचाई के लिए नहीं है, इसका उद्देश्य जो है विद्युत उत्पादन के लिए किया जाता है। तुंगभद्रा बहुउद्देशीय परियोजना निम्नलिखित राज्यों में किस संयुक्त है? तो ये जो होगा आपका तमिलनाडु और कर्नाटक, हमको लगता है वही होना चाहिए, डी ऑप्शन है, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश है, सॉरी। तुंगभद्रा जो है वो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश का ये संयुक्त परियोजना है। दामोदर घाटी निगम की स्थापना ये जो है अड़तालीस में आपका किया गया था झारखंड से, तो आपको ऑलरेडी पता होगा। चंबल घाटी के खो खड्डों के निर्माण का कारण निम्नलिखित में किस प्रारूप का अपरदन है? तो अवनालिका के कारण हो रहा है।
अलियार, ईसापुर और कांगसाबती किस प्रकार आ, समान है, ऐसा कर रहा है, तो ये जल भंडार से संबंधित है। ये बोल रहे हैं कि जिसमें जल भंडार है अलिया अलियार जलाशय तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले में पोलाची शहर के पास अलियार गांव में स्थित एक जलाशय है। फिर है ईसापुर बांध महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में पेनगंगा नदी पर एक मिट्टी भरा बांध है। ईसापुर महाराष्ट्र से संबंधित है, अलियार तमिलनाडु से। कांगसबाती जलाशय जो है वो मिदनापुर, बांकासुर, हुगली जिले, यानी कि ये जो है पश्चिम बंगाल से संबंधित होगा। चलिए ठीक है, इस तरह से ये हम लोग देख लिए। अब खनिज है, खनिज में भी हमको लगता है आउट ऑफ डेट कुछ पूछ सकता है, धातु खनिज नहीं है तो जिप्सम, तो ये धातु खनिज नहीं आता है, तो जिप्सम से पेरिस ऑफ प्लास्टर वगैरह यहाँ पे ये सब निर्माण होता है। चलिए, भारत में मिश्र धातु स्टील का सबसे बड़ा उत्पादक निम्नलिखित में कौन? देखिए सबसे बड़ा और छोटा ये सब आपका कम बेसी ये डाटा बदलते रह सकता है, वैसे आंसर यहाँ पे दुर्गापुर फिलहाल दे रहा है। लौह धातु का एक अयस्क कौन है? आपका हेमेटाइट इसका अयस्क है। निम्नलिखित में किस परमाणु संयंत्र की स्थापित क्षमता सर्वाधिक है? तो तारापुर, ये भी हो सकता है कम बेसी हो जाएगा, लेकिन 2021 का है तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास को सर्वाधिक क्षमता है? तो यहाँ पे देखिए सौर ऊर्जा जो है कर्क रेखा में जो रहता है उस पर सर्वाधिक क्षमता है, इसीलिए। और दूसरा चीज़ है जिसमें पानी बरसात कम होता है तो राजस्थान जैसा एरिया दिया है तो ये हो सकता है। कहाँ से परमाणु ऊर्जा संयंत्र नहीं है? तो आपका देखना है नवेली जो है उसमें परमाणु ऊर्जा संयंत्र नहीं है। भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मानकीकरण बिजली संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पे देता है हिमाचल प्रदेश। उसके बाद दिया गया है कौन सा जोड़ा यहाँ पे सही नहीं है, तो यहाँ पे बी जो है कक्ष जो है वन से संबंधित नहीं है, कक्षकरण ये तो गुजरात से संबंधित है। तो बाकी कोलान खनिज के लिए फेमस है, झारखंड से संबंधित है, जान रहे होंगे। मालाबार जल संसाधन है और मध्य गंगा है मृदा संसाधन से संबंधित यहाँ पे आपका होने वाला है। लौह अयस्क का खनन कहाँ पे है ये पूछ रहा है, तो ये जो है आपका सिमो में है और ये झारखंड से संबंधित है, इसलिए कोई दिक्कत भी यहाँ पे नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्नों को यहाँ पे हम लोग देखते हैं जो कि संबंधित है आपका यहाँ क्वेश्चन नंबर 19 से। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारत के किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा थोरियम का भंडार है? तो आंसर यहाँ पे दिया गया है केरल। तो इस तरह से इसका आंसर जो हो जाएगा आपका केरल हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे सवाल देखते हैं जिसमें सूची एक में दिया गया है खनिज और दूसरा सूची में यहाँ पे दिया गया है आपका वो खनिज कहाँ मिलता है उसके बारे में आपको यहाँ पे दिया गया है। तो चलिए इसका सही अनुक्रम, इसका आंसर सही यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। कोयला जो है वो गिरिडीह में पाया जाता है, एक्चुअली इसके अलावा भी पाया जाता होगा लेकिन ठीक है। तांबा जो है वो अलवर में है, मैग्नीज जो है वो धारवाड़ में है और लिग्नाइट जो है भूरी कोयला वो जयम कोंडम करके जो जगह दिया गया वहाँ पे आपका मिलेगा। फिर दिया है गलत यहाँ पे कौन मिलाया गया वो चीज़ है, तो सीधे हम लोग सही वाला पढ़ लेते हैं। कैगा जो है वो कहाँ से, क से कैगा, कैसे कर्नाटक। फिर काकरापार में ये नियम नहीं चलेगा, काकरापार गुजरात में। कल्पकम यहाँ पे भी नहीं चलेगा, तमिलनाडु में। नरोरा यूपी में है, तारापुर महाराष्ट्र में है, रावत भट्टा राजस्थान में, कुंडलकुलम जो है वो तमिलनाडु में है। तो इस तरह से यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया सेवेंथ JPSC में वो गलत था, इसलिए हम डायरेक्ट आपको यहाँ से आंसर से यहाँ पे बताया है। फिर डीजल रेल इंजन बनाए जाते हैं, तो ये मडुआ डीह करके एक जगह है वहाँ पे दिया गया है। देखते हैं अगर ये है कहाँ वो पता है। हाँ, ये वाराणसी में दिया जा रहा है, ये मडुआ डीह जो है वो वाराणसी में है। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स भारतीय रेलवे के स्थामित्व स्थामित्व वाली एक इकाई है जो डीजल इंजन और इसके स्पेयर पार्ट्स का निर्माण करती है करके यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे 94 में हम लोग क्वेश्चन देखते हैं जिसमें कहा गया है भारत में प्रथम सूती वस्त्र कारखाने की स्थापना मुंबई में खाली स्थान में किया गया था, तो कौन सा डेट देखने को मिलेगा, अठारह सौ चौवन में। भारत में प्रथम सूती वस्त्र का कारखाना कहां पे स्थापित हुआ है, तो ये बंबई में आपका स्थापना हुआ है। निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा सही है, तो ये दिया है आपका दिया गया है सही वाला जोड़ा है, तो उत्तर बिहार में चीनी उद्योग जो है वो आपका सही आ, सही जोड़ा है, बाकी अन्य जो है वो सुमेलित नहीं है करके यहाँ पे दिया गया है। भारत में प्रथम उर्वरक संयंत्र सिंदरी कौन नहीं जानता है, अभी हॉल का यहाँ पे उद्घाटन भी किए हैं प्रधानमंत्री जी, तो इस तरह से हो सकता है यहाँ से सवाल आपको मिल जाए। बोकारो इस्पात संयंत्र का निर्माण किसके सहयोग से हुआ है, तो रूस के सहयोग से हुआ है। अब हम लोग देखते हैं परिवहन से संबंधित, भारत के किस राज्य में सड़कों का घनत्व तो सर्वाधिक है। फिलहाल के लिए तो अभी केरल यहाँ पे 2021 में मिल रहा है, उम्मीद करते हैं ये चेंज नहीं हुआ होगा। भारतीय रेलवे द्वारा बनाया जा रहा ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर जोड़ा जाएगा, तो लुधियाना को और डनकुनिया को यहाँ पे जुड़े का जुड़ने का यहाँ पे पास हो रहा है। डनकुनिया जो है पश्चिम बंगाल होगा, दनकुनिया या डनकुनिया, और लुधियाना जो है वो पंजाब में है। भारत का बृहदतम प्राकृतिक बंदरगाह जो है वो कौन सा है, मुंबई है, मतलब सबसे बड़ा है और प्रकृति के द्वारा बना गया ये बंदरगाह। भारत में वायु परिवहन कब प्रारंभ हुआ, तो भारत में वायु परिवहन जो है 1911 में ये प्रारंभ हुआ था और ये जो आया था 2000 यहाँ पे वायु परिवहन 2011, ये आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा। कृषि पशुपालन जो आउट ऑफ डेट होगा उसको हम लोग मतलब एक तरह से कहिए अभी जो करंट क्वेश्चन अगर मिलेगा तो उसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे, स्टैटिक वाला ही पढ़ेंगे। प्रथम शाकनाशी विश्व में उत्पादन, शाकनाशी का विश्व में उत्पादन मतलब घास उसको मारने के लिए कौन सा है, तो ये है टू फोर डी है। तो उम्मीद करते हैं कि ये स्टैटिक है, ये आने का चांस है, 2021 में आया था। माइक्रोनी गेहूं का वानस्पतिक नाम क्या है, इंपॉर्टेंट है, देखिए एग्रीकल्चर में समझ में नहीं आता है क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, तो जो यहां से एग्रीकल्चर वाला मिल रहा है उसको जरूर याद कर लीजिए। आपका ट्रिटिकम ड्यूरम करके यहाँ पे दिया गया है माइक्रोनी गेहूं का वानस्पतिक नाम। उसके बाद है मक्का, आलू और गन्ना मूंग फसल चक्र का उदाहरण है, तो ये दो वर्षीय आपका जो है फसल चक्र का उदाहरण है। निम्नलिखित में कौन सा फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है, तो ये जो है आपका मटर दिया गया है। एक्चुअली दलहन फौदा यहाँ पे होना चाहिए, तो दलहन यहाँ पे दिया नहीं है तो वो हो जाएगा।
आगे यहाँ पे देखने को मिलता है कि यूरिया खाद के पौधे को कौन सा तत्व मिलता है, तो 46% यहाँ पे आसपास नाइट्रोजन रहता है, तो वही नाइट्रोजन देगा। पीली क्रांति संबंधित है तो पीली है तिलहन से, जैसे सरसों का अगर देखिएगा तो पीला उसका बात ही रहता है, इसीलिए तिलहन दिया है। इनमें भारत के किस राज्य में दियोनी नस्ल के मवेशी पाए जाते हैं, तो ये महाराष्ट्र में ये पाए जाते हैं। देखिए ये सब इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चर में कभी-कभी समझ में नहीं आता है क्या पढ़े, तो ये सब कम से कम याद कर जाइए। भारत में सर्वाधिक दूध देने वाली बकरी का नस्ल कौन सा है, तो इनका नस्ल है जमुना पारी। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि क्या प्रश्न यहाँ पे है। अब लगभग भूगोल भी खत्म होने को है, 132 प्रश्न है। निम्नलिखित में किस क्षेत्र में जल का उपयोग भारत में सर्वाधिक होता है, तो कृषि क्षेत्र में। ऐसे भी देखते हैं सिंचाई करने के लिए पानी छोड़ दिया जाता है चालू करके। इनमें कौन सा खरीफ फसल नहीं है, तो फसल यहाँ पे खरीफ फसल नहीं है। ये सरसों जो है ठंडे के दिन में लगाया जाता है, बरसात के दिन में नहीं लगाया जाता है। और मकई तो यहाँ पे खरीफ में भी लगाया जाता है और रबी में भी लगाया जाता है, इसलिए वो तो साल भर वाला फसल हो जाता है। चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु परिस्थिति क्या है कि 100 सेंटीमीटर से ऊपर वर्षा भी और टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर भी हाई होना चाहिए, पानी भी ज़्यादा आना चाहिए। कृषि भूमि किसके पौधे उगाने से भूमि का अपरदन अधिकतम तीव्र होता है, तो यहाँ सोधर्म करके कुछ दिया गया है, तो यहाँ पे बोलता है अधिकतम तीव्रता से यहाँ पे इसका अपर, भू, सोधर्म के पौधे उगाने से भूमि का अपरदन अधिकतम तीव्रता से होता है, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्य फसल है, तो दूसरा में कौन होगा, गेहूं होगा। तो इस तरह से यहाँ पे आपका ये जो आंसर बी हो जाएगा गेहूं। कोन, कोनुको में स्थानांतरित कृषि का नाम है, तो कोनुको जो है वेनेजुएला में बोला जाता है, जो कि जंगल को साफ करते हैं, खेती करते हैं, फिर अनुपजाऊ हो जाता है तो दूसरे में ट्रांसफर हो जाते हैं, तो ये वेनेजुएला में होता है। महाराष्ट्र के काली मिट्टी के क्षेत्र में कपास के को गन्ने की फसल से प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है, इसका कारण क्या है, तो सिंचाई की सुविधा के प्रसार के कारण यह क्षेत्र गन्ने की कृषि के अनुकूल बनाया बन गया है, अनुकूल तथा गन्ने की फसल अधिक लाभप्रद है, ऐसा यहाँ पे देता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं भारत का कौन सा राज्य चीनी का कटोरा कहा जाता है, तो यूपी है, गन्ना के उत्पादन के संबंध में। श्वेत क्रांति किससे जुड़े से कौन विख्यात है, डॉक्टर वर्गीस कुरियन, जिसके बारे में अगर कहानी पढ़ेंगे तो आपको बताया गया है ये दूध इनको पसंद नहीं था, जबकि श्वेत क्रांति से जुड़े हुए थे। 120 चांदी फाइबर क्रांति जो है वो कपास जो है व्हाइट रंग के कारण इसको कहा जाता है। ऐसे यहाँ पे दिया है पीली क्रांति तिलहन है, श्वेत क्रांति दूध है, रजत क्रांति अंडा या पोल्ट्री है, हरित क्रांति अनाज से संबंधित है, गोल क्रांति आलू से है, गुलाबी क्रांति प्याज उत्पादन और झींगा उत्पादन से है। और भी बहुत सारा क्रांति आपको मिलेगा। झारखंड में कौन सा पशुधन का सबसे बड़ा भाग है, तो सबसे ज़्यादा यहाँ पे बकरी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे मानव प्रजातियाँ हैं, ह्यूमन ज्योग्राफी भी हम लोगों को थोड़ा बहुत यहाँ पे पढ़ना है। अगर यहाँ पे देखिए आप सोशल डेमोग्राफिक है तो हम जोड़ सकते हैं, है ना, थोड़ा बहुत डेमोग्राफिक से है, इकोनॉमिक है, फिजिकल है, चलिए ठीक है देख लेते हैं। तो साहिबगंज स्थित मल्टी मॉडल कार्गो टर्मिनल किस राष्ट्रीय जलमार्ग में अवस्थित है, तो रा, राष्ट्रीय जलमार्ग एक से ये संबंधित है। फिर यहाँ पे झारखंड किस राज्य में सबसे अधिक अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या है, सॉरी झारखंड नहीं, इनमें से कोई नहीं, तो मध्य प्रदेश में।
चलिए अब हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में आंज जनजाति के लोग किस में रहते हैं? तो अंडमान निकोबार में आंज जनजाति के लोग आपको देखने को मिलेंगे। खानाबदोश जनजाति के लोग सर्वाधिक किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो जो शुष्क एरिया है, खेती बाड़ी नहीं होगा तो इधर उधर जाके अपना जीवन बसर करेगा। शैम्पेन जनजाति किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो निकोबार में शैम्पेन जनजाति पाई जाती है। माओरी जनजाति पाई जाती है तो माओरी जहाँ तक हमको लगता है न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, न्यूजीलैंड में ही पाया जाता है। तो आंसर जो हो जाएगा आपका न्यूजीलैंड हो जाएगा। उसके बाद है भारत में दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन है? तो ये जो दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है वो आपका गोंड आपका दूसरी सबसे बड़ी जनजाति के तौर पे जाना जाता है। और भील जो है वो सबसे बड़ी जनजाति है, ये पिछला JPSC में पूछा गया था। टोडा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? तो टोडा जो है वो तमिलनाडु में निवास करती है। फिर नेक्स्ट है भारत में सर्वाधिक जनजाति जो है, अभी यहाँ पे भील बताया गया, मतलब दोनों एक ही एग्जाम पूछा गया था JPSC में, सर्वाधिक भी और सेकंड अथी में। विविध में अगर हम देखें तो पूछा गया दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? तो कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर के नाम से यहाँ पे हम लोग जानते हैं। फिर एक आध सवाल और दिख रहा है 132, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो झांसी में है। तो इस तरह से हम लोग जो है इंडियन ज्योग्राफी खत्म कर लिए और यहाँ पे ज्योग्राफी ऑफ इंडिया ही पढ़ना है, वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ना नहीं है, तो वर्ल्ड ज्योग्राफी का क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे नहीं देखेंगे। देखिए ज्योग्राफी में हम लोगों को अगर आप देखिएगा तो जनगणना से संबंधित प्रावधान भी यहाँ पे पढ़ने हैं। देखिए लास्ट यहाँ पे सोशल एंड डेमोग्राफिक ज्योग्राफी, तो यहाँ से भी कुछ सवाल देखने को मिलता है और ज़्यादा सवाल नहीं है, इसलिए यहाँ, यहाँ हम बता देते हैं कि कौन कौन सा यहाँ सवाल इस टॉपिक से आया हुआ है। हो सकता है एक आध सवाल आपको याद हो जाए। तो 2011 के जनगणना में जाति को जाति को सम्मिलित करने की सहमति देने वाले मंत्रियों के समूह का प्रमुख कौन था? तो ये प्रणब मुखर्जी थे। उम्मीद करते हैं ये नहीं पूछा जाएगा, बहुत पुराना क्वेश्चन है। भारत में निम्न राज्यों में उच्च से निम्न घनत्व का 2011 की जनगणना के अनुसार सही क्रम बताइए। 2011 के बाद 21 में तो आया नहीं, इसलिए हो सकता है यहाँ सवाल पूछे। तो सबसे ज्यादा जनगणना घनत्व यहाँ पे आपको देखने को मिले बिहार में ग्यारह सौ छः है, पंजाब में पाँच सौ इक्यावन है, झारखंड में चार सौ चौदह है, उत्तराखंड में एक सौ नवासी है। तो इस तरह से ऑप्शन में आपका जो सी ऑप्शन था वो सही था, बिहार, पंजाब, झारखंड और उत्तराखंड। उसके बाद है 2011 के अनुसार निम्न में से किस भारतीय राज्य में नगरों की संख्या सर्वाधिक है? तो यहाँ पे यूपी में सबसे ज्यादा आपको नगर जो है वो देखने को मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे है, भारत की जन भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार किस भारतीय राज्य में ऋणात्मक जनसंख्या, मतलब जनसंख्या वहां घट गया, वो कौन सा राज्य है? तो नागालैंड। भारत में शहरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा सही है? शहरी जनसंख्या का लगभग 17% जो है स्लम है, लगभग सही है, रोजगार की पुष्टि शहरों से हुई है। उसके बाद भारत में कुल जनसंख्या का घनत्व जो है वो इकतीस दशमलव एक चार के आसपास है। शहरों के विकास का सबसे महत्वपूर्ण कारण प्रवास है, प्रवास नहीं होता है, वहां से लोग आते हैं, वहां जाते हैं और रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए आ, आ, ये जो है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस जिले में सबसे अधिक साक्षरता दर है? तो साक्षरता दर जो है वो जिला पूछा गया है यहाँ पे। जिला जो है वो सरचिप जिला है और सरचिप जिला के बारे में ये अगर हम जाने तो आपको जानने को मिलेगा ये मिजोरम है। तो इस तरह से यहाँ लगभग अंठानवे दशमलव सात छः प्रतिशत जो है वो साक्षरता दर आपको देखने को मिलेगा। और इसके बाद दूसरा सर्वाधिक साक्षर जिला मिजोरम का ही बोलता है अजवल है, और अजवल जो है वो अंठानवे दशमलव पाँच जीरो परसेंट यहाँ पे साक्षरता दर है। तो मिजोरम में सरचिप और अजवल ये याद रखिएगा, साक्षरता दर इसमें काफी ज्यादा देखने को मिलेगा। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट अगर यहाँ पे सेक्शन देखा जाए, इंपॉर्टेंट तो सभी है, लेकिन फिर भी अगर हम लोग देखें तो इंडियन पॉलिटी होने वाला है। देखिए इंडियन पॉलिटी के अंतर्गत अगर देखिएगा तो बहुत सारे टॉपिक आप लोगों को पढ़ने हैं और यहाँ पे जो भारतीय संविधान है उससे मात्र चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से चार क्वेश्चन और पंचायती राज से दो क्वेश्चन। तो अगर आप पंचायती राज पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं। अगर टाइम नहीं है तो कृपया करके कम से कम एक नज़र जो भी आपके पास नोट्स है पंचायती राज और म्युनिसिपैलिटी देख लीजिए, क्योंकि ये बहुत छोटा टॉपिक है और इससे दो क्वेश्चन आएगा। अभी बहुत लंबा चौड़ा टॉपिक पढ़ेंगे तब जाके चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा और इससे तो अभी फिलहाल जितना क्वेश्चन आएगा उसी को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए जो भी प्रीवियस ईयर के ये क्वेश्चन है यहाँ पे पॉलिटी में आए हुए हैं JPSC में, उसको हम लोग यहाँ पे बताते हैं। देखिए लिमिटेड टाइम में हम लोग कर रहे हैं, डेढ़ घंटा में आपका हिस्ट्री ज्योग्राफी कंप्लीट कर दिया गया है। उम्मीद करते हैं आने वाले 40-45 मिनट में हम लोग ये पॉलिटी भी खत्म कर लेंगे और इस तरह से कम से कम जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो आपको पता चल जाएगा और इसमें जो भी हमको लग रहा है बताने लायक वो तो हम आपको बता ही रहे हैं। इतना कम समय में सब चीज को बताना थोड़ा सा मुश्किल तो होता ही होता है। चलिए तो यहाँ पे दिया गया है 1955 का नागरिकता कानून को किस वर्ष बदला गया था। तो देखिए समय समय पे नागरिकता कानून को यहाँ पे बदला गया था और इसमें आपको दिया गया है प्रथम जो है 1896 में यहाँ पे बदला गया, सॉरी 1986 में बदला गया, उसके बाद कई बार बदला गया बानवे 2003, अभी रिसेंट में जो चेंज किया गया है वो 2019। आप C R C, C A, N R C के तौर पे आप जान रहे हो तो वही है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के तौर पे हम लोग जो बन रहे हैं उसी को ही, जो कि लेके विवाद है कि हम लोग जो है यहाँ पे कई ऐसे पड़ोसी देश हैं उसके जो विस्थापित हिंदू हैं उसको हम लोग हिंदू जैन ये सब जो है उसको नागरिकता का दर्जा देने का बात कर रहे थे। तो वो जो हो गया यहाँ पे जो ऑप्शन था वो पहली बार जो यहाँ पे किस वर्ष बदला गया था पहली बार, तो 1986 में दिया गया। रिसेंटली अभी पूछा जाएगा तो 2019 से आप याद रखिएगा। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो 9 दिसंबर को हुआ था और इस तरह से सच्चिदानंद सिन्हा जो थे इसके अस्थायी अध्यक्ष यहाँ पे चुने गए थे। दोबारा ग्यारह दिसंबर को होता है, राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष चुना जाता है। तेरह दिसंबर को यहाँ पे जवाहरलाल नेहरू जो है उद्देश्य प्रस्ताव को यहाँ पे रखते हैं। फिर है संविधान का निर्माण के क्रम में संविधान सभा में कितनी समितियां थी, तो यहाँ पे देखिए आठ समिति था और तेरह छोटी समितियां था और आठ यहाँ कहीं ऑप्शन दिया नहीं है तो रिजेक्टेड हो गया होगा क्वेश्चन, तो आठ याद रखिएगा। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया था क्योंकि रावी नदी के तट पे उन्नीस सौ उनतीस में पहली बार जवाहरलाल नेहरू जो है वो स्वतंत्रता का एक तरह से पूर्ण स्वराज का घोषणा किए थे, जो कि अभी इतिहास में हम लोग किए थे, याद किए थे। अब उन्नीस सौ उनतीस में यहाँ पे जो ये पूर्ण स्वतंत्रता का घोषणा किया गया था कि अब हम लोग लेंगे, तो 30 में एक साल हो गया और 30 में पहली बार स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। इसलिए पिछले JPSC में सातवां से दसवां वाला में ये भी पूछा गया था कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हम लोग 26 जनवरी को किस रूप में मनाते थे, तो उसको हम लोग जो मनाते थे वो स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते थे। और इसीलिए कहा गया 1930 में एक साल पूरा होने के उपलक्ष्य में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। और इसीलिए जब देश हम लोग का आजाद होता है तो वो तो 15 अगस्त, तो अब स्वतंत्रता दिवस तो 15 अगस्त अब हो गया, तो 26 जनवरी के लिए कुछ दिन बचा के रखे। तो संविधान जो है वो नवंबर में एक तरह से कहिए बन के तैयार हो गया था उन्नीस सौ उनचास में, तो बोला गया एक महीना दो महीना ठहर जाओ, 26 जनवरी को हम लोग संविधान को लागू कर देंगे। और इस तरह से यहाँ हम लोगों का संविधान जो होता है वो लागू होता है 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को। क्यों? क्योंकि उससे पहले जो है स्वतंत्रता दिवस हर 26 जनवरी को मनाया जाता था और ऐसा प्रश्न यहाँ पे आ भी चुका है। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट जो है उन्नीस सौ उन्नीस में आता है और कई सारे प्रावधान जो है यहाँ पे किए जाते हैं। टाइम रहता तो बहुत सारा चीज हम यहाँ डिस्कस कर पाते, लेकिन अभी नहीं किए करेंगे। निम्नलिखित में किसे विनिर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है? तो केंद्र और राज्य के बीच शक्ति का वितरण है, संघ सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची, इस तरह से शक्तियों का वितरण है, तो हम लोग कह सकते हैं ये परिसंघीय है, इस तरह से कहा जा सकता है। भारतीय संविधान की आधारभूत संरचना के सिद्धांत का तात्पर्य है कि बेसिक स्ट्रक्चर हम किसको कहते हैं, तो संविधान के कुछ लक्षण ऐसे अनिवार्य हैं जिसका निराकरण नहीं किया जा सकता, मतलब उसको समाप्त नहीं किया जा सकता है। तो इस तरह से उसको हम लोग जो है सिद्धांत का तात्पर्य यही हम कह सकते हैं कि वो मूल ढांचा है, उसको हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं। दूसरा जो है केशवानंद भारती के केस में ये आया था। आगे है कि भारत में स्वतंत्रता के पश्चात प्रथम मंत्रिमंडल का कानून मंत्री कौन था? तो बी आर अंबेडकर को प्रथम कानून मंत्री के रूप में बनाया गया था। उसके बाद है अनुच्छेद 35 ए का संबंध किससे है? तो जम्मू कश्मीर से है। कई सारे उस समय एक तरह से कहिए न्यूज में रहा था, इसलिए ये सवाल आपको यहाँ पे पूछा गया था। संपूर्ण राष्ट्रगान का जो समय होता है वो तो कौन नहीं जानेगा, बावन सेकंड होता है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन, हर राज्य राज्य हर जगह यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है, यह वक्तव्य किस धारण की व्याख्या करता है? कल्याणकारी। मतलब कहने का मतलब आप जहां पे भी आप जा रहे हैं सरकार आपके लिए कुछ ना कुछ प्रावधान कर रही है। आप एग्जाम देने जा रहे हैं सरकार कुछ करेगी, आप अगर बीमार हो जाते हैं तो सरकार कुछ करेगी, आप पढ़ाई कर रहे हैं तो सरकार करेगी, आप अनाज लेने के लिए जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ आपके लिए सरकार करेगी यानी राज्य करेगी, आप जो है खेती कर रहे हैं तो भी राज्य कुछ ना कुछ आपको हेल्प करेगी, आप उद्योग में लगे हुए तो हर जगह कहीं ना कहीं आपको राज्य का कुछ ना कुछ प्रभाव देखने को मिलेगा। और जैसा कि आपको सीएनटी वाले वीडियो में बताए थे अनुच्छेद बारह कहता है राज्य की परिभाषा, तो इसमें मतलब ये नहीं समझिए कि झारखंड और बिहार, इसका मतलब आप समझिए कि आपका केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार और कई ऐसे कंपनी जिसमें राज्य का या सरकार का एक तरह से कहिए वहां पे हिस्सेदारी है। राष्ट्रीय ध्वज के मध्य चक्र में कौन सा रंग यहाँ पे प्रयुक्त किया गया है? तो नीला रंग है, चौबीस यहाँ पे तिल्ले हैं और अनुपात जो है हम लोगों का ध्वज का लंबाई और चौड़ाई याद रखिएगा, लंबाई तीन है और चौड़ाई जो है दो अनुपात में यहाँ पे होता है। और पहली बार राष्ट्रीय ध्वज को बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को किस दिन स्वीकार किया गया था? तो यहाँ बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस जो कि ऑलरेडी यहाँ पे बताया गया है। संविधान सभा ने भारतीय संविधान में निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद अंतरराष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि बढ़ावा के लिए रखा गया है। तो अनुच्छेद इक्यावन जो बोलता है कि हमें जो है अपने आसपास पड़ोसियों के जो भी देश है उनके साथ शांति व्यवस्था बना के चलना चाहिए। फिर है आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित में कौन सी भाषा है जो सरकारी भाषा की सूची में नहीं है? तो ये जो पर्शियन है, ऐसे भी कश्मीरी, संस्कृत, नेपाली ये तो होगा ही होगा। उसके बाद भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रादेशिक राजभाषा से संबंधित है, यानी कि आपका जो है जो लोकल भाषा है उससे संबंधित है, तो अनुच्छेद तीन सौ यहाँ पे आपका पैंतालीस होगा। तो इस तरह से प्रादेशिक भाषा स्टेट वाला यहाँ पे होगा। भाषा वाला चैप्टर में आपको थोड़ा बहुत बताने का प्रयास किए थे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज राजभाषा ऑफिशियल लैंग्वेज का यहाँ पे आयोग गठन करने का प्रावधान किया गया था? तो 344 में कहा गया था कि आयोग गठन किया जाएगा। और इस तरह से पहला जो है राष्ट्रपति के द्वारा आयोग गठन किया गया बीजी खेर की अध्यक्षता में। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में स्थित चक्र किसका प्रतीक है? तो ये न्याय का प्रतीक है। तो इस तरह से और लगातार गतिशीलता का प्रतीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो तिहत्तरवा है पंचायती राज से और चौहत्तरवा है नगर निगम से। भारतीय संविधान किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आपातकाल का प्रदान? तो तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, तीन सौ बावन में है आपका राष्ट्रीय आपातकाल के तौर पे यहाँ पे उसको हम लोग जानते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे ये आपका दिया गया है कि 360 जो है आपका जो है वित्तीय आपातकाल के तौर पे जाना जाता है। उसके बाद है वर्तमान में कुल कितने राज्य हैं? तो 28 राज्य, ये तो चेंज होते रहता है। चलिए उसके बाद भारतीय संविधान के अनुच्छेद में कहा गया है कि मंत्री परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होगी। अच्छा, लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होगी, ये चीज कहां पे बताया गया? तो अनुच्छेद 75, मतलब अगर प्रधानमंत्री किसी को इस्तीफा दे देते हैं तो वो पूरा मंत्रिपरिषद भंग हो जाएगा। तो ये सब सारा चीजें, मतलब कुछ भी काम करते हैं तो लोकसभा में आपको जवाब देना होगा। राष्ट्रपति की सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है विधायिका में नहीं रखा जा सकता है, यह प्रावधान कहां पे है? तो ये टैक्स से संबंधित है, बजट से संबंधित है, अनुच्छेद 117। तो इस तरह से यहां पे बोलता है बिना राष्ट्रपति की अनुमति से ऐसा कोई विधेयक नहीं लाया जाएगा जिसमें टैक्स इंपोज किया जाएगा। भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्व की प्रेरणा हमें किस संविधान से मिलती है? तो आयरलैंड। ये बहुत ही कॉमन सवाल है, उम्मीद करते हैं ये आंसर आप जानते होंगे। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत फिर से सेम है, आयरलैंड से लिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद में द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करने का मतलब धार्मिक रूप से स्वतंत्रता दिया गया, अनुच्छेद 25 में आपको दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम सवाल देखें, देखिए यहाँ 200 के आसपास होने वाला है, तो धैर्य बनाइए और नहीं तो पॉज करके आप बाद में भी वीडियो को देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। निम्नलिखित में आ, किसने प्रस्थानों को संविधान की आत्मा कहा है? तो प्रस्थानों को हिदायतुल्लाह के द्वारा कहा गया है, प्रस्तावना को संविधान का आत्मा। उसके बाद दिया गया है भारत अर्थात इंडिया राज्यों का एक संघ होगा, यह किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो अनुच्छेद एक में शुरुआत इसी से होता है। देश में संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची में समवर्ती सूची किस देश का then है, यानी समवर्ती सूची जो लिए हैं वो कहां से लिए हैं? तो ऑस्ट्रेलिया से लिए हैं। भारतीय एक संघीय राज्य है, कैसे? तो कैसे एक संघीय राज्य है? क्योंकि केंद्र और राज्य का जो शक्ति है वो बटा हुआ है, मतलब यहाँ पे राज्यों का एक संघ है ना, अनुच्छेद एक बोले तो बस वही है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन मूल अधिकार से संबंधित है, किस कांग्रेस अधिवेशन में नीति निर्देशक तत्वों को यहाँ पे पारित किया गया था? तो ये तो हमको भी नहीं पता है किस अधिवेशन में। अधिवेशन यहाँ पे बी है, कराची अधिवेशन दिया गया 1930 में। अच्छा ये चीज़ है, ये कभी हम ध्यान में नहीं दिए थे। चलिए ये तो है कराची अधिवेशन में आपको नीति निर्देशक तत्वों को क्या किया गया था, जगह दिया गया था 1931 में। संविधान के मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो मूल कर्तव्यों की संख्या जो है वो कितना है, ग्यारह है। चलिए उसके बाद है भारतीय समाचार पत्रों की स्वतंत्रता कहाँ से मिलता है? संविधान के उन्नीस एक के ए के प्रत्याभूत अभिव्यक्ति का जो अधिकार है उसी में स्वतंत्रता का, समाचार पत्रों में स्वतंत्रता का अधिकार आपको मिला है। स्वतंत्रता के अधिकार के भाग के रूप में निम्नलिखित में कौन सा बिना हथियार के शांतिपूर्ण ढंग से इकट्ठा होने का आपको प्रदान है? घेराव अफसर को अपना कर्तव्य नहीं निभाते हैं, ऐसा यहाँ पे देता है। कहने का मतलब है आप कहीं घेराव कर रहे हैं, वो आपको अधिकार नहीं दिया। अफसर, अफसर को आप काम करने से रोक रहे हैं, वो भी आपको अधिकार नहीं दिया गया है। तो ऐसा नहीं है इकट्ठा शांतिपूर्ण आप इकट्ठा हो सकते हैं बिना हथियार को, जिनको हथियार नहीं रखना चाहिए ऐसा एकत्रित हो सकते हैं। एक अधिकार के अभ्यास पर राज्य कानून बरकरार तर्कपूर्ण प्रतिबंध लगा सकती है, कोई रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, लेकिन आप कहीं घेराव करने जाइएगा, कोई ऑफिसर को काम करने से रोकिएगा, तो अब तब वो अनुच्छेद में आपको एक तरह से कहिए स्वतंत्रता का अधिकार वो आपका नहीं है। उन्नीस के तहत ही ये दिया जाता है। चलिए तो इस तरह से उन्नीस में छह अधिकार है, सात था, संपत्ति का अधिकार समाप्त कर दिया गया है। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्न में से कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है? तो संविधान का निराकरण का अधिकार जो है वो गैर नागरिकों को भी है, बाकी केवल नागरिकों, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, देश में किसी भाग में घूमने की स्वतंत्रता, संपत्ति अर्जित करने की एक तरह से स्वतंत्रता, ये नागरिकों को मिला हुआ था। अब है संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता निवारण से संबंधित है? यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे गैर नागरिकों को उपलब्ध है संविधान निराकरण का, हाँ ठीक है, ये बाकी गैर नागरिकों को उपलब्ध नहीं था। संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता से संबंधित है? छुआछूत से संबंधित है अनुच्छेद आपका सत्रह। नेक्स्ट है भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? तो आपका भाग तीन जो है मौलिक अधिकार से संबंधित है। किस रीट में यह अर्थ निकलता है कि वो कमांड, we command, अच्छा यहाँ पे we command मतलब हम जो है आपको बुला रहे हैं, तो ये जो है आपका मैंडमस जो होता है उसका मतलब होता है कि we command करके कि हम आदेश देते हैं आपको कि ये करना है कि नहीं करना है, तो ये जो है रिट से संबंधित है जो कि आर्टिकल बत्तीस में दिया गया है। अल्पसंख्यक संस्थाओं को आरटीआई कानून के दायरे से बाहर रखा गया, इस बात की व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में की गई है? तो अनुच्छेद 29। अल्पसंख्यकों को विशेष अधिकार दिया गया है, वो शैक्षणिक तौर पे भी और अगर धार्मिक तौर पे भी अल्पसंख्यक है या भाषाई तौर पे भी है, तो ये सबको अधिकार मिला है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 एक महत्वपूर्ण मौलिक अधिकार है, यह सजा के दौरान व्यक्ति को सुरक्षा प्रदान करता है। अनुच्छेद 20 के अधीन अपराध अभियुक्त एक व्यक्ति को नहीं प्रदत्त है, क्या नहीं प्रदत्त है? तो चौबीस घंटे के अंतर्गत जिला न्यायाधीश के समक्ष प्रस्तुत होने के अंतर्गत नहीं, चौबीस के अंतर्गत होने का अधिकार, ये बीस में आपका नहीं है, ये तो आपका इक्कीस, ये एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक्सपेक्ट यहाँ पे ये 22 में प्रावधान, हाँ ठीक है, ये जो है वो 21 में नहीं 22 में प्रावधान है, ठीक बोल रहे थे, ये 22 में है, बाकी जो है वो आपका 20 में ही प्रावधान किया गया। उसके बाद यहाँ पे दिया गया नेक्स्ट, यहाँ पे राष्ट्र की सुरक्षा को देखते हुए कुछ मौलिक अधिकारों पर रोक लगाई जा सकती है, निम्नलिखित में किस स्वतंत्रता पर लागू होता है? भाषण और बोले, मतलब उल्टा पुल्टा बोलिएगा, राज्य का सुरक्षा को आप एक तरह से कहिए नुकसान पहुंचाएगा तो वो करने नहीं देगा। कौन सुमेलित नहीं है यहाँ पे?
आपका दिया गया है, तो इस ये जो आंसर यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग देख लेते हैं और बताते हैं, या देखिए यहाँ पे ही दिया गया है उसी इसको पढ़ देते हैं। बाईस एक में दिया गया है स्वयं की पसंद से अधिवक्ता का प्रतिरक्षा, ये सही है। बाईस एक में गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को कारणों का संभव यथासंभव सीताशीघ्र बताए बिना अभिरक्षा में नहीं रखा जाएगा, मतलब अपने हिरासत में नहीं रखिएगा। निवारक निरोध उपबंध करने वाली कोई विधि तीन माह से अधिक विरुद्ध किया जाना प्राधिकृत नहीं करेगा। तो इस तरह से यहाँ पे ये दिया हुआ था। चलिए ठीक है। निम्नलिखित में कौन सा अधिकार हमारे संविधान में केवल उल्लेखित नहीं है बल्कि यह मौलिक अधिकारों को सुरक्षा प्रदान करता है? तो ये है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अनुच्छेद बत्तीस। तो इस तरह से हम लोगों को ये सुरक्षा प्रदान करता है। कुछ भी होगा तो हम रिट के जरिए सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा निम्नलिखित अधिकारों में कौन सा एक वर्णन संविधान के दिल और आत्मा के रूप में किया गया था? तो वही संवैधानिक उपचारों का अधिकार, क्योंकि ये नहीं रहेगा तो आपके साथ अन्याय भी होगा तो आप कहीं जा नहीं सकते। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बाईस में उल्लेखित नियमों के अंतर्गत निश्चित प्रावधानों के अंतर्गत अपवाद सहित प्रिवेंशन डिटेंशन की अवधि कितने माह तक की गई है? तो छह महीने तक, छह महीने तक आपको पकड़ के रख लेगा। फिर यहाँ पे कोई भी आपका वो जो है सॉरी छः महीना नहीं, बाद में सॉरी यहाँ दो महीना, सॉरी गलती हो रहा है, यहाँ पे दो महीना, छः महीना शायद संशोधन करके किया गया था और उसको फिर हटाया गया था, जहाँ तक शायद हमको याद हो रहा है, पता नहीं ये भूल रहे हैं हम। दो महीना यहाँ तो दिया है, तो चलिए गलत नहीं दिया होगा, दो महीना एक्चुअली सॉरी यहाँ हम कुछ गलती कर रहे हैं, हम यहाँ पे एक मिनट हमको चेक करने दीजिए। यहाँ पे बोला गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद बाईस में उल्लेखित नियमों के अंतर्गत उसमें उल्लेखित निश्चित प्रावधानों के अपवादों सहित प्रिवेंशन डिटेंशन की अवधि कितने महीने तय की गई है, और यहाँ दो महीना आंसर दिया जा रहा है। देखिए इसका आंसर जो है अभी हम देख लिए, ये तीन महीना होना चाहिए क्योंकि प्रिवेंशन डिटेंशन में तीन महीना रहता है। चौवालीसवां संविधान संशोधन में इसको घटा के दो महीना किया गया था, तो आंसर इसका बी होना चाहिए, तीन महीना होना चाहिए। तो इस तरह से इसका आंसर तीन महीना ही होगा, ये नहीं होगा, ये आंसर बी होना चाहिए। और खुद ये लग रहा है चौवालीसवें संविधान संशोधन में तीन माह से घटाकर, हाँ कंफर्म है कि ये तीन माह से घटा के रखी है, तो ऑप्शन यहाँ पे बी होगा। थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो रहा था। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद से संबंधित सवाल। राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत पूरे देश में या देश के कुछ हिस्सों में आपातकाल की घोषणा कर सकता है, उसका आधार क्या है? तो यहाँ पे बाहरी आक्रमण की स्थिति में, और दूसरा आधार है सैनिक विद्रोह की स्थिति में, और तीसरा आधार है आंतरिक अव्यवस्था। तो यहाँ पे ए और बी दिया है, यानी कि बाहरी आक्रमण और सैनिक विद्रोह के अति आंतरिक वाला को समाप्त कर दिया गया है। चलिए उसके बाद यहाँ किस समिति ने निष्पादन बजट को अपनाने का सिफारिश किया था? तो प्राक्कलन समिति के द्वारा निष्पादन परफॉर्मेंस बजट के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। निम्नलिखित कैबिनेट समितियों में से एक को सुपर कैबिनेट के नाम से जाना जाता है, तो सुपर कैबिनेट के नाम से किसको जाना जाता है? राजनीतिक मामलों की कैबिनेट समिति को जाना जाता है, जो कि राजनीति से संबंधित ये लोग सुपर कैबिनेट निर्णय लेते हैं, इसलिए।
नेक्स्ट चलिए देखते हैं उनचास नंबर, निम्नलिखित में कौन सुरक्षा पर कैबिनेट समिति का सदस्य नहीं है? तो कानून मंत्री जो है कैबिनेट सुरक्षा एक तरह से कहिए समिति का सदस्य नहीं है। सार्वजनिक उपक्रम समिति की स्थापना कौन से वर्ष में हुई थी? तो ये जो है आपका 1964 में हुआ था। तो इस तरह से सार्वजनिक उपक्रम समिति जो है उसके बारे में दिया गया है। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 के बारे में। भारत के राष्ट्रपति पद पर निर्वाचन के लिए प्रावधानित निर्वाचक मंडल में कौन होते हैं? मतलब जब राष्ट्रपति का चुनाव होता है तो कौन कौन होते हैं? संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य बिल्कुल होते हैं, राज्य के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य बिल्कुल होते हैं, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली और केंद्र शासित प्रदेश के पांडिचेरी विधानसभाओं के सदस्य होंगे, वो भी होंगे, यानी कि ये सभी होंगे। तो इस तरह से 51 हो गया। संघीय विधायिका खाली स्थान से मिलकर यहाँ पे बनता है, तो संसद और राष्ट्रपति से मिलकर यहाँ पे बनता है। उसके बाद अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, देखिए एक ही दिन में सारा प्रश्नों को पढ़ना में थोड़ा सा तो दिक्कत होता है। निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानसभा के आंग्ल भारतीयों के प्रतिनिधित्व से संबंधित है जिसको समाप्त कर दिया गया है? अब अब ये आंग्ल भारतीय यहाँ पे नहीं रहेगा। तो थ्री थर्टी थ्री। भारतीय संसद के दो सत्रों के बीच कितने से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए, छह महीने से ज्यादा का डिफरेंस। अनुमान समिति कब गठित किया गया था? तो 1950 में गठित किया गया था। अनुमान या प्राकलन समिति यहाँ पे गठन किया गया था 1950 में। संसद में अनुसूचित जाति के प्रतिनिधियों के लिए कितने सीटी, सीट जो है रिजर्व है? तो यहाँ पे आपका अनुसूचित जाति एससी के लिए चौरासी सीट है और एसटी के लिए जो है वो सैंतालीस सीट यहाँ पे सुरक्षित है। नेक्स्ट सवाल की ओर चलते हैं। भारतीय संसद में शून्यकाल कब अस्तित्व में आया था? तो 1962 में अस्तित्व में आया था। बासठ, सॉरी, यहाँ पे भारत के संविधान के अनुसार कौन सा कोष प्रदान नहीं, प्रदान किया गया है, कौन सा कोष नहीं प्रदान किया गया है? तो यहाँ पे संचित निधि है, भारत का सार्वजनिक खाता ये भी है, भारत का आकस्मिक निधि है, आपदा राहत कोष भारतीय संविधान में नहीं बोलता है, इसको अलग से किया गया है। उसके बाद यहाँ पे निम्नलिखित में कौन सा कटौती प्रस्ताव का स्वरूप नहीं है? तो ये जो है सरकारी कटौती, कटौती प्रस्ताव का स्वरूप नहीं है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। राज्य दूसरे सदन की स्थापना या उसे रद्द करने संबंधी कौन सी सही विधि है? मतलब दूसरा सदन अगर राज्य बना रहा है विधानसभा के अलावा विधान परिषद, तब क्या है कि लोकसभा द्वारा साधारण बहुमत से पारित रद्द करने का सही विधि क्या है वो पूछा जा रहा है। लोकसभा द्वारा साधारण बहुमत से पारित प्रस्ताव संबंधित राज्य के विधानसभा द्वारा पूर्ण बहुमत से पारित संभव, संबंधित राज्य से साधारण बहुमत से प्रस्तावित प्रस्ताव पारित और पारित विधि द्वारा लोकसभा द्वारा पूर्ण बहुमत से पारित प्रस्ताव। यहाँ है संबंधित राज्य की विधानसभा से पूर्ण बहुमत से प्रस्ताव होता है, फिर संसद में जाता है तो वो साधारण बहुमत से पास होके हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट सवाल की ओर जाते हैं। यहाँ पे आपको पूछा गया लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा को प्राप्त होने के बाद कितने दिनों के भीतर वापस लोकसभा को लौटाना पड़ेगा? तो मात्र चौदह दिन के भीतर वहां पे लौटाना पड़ेगा धन विधेयक, और अगर चौदह दिन में नहीं लौटाता तो मानिएगा कि वो पास हो गया। लोकसभा एवं राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत कुल कितने सदस्य होते हैं? तो यहाँ पे आपका दो जो होता है एंग्लो इंडियन था जो कि समाप्त तो अब कर दिया गया है, लेकिन इस समय जो सवाल आया था उसमें दो और राज्यसभा में बारह, तो इस तरह से हो जाएगा चौदह।
नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं लोकसभा में बजट किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, तो सामान्यतः वित्त मंत्री के द्वारा ही बजट प्रस्तुत किया जाता है। सीएजी की टिप्पणी पर कार्रवाई करने की अंतिम यहाँ पे जिम्मेदारी किसकी है, तो किसका जो रहेगा, लोकसभा का रहेगा वहाँ पे। तो इस तरह से यहाँ, सॉरी, यहाँ संसद, मतलब लोकसभा में संसद भी, संसद में लोकसभा भी आएगा, राष्ट्रपति भी आएगा, राज्यसभा भी आएगा, सॉरी यहाँ संसद होगा। थोड़ा सा भी अगर गड़बड़ाए तो आंसर गलत टिक हो जाता है। भारत में प्रथम लोकसभा का गठन कब हुआ था, तो बावन, इक्यावन और बावन में, इक्यावन के लास्ट में और बावन के प्रारंभ में यहाँ इलेक्शन किया गया था। तो एक तरह से कहिए लोकसभा का गठन तो बावन में होगा, क्योंकि रिजल्ट जो है वो बावन में ही मिलेगा। राज्यसभा की पहली महिला सचिव कौन थी, तो बी एस रमा देवी जो थी वो पहली महिला सचिव थी, महासचिव थी राज्यसभा की। प्रधानमंत्री निम्न में से क्या है, राज्य का मुखिया, सरकार का मुखिया, राज्य का मुखिया और सरकार का मुखिया, इनमें से कोई नहीं। तो सरकार का मुखिया होगा, राज्य का मुखिया कौन होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं। तो इस तरह से आपको याद रखना है, छोटा छोटा में यहाँ पे गलती हो सकता है कभी कभी। आगे दिया गया है भारत के संविधान में के निम्नलिखित अनुच्छेद में से किसके अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का इस प्रकार प्रयोग किया जाएगा जिससे संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई अड़चन ना हो और उस पर किसी तरह का कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े। यह अनुच्छेद तीन दो सौ सत्तावन है, याद होगा तो ठीक है, और नहीं तो इतना कभी-कभी, अ, क्या होता है जनरल टाइम में जब हम पढ़ते रहते हैं तो याद रहता है, इन जनरल इतना प्रेशर में कभी-कभी याद नहीं रहता है। भारत का प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन का सदस्य हो तो वह अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष पर वोट नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि लोकसभा का सदस्य नहीं है। लेकिन हाँ, अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया तो राज्यसभा का भी सदस्य होते हुए भी उसको अपना पद से त्याग करना होगा, यानी प्रधानमंत्री पद त्यागना पड़ेगा। संविधान के निम्नलिखित प्रावधानों में से किसे मंत्रिपरिषद के सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत का ये तो आया हुआ क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन है पचहत्तर। चलिए, इस भारत सरकार के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो प्रथम शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आजाद। कानून मंत्री आपको बी आर अंबेडकर के तौर पे बताया गया। राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन में लगाया? कहीं पे भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, राष्ट्रपति दोनों के लिए सेम होता है, चाहे राज्यसभा के लिए हो चाहे लोकसभा के लिए हो। नेक्स्ट है यहाँ पे आपका धारा, सॉरी धारा मतलब C N T S P T बढ़ाते बढ़ाते अब धारा याद होने लग गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवेंटी थ्री, राष्ट्रपति के अपना राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको संबोधित करते हैं? तो राष्ट्रपति किसको देंगे? उपराष्ट्रपति। अध्यक्ष किसको देते हैं? उपाध्यक्ष को। उसी तरह से यहाँ पे उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होता है संसद के दोनों सदनों से होता है, यहाँ राज्य से विधानसभा से कोई नहीं जाते हैं, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति बिल्कुल इनका होगा। योजना आयोग का, अब तो योजना खत्म हो गया है तो इसका भी उन्हीं के द्वारा। संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री नहीं, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल से होता है। तो इस तरह से यहाँ पे केवल एक और तीन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्यागपत्र, पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्यों को नहीं निभा सकता है तो वो राष्ट्रपति, तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा? छह महीना तक काम करेगा। सिंपल सा बात है, छह महीने के बाद इलेक्शन करना होगा। लेकिन यही अमेरिका में आप जाइएगा तो जितना दिन बचा हुआ है वो सारा दिन वहां वो राष्ट्रपति बना रहेगा। सारा दिन बोलते हैं, सारा समय जो है मतलब दो साल में राष्ट्रपति मर गया, अब चार साल का कार्यकाल है और इस समय जो है कोई दूसरा राष्ट्रपति बना है तो बाकी का दो साल वो पूरा कंप्लीट करेगा, लेकिन यहाँ छह महीना है। राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितना समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो छह सप्ताह के अंदर अंदर। चलिए उसके बाद है, भारत में राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की घोषणा कितनी बार की गई है? तो ये तीन बार की गई है यहाँ पे, और तीनों का तीनों आपका इंदिरा गांधी के काल से संबंधित है। निम्नलिखित में कौन सा ऑफिस राष्ट्रपति इच्छा पर्यंत संभालता है? तो गवर्नर। तो इस तरह से यहाँ पे आ, गवर्नर का ऐसा भी जब चाहे जब ट्रांसफर होता है। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से निम्न में से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा किसको हटाएगा? किसके पास इतना पावर है? संसद के पास पावर है, संसद को छोड़ के कोई उसको हटा नहीं सकता है। राष्ट्रपति संघ सरकार के कार्य राज्य सरकार को किस प्रकार दे सकती है? तो राज्य सरकार के परामर्श से दे सकती है कि अगर वही कहे कि हमको दे दो मेरा काम, तो इस तरह से यहाँ पे एक मिनट, संघ सरकार क्या बोल रही है? आ, सरकार के कार्य राज्य सरकार को किस प्रकार दे सकती है? हाँ ठीक है, परामर्श वो क्या कर सकती है, दे सकती है। राष्ट्रपति के द्वारा निम्न में किसकी नियुक्ति नहीं की जाती है? तो लोकसभा के स्पीकर की नियुक्ति नहीं किया जाता है, वो अपने बीच से ही एक तरह से कहिए चुने जाते हैं। फिर यहाँ पे दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को पद व गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाएगा? मुख्य न्यायाधीश अगर नहीं रहेंगे तो जो भी इसके बाद सबसे उच्च होंगे वही दिलाएंगे। भारत के संविधान के अंतर्गत सर्वोच्च कार्यपालिका पद कौन है? तो सर्वोच्च कार्यपालिका पद कौन है? कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव में सबसे हेड पद जो होता है वो प्रधानमंत्री का होता है। हाँ, संवैधानिक पद में अगर कहा जाए तो राष्ट्रपति हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे प्रधानमंत्री होगा, यानी कि एक मिनट, कार्यपालिका में बोला जा रहा है राष्ट्रपति, यहाँ पे बोला जा रहा है कार्यपालिका का सर्वोच्च राष्ट्रपति का पद दिया गया। एग्जीक्यूटिव में तो यहाँ पे प्रधानमंत्री जहाँ तक होना चाहिए, कार्यपालिका का, अच्छा एक मिनट, कार्यपालिका का सर्वोच्च राष्ट्रपति ही होता है, सॉरी, ठीक है, कार्यपालिका का सर्वोच्च जो है राष्ट्रपति ही होते हैं, संवैधानिक प्रमुख जो होते हैं वो भी होते हैं, है ना। भारतीय नागरिक संसद का सदस्य बनने बिना भारत का प्रधानमंत्री अधिकतम कितने दिनों तक रह सकता है? तो छह महीना तक रह सकता है, मतलब छह महीना में फिर से उसको कहीं से इलेक्शन लड़ना पड़ेगा, तब सांसद बनेगा तभी वो रह सकता है। भारत में नागरिकता कानून में परिवर्तन करने का अधिकार निम्नलिखित में किसको है? कोई भी संसद संविधान में अगर अगर परिवर्तन हो रहा है तो संसद के अलावा कोई संविधान में किसी तरह का कोई हेरफेर नहीं किया जा सकता है। निम्नलिखित में कौन सा प्रावधान भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत किया गया है? भारत का प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के द्वारा वहां पे मिला है। तो विधान की अवशिष्ट शक्तियां नहीं है। राज्य सूची के विषय में राष्ट्र हित की विधि बनाने का शक्ति, हाँ ये दो सौ उनचास के तहत है, ऑप्शन दो यहाँ दिख रहा है। अंतर्राष्ट्रीय करार को प्रभावी करने के लिए ये भी नहीं दिया गया। तो केंद्र राज्य संबंध के अंतर्गत ये सब हम लोगों को पढ़ना होता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ तेईस किससे संबंधित है? अध्यादेश से संबंधित है, तो राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश, यानी कि अगर लोकसभा राज्यसभा सदन में नहीं है तो अगर इमरजेंसी है कानून बनाना तो राष्ट्रपति जो है वो कानून बनाते हैं, जो भी प्रधानमंत्री और उसके मंत्री परिषद के द्वारा कहा जाता है। संघ की न्यायपालिका भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा से सवाल है।
भारत का के योजना आयोग के संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो योजना आयोग ये तो खत्म हो गया है, ऐसा भी नहीं पूछेगा। योजना आयोग का संविधान में उल्लेख नहीं है, ये ठीक है। उपाध्यक्ष सदस्यों के लिए कोई निश्चित कार्यकाल नहीं होता, ये भी सही है। इसके द्वारा सदस्य निश्चित योग्यता निर्धारित नहीं है, ये भी सही है, ये नहीं आएगा। भारतीय न्याय व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोहरी न्याय व्यवस्था बिल्कुल सही, यहाँ पे सही नहीं है पूछा। तो दोहरी न्याय व्यवस्था जो है यहाँ पे दिया जा रहा है एकीकृत न्याय व्यवस्था है, स्वतंत्र न्याय व्यवस्था है, पदासोपनीय न्याय व्यवस्था, एकीकृत न्याय व्यवस्था है, ये सही होना चाहिए। क्वेश्चन में कुछ मिस्टेक लगता है। भारत न्याय व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में कौन सा एक कथन सही नहीं है, और ये जो है कथन सही नहीं में दिया गया है ऑप्शन बी, ये सही होना चाहिए क्योंकि एकीकृत न्याय व्यवस्था, यहाँ से आप जाइएगा एक मिनट, दूरी तो नहीं है, है ना। यहाँ पे देखते हैं एक्सप्लेनेशन में क्या दिया। भारतीय संविधान एक स्वतंत्र, एकीकृत और निष्पक्ष, देखिए एकीकृत निष्पक्ष नगरपालिका न्यायपालिका प्रावधान करता है, इसमें इकहरी न्यायपालिका है, देखिए एकीकृत इकहरी है। भारतीय न्यायिक व्यवस्था, हाँ ठीक है, ये नहीं सही है बोलना हो चाहे, सही नहीं है सो नहीं होगा, बात है सही है पूछा जाए। भारत के संविधान, भारत के मुख्य न्यायाधीश के पद के लिए प्रावधानित सेवानिवृत्त की आयु क्या है? तो सेवानिवृत्ति अगर सुप्रीम कोर्ट में है तो पैंसठ साल, हाई कोर्ट में है तो आप बासठ साल में कर सकते हैं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं क्या पूछा या किसने कहा था कि न्यायिक सक्रियतावाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए? मतलब क्या होता है, पीआईएल करते हैं तो पीआईएल करते हैं तो बिना मतलब का सब चीज़ का पीआईएल करते रहिएगा तो फिर गलत मतलब कोर्ट उसमें उलझ जाएगा। तो न्यायमूर्ति ए एस आनंद के द्वारा यहाँ पे कहा गया न्यायिक सक्रियतावाद ठीक है, लेकिन हाँ ना न्यायिक जोखिमवाद इससे नहीं आना चाहिए, नहीं होना चाहिए, मतलब इससे किसी को हानि नहीं होना चाहिए। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ देखिए राज्यसभा के सभी सदस्यों का निर्वाचन राज्यों की विधानसभाएं करती है, बिल्कुल यहाँ पे ये कथन राज्यसभा के सभी सदस्यों का निर्वाचन राज रा, नहीं सभी सदस्य नहीं, कुछ सदस्य जो कि उस राज्य से जा रहे हैं उसको। उप राष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, अतः राज्यसभा का कोई सदस्य ही उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ सकता है, ऐसा नहीं है। लोकसभा राज्यसभा में एक बात में अंतर है कि लोकसभा का निर्वाचन तो कोई प्रत्याशी भारत के किसी भी राज्य से लड़ सकता है, ये बात आपका सही है। मोदी जी वाराणसी से लड़ रहे हैं। भारत के संविधान में राज्यसभा के नामित सदस्य की मंत्री पद की नियुक्ति स्पष्ट शब्दों में निषेध है, ऐसा कुछ नहीं है, मंत्री पद मिल सकता है राज्यसभा को, प्रधानमंत्री खुद बन सकते हैं राज्यसभा के। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है किसको? लोकसभा के स्पीकर को देगा, फिर वो लोकसभा में सदन में रखेंगे। भारतीय प्रशासन की एकात्मक विशेषता आपको कहाँ देखने को मिलता है? एकीकृत न्यायपालिका में देखने को मिलेगा, जो कि आपको अभी बताया गया था। संविधान के किस अनुच्छेद में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और संविधान से संबंधित है? तो ये है 124 ए से संबंधित है। उसके बाद है राज्य की कार्यपालिका निम्नलिखित में किस राज्य के विधानमंडल में एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्य को नामांकित करने का प्रावधान नहीं है? तो हिमाचल प्रदेश में एंग्लो इंडियन से नामांकित नहीं किया जाएगा। वैसे एंग्लो इंडियन आप पूरी तरह से खत्म कर दिया गया है। किसी राज्य का गवर्नर राष्ट्रपति द्वारा निम्न में से किस सलाह पर नियुक्त किया जाएगा? तो प्रधानमंत्री के सलाह पर गवर्नर का नियुक्ति होगा। इसीलिए देखते हैं ना, जैसे प्रधानमंत्री चेंज होता आते हैं या इलेक्शन नया होता है, केंद्र में नए सरकार आते हैं, तो सीधे सीधे जितने राज्यपाल है वो आना चेंज होने लग जाते हैं। किसी राज्य की सरकार का कानून कानूनन मुखिया निम्नलिखित में कौन होता है? तो कानूनन मुखिया कौन होगा? जैसे कि अभी देश का अभी हम लोग कार्यपालिका हेड देखिए राष्ट्रपति, तो राज्य का जो होगा वो गवर्नर होगा। निन्यानवे के बाद सेंचुरी हम लोग चलिए पूराते हैं। सेंचुरी पूरने के बाद जो है थोड़ा पाउज लेंगे, पानी वगैरह पी लेते हैं। निम्नलिखित में किस आयोग द्वारा राज्यपाल के पद की समाप्ति का सुझाव दिया गया है? तो राजा मन्नार आयोग के द्वारा बोला गया है कि राज्यपाल का पद को भाई समाप्त कर दो, ये टेंशन देने वाला काम है। ऐसे भी मुख्यमंत्री राज्यपाल आपस में लड़ते बढ़ते रहते हैं, अगर अलग अलग पार्टी का अगर मुख्यमंत्री और राज्यपाल है तब। चलिए सौ क्वेश्चन का कंप्लीट हो गया है, 211 प्रश्न है, तो अभी 111 क्वेश्चन बचा हुआ है। तो हम तो पाउज ले लेके आपको बता रहे हैं, उम्मीद करते हैं आप भी पाउज कर करके पूरा वीडियो देख लीजिएगा। 101 में बोलता है राज्यपाल का वेतन और भत्ते दी जाती है कंसोलिडेटेड फंड से, यहाँ पे उसको राज्यपाल का वेतन दिया जाता है, संचित निधि से दिया जाता है। भारत के कितने राज्यों को विधायिका दो सदन वाली है? तो ये जो हो जाएगा आपका छः हो जाएगा। चलिए ठीक है, कौन कौन सा है? यूपी है, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक और तेलंगाना है। यहाँ पे जम्मू कश्मीर था लेकिन उसका स्टेटस अब खत्म हो गया है तो वो समाप्त हो गया। के पहले सात था। केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख का प्रथम उपराज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? आर के माथुर को नियुक्त किया गया है, यहाँ पे था, लेकिन ये अब था हो जाएगा, ठीक ना। दूसरा प्रश्न है यहाँ पे भारत में राज्यों के लिए राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं? तो राज्यपाल की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन ठीक है प्रधानमंत्री के सलाह से ही वो करेंगे। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट प्रश्न अगर हम देखें तो यहाँ बोलता है क्या कोई व्यक्ति एक से अधिक राज्य का राज्यपाल नियुक्त हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। तो यहाँ पे एक से अधिक राज्यों का भी हो सकता है। राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसको देते हैं? तो अपना त्यागपत्र चूंकि राष्ट्रपति के द्वारा उनका नियुक्ति होता है तो राष्ट्रपति को ही त्यागपत्र देंगे। आजाद भारत में किसी राज्य की प्रथम महिला गवर्नर कौन थी? तो श्रीमती सरोजनी नायडू, और ये यूपी की थी। चलिए मतलब यूपी में राज्यपाल बनी थी। किसी अनुच्छेद के, किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल मुख्यमंत्री को नियुक्त करते हैं? तो आपको पता होगा मुख्यमंत्री का इलेक्शन निर्वाचन नहीं होता है, बल्कि क्या होता है, नियुक्ति होता है, और वो अनुच्छेद 164 के तहत किया जाता है। राज्य में उच्च न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय और संघीय राज्य क्षेत्र के बारे में यहाँ पे क्या प्रावधान है उसको हम लोग देखते हैं। उच्चतम न्यायालय के परामर्शी आधिकारिकता के विषय में कौन सा कथन यहाँ पे सही है ये आपको पूछा गया है। तो चलिए इसके बारे में हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ कौन सा कथन जो है वो आपका सही है। स्टेटमेंट यहाँ पे वाइज आपको पूछा जाएगा, बताना है कि कौन सही है और कौन गलत है। तो उच्चतम न्यायालय के लिए यह बाध्यकारी है कि वह राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित किसी भी मामले में अपना मत व्यक्त करे, नहीं बाध्यकारी नहीं है तो यह गलत हो जाएगा।
परामर्शी अधिकारिकता की शक्ति के अधीन प्राप्त किसी निर्देश पर उच्च न्यायालय की पूर्ण पीठ सुनवाई कर सकती है। ठीक है, अगर कोई परामर्श मांगा गया तो जितना पीठ वहां पे तेरह गो बारह गो जितना का जज का है वो बैठ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है परामर्शी अधिकारिकता के अधीन प्राप्त निर्देश पर व्यक्त किया हुआ उच्चतम न्यायालय का मत सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं है। बिल्कुल एकदम परामर्श है, वो परामर्श दे सकता है, बाध्य नहीं कर सकता है। उच्चतम न्यायालय उस परामर्शी अधिकारिकता की शक्ति के अधीन एक बार केवल एक निर्देश भेज सकता है, तो नहीं, ये भी स्टेटमेंट गलत नहीं है, एक से ज़्यादा भी भेज सकता होगा। चलिए, तो यहाँ पे स्टेटमेंट कौन सही है, दो और तीन। अब बाकी यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न को यहाँ पे हम लोग देखने का प्रयास करते हैं कि अगला प्रश्न यहाँ पे कौन सा है। नेक्स्ट यहाँ पे ये चीज़ तो हम लोग देख लिए, इनमें से किस देश उच्चतम न्यायालय का क्षेत्राधिकार सबसे बड़ा है, तो गुवाहाटी। किस देश, अच्छा किस देश ने, देश के किस गुवाहाटी जो था वहां पे है। इसका क्षेत्राधिकार असम, नागालैंड, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश तक है, ऐसा बोल रहा है। पंचायती राज, नगर पालिका, इससे दो प्रश्न तो आएगा ही आएगा। शहरीकरण पर राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो सी एम कोरिया, ये शहरीकरण पर राष्ट्रीय आयोग है, है ना। उसके बाद है किस समिति ने जिला कलेक्टर की विकास में भूमिका की कमी की सिफारिश की थी, तो ये जे वी के राव समिति। यहाँ पे बोला गया है कि यहाँ पे जिला कलेक्टर का विकास की भूमिका में कमी, मतलब वो जो है बहुत ज़्यादा विकास नहीं कर पा रहे। तिहत्तरवा चौहत्तरवा संबंधित है किसे, स्थानीय स्वशासन से, तिहत्तरवा है पंचायत से, चौहत्तरवा है नगर पालिका से। फिर नेक्स्ट अब सवाल की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन सा सवाल है यहाँ पे। तो अशोक मेहता समिति का गठन कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ सतहत्तर में। निम्नलिखित में कौन सुव्यवस्थित नगरपालिका प्रशासन की स्थापना है, तो सर्वाधिक प्रसिद्ध है तो चंद्रगुप्त मौर्य है, वहां से ही हम लोगों को पता चलता है। पंचायती राजतंत्र सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू किया गया था, तो ये हुआ था आपका राजस्थान के नागौर जिले में। अगला है तिहत्तरवां संविधान संशोधन बानवे निम्नलिखित में किस राज्य पर लागू नहीं होता है, तो जो छठी अनुसूची के अंतर्गत आता है ए एम टी एम, वहां पर लागू नहीं होगा। चलिए उसके बाद यहाँ पे सॉरी छठी अनुसूची में नहीं, ये हम गलत बोल दिए, नागालैंड, मिजोरम और मेघालय राज्य में सॉरी ये नहीं, छठी अनुसूची वैसा नहीं है, ठीक ना। चलिए उसके बाद है ग्राम न्यायालय अधिनियम किस वर्ष से अधिनियमित किया जाता है, तो ग्राम न्यायालय जो है दो हज़ार आठ से यहाँ पे अधिनियमित किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि क्या सवाल है, भारत में मौलिक इकाई कौन सी है, तो यहाँ पे गांव जो है वो सबसे बेसिक यूनिट आपको देखने को मिलेगा जहां से प्रशासन यहाँ पे चलता है। आगे है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जिला योजना समिति से संबंधित है, तो ये जेड डी जो है दो सौ तैंतालीस जिला योजना समिति से है। भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है, तो पंचायती राज में आरक्षित है, लोकसभा में तो बोला जा रहा है आरक्षण दिया जाएगा, लेकिन है ना उम्मीद ऐसा कहा जा रहा है कि अब ये तो गया, अब नेक्स्ट टाइम में आ, सरकार के द्वारा बोला गया है कि आने वाले पाँच साल सात साल में लागू करेंगे। पंचायती राज समिति के सदस्य कौन हो सकते हैं, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने हुए व्यक्ति।
उसके बाद नगर पालिका का सदस्य चुने जाने के लिए कोई व्यक्ति जो होता है वो कितने साल का होना चाहिए? तो इक्कीस साल का होना चाहिए, वो नगर पालिका के लिए क्या हो सकता है, चुना जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपका पंचायती राज के वित्तीय अव्यवस्था का मूल्यांकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन का प्राधिकार किसको प्राप्त है? तो राज्य सरकार के गवर्नर को प्राप्त है, क्योंकि राज्य से संबंधित है ना, तो इसलिए राज्य सरकार के गवर्नर से इसको प्राप्त है। संविधान की निम्नलिखित किस अनुसूची में शहरी स्थानीय स्वशासन का वर्णन किया गया है? तो ये बारहवीं अनुसूची में किया गया है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन से इसको जोड़ा गया था। नेक्स्ट हम लोगों का प्रश्न है 126 नंबर, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया और एकत्रित किया जाता है लेकिन केंद्र और राज्य के बीच वितरित किया जाता है? तो अनुच्छेद 270 में केंद्र के द्वारा लगाया जा रहा है लेकिन बंटवारा राज्य को भी होगा, यानी कि राज्य को भी कुछ हिस्सा यहाँ पे 276 के तहत आपको मिलने वाला है। फिर नेक्स्ट है, स्थानीय सरकार की केंद्रीय परिषद की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ चौवन में वहां पे केंद्रीय वर्ष गया। केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना का सुझाव किसने दिया था? संथानम समिति के द्वारा दिया गया था। केंद्रीय सूचना आयोग किसके तहत आता है? तो कार्मिक मंत्रालय के अंतर्गत केंद्रीय सूचना आयोग यहाँ पे आता है। नेक्स्ट हम लोग देखिए, सरकारी आयोग संबंधित है तो पंचायती केंद्र राज्य संबंध से संबंधित ये जो है सरकारी आयोग है। सरकारी आयोग द्वारा निम्न में से किसके साथ संबंधित है? तो फिर वही चीज है, केंद्र राज्य संबंध के बारे में है। भारत सरकार की पूंजी आयोग का गठन कब किया गया था? 2008 में, ये आंसर होना चाहिए ऑप्शन यहाँ पे आपका 2007 है, सॉरी यहाँ पे तो रिपोर्ट दिया होगा 2008 में, हाँ देखिए 2010 में ये रिपोर्ट दिया था, सॉरी 2008 में गठन हुआ था, 10 में रिपोर्ट दिया था। अनुसूचित जनजातियों के लिए अलग से राष्ट्रीय आयोग का गठन कब किया गया है? तो 2004 में अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के लिए नवासी संविधान संशोधन के तहत किया गया था। निम्न में से कौन सा आयोग सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय से नहीं जुड़ा है? तो अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग जो है वो आयोग सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय से नहीं जुड़ा हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पे है, केंद्र राज्य संबंधों को विशेष रूप से किस प्रसंग में म्युनिसिपल संबंध कहा गया है? तो वित्तीय मामलों में राज्य पर केंद्र के नियंत्रण के प्रसंग में इस तरह से कहा गया, म्युनिसिपल संबंध कहा गया। तो इस तरह के प्रश्न भी देखने को मिलता है कि इस आयोग ने स्थायी अंतरराज्यीय परिषद, जो कि अंतर सरकारी परिषद के नाम से जानी जाती है, की स्थापना के बारे में बोला था। तो अंतर्राज्यीय परिषद जो है वो सरकारी आयोग के समय यहाँ पे कहा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 137, 137 में क्या बोला है? अंतरराज्यीय परिषद की स्थापना किस अनुच्छेद से किया जाता है? तो 263 से अंतरराज्यीय परिषद का यहाँ पे गठन किया जाता है, जिसमें कई राज्य जो हैं अपने साथ में बैठते हैं और अपना जो भी आपसी मामला है उसको सुलझाने का प्रयास करते हैं, ऐसा बोला गया था। देखिए ये आर्टिकल में बोला गया था, लेकिन ये 1990 में ये अंतर्राज्यीय परिषद जो है, जहां तक हमको याद हो रहा है, वो गठन किया गया था, पहले ये नहीं था, बोला गया था संविधान में बोला गया आप लोग गठन कीजिए, अपना मामला को सुलझाइए। लोक सेवा और निर्वाचन आयोग और भाषा से संबंधित क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेगा। नीति आयोग के विषय में निम्नलिखित में कौन सा एक कथन सही है? तो नीति आयोग के संबंध में ये पूर्णकालिक एक अध्यक्ष होते हैं, तो इस तरह से यहाँ पे ये जो है सही नहीं होते हैं। यहाँ पे आपका पूर्णकालिक अध्यक्ष जो अध्यक्ष जो होता है वो प्रधानमंत्री होते हैं, जो कि समय समय पे जाते हैं। पूर्णकालिक यहाँ पे कौन होगा? तो उपाध्यक्ष होगा, है ना। <clears throat> उसके बाद बाकी इसका गठन योजना योजना आयोग के स्थान पर किया गया। जनवरी 2015 में इसका गठन किया गया। सहकारी संघवाद के सिद्धांत पे, है ना, पहले टॉप टू बॉटम अप्रोच था, बोला जाता है बॉटम टू टॉप अप्रोच है, ये सब बोल के यहाँ हटाया गया इसको। इनमें से कौन सी नीति आयोग की विशेष विंग नहीं है? तो नीति विंग जो है कि आयोग की विशेष थी नहीं है। नीति आयोग कहने का मतलब, नीति आयोग का नीति का मायने क्या है? तो बदलाव हेतु राष्ट्रीय संस्थान national institute for transforming India इसका है। तो नीति आयोग से ही हमको लग रहा है यहाँ सवाल पूछा जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे देखिए नीति आयोग के अध्यक्ष निम्न में से कौन है, ये तो चेंज हो गया होगा। अध्यक्ष, अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री होते हैं, चलिए ठीक है, उपाध्यक्ष में चेंज होते रहता है। लोक सेवा शब्द पहली बार कब प्रयोग में लाया गया था? ये जो आया था 1919 में आया। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से सवाल आपका शुरू हो गया। लोक सेवा क्षेत्र में व्हिटले काउंसिल की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो व्हिटले काउंसिल जो है 1999 में ही हुआ था। उसके बाद यहाँ संघ लोक सेवा आयोग राज्य की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सहमत हो सकता है। राज्यपाल की मांग और राष्ट्रपति की संस्तुति पर ही संघ लोक सेवा आयोग जो है राज्य की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आ सकता है। यानी कि अगर JPSC का औकात नहीं हो रहा है तो यूपीएससी किसके अनुमति से आ सकता है? तो राज्यपाल और राष्ट्रपति की अनुमति या उनके कहने से ही आ सकते हैं। विधि आयोग किस अध्यक्ष ने अपनी रिपोर्ट में समर्थन किया कि प्रत्येक उच्च न्यायालय के एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्य के होने चाहिए ताकि अपने राज्य को प्रभावित ना करें? न्यायाधीश एच आर खन्ना। बोले कि अपने राज्य का है तो फिर अपना राज्य के लोगों को प्रमोट मतलब भेदभाव कर सकता है, जो अपना आदमी होगा उसको उसके पक्ष में निर्णय देगा, इसलिए बोला दूसरा राज्य का होना चाहिए। संवैधानिक दर्जे के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग है क्या है? एक ऐसा निकाय जो लोक सेवकों के प्रशिक्षण और पर्यवेक्षण करता है। उसके बाद दिया गया है आधिकारिक भाषा आयोग किसकी अध्यक्षता में स्थापित किया गया है? तो बीजी खेर के अध्यक्षता में। किस समिति ने पहली बार लोक सेवा के लिए प्रशिक्षण की भूमिका का सुझाव दिया था? तो फुलटन, कि लोक सेवा को क्या मिलना चाहिए? प्रशिक्षण। तो देखिए ये जो है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का है। तो अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो आप समझ गए होंगे कि फायदा तो कुछ बहुत आपको होने वाला है। देखिए इस लिमिटेड टाइम में इरिटेशन तो होता है, इतना चीज़ को एक ही बार पढ़ना, क्या याद रहेगा नहीं रहेगा वो कभी-कभी हमको याद नहीं रहता है कि इतना पढ़ रहे हैं याद रहेगा भी कि नहीं, लेकिन हो सकता है कुछ क्लिक कर जाए। तो कुछ नहीं से अच्छा है कि थोड़ा बहुत आप पढ़ लीजिए। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोक सेवा आयोग के कार्यों की परिभाषा किया गया है? तो अनुच्छेद 320। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट सवाल कहाँ तक पहुंच गए? 150 तक। और चलिए 211 तक है। डाक द्वारा मतदान को कहते हैं क्या? परोक्ष मतदान, मतलब प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से। भारत का चुनाव आयोग निम्नलिखित में किसके से चुनाव नहीं के से जुड़ा हुआ है? तो चुनाव आयोग पंचायती राज नहीं करवाता, वो राज्य का चुनाव आयोग करवाता है। क्षेत्र के अनुसार भारत का कौन सा लोकसभा चुनाव क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो ये जो है लद्दाख जो है सबसे बड़ा क्षेत्र है। किसी दल को राष्ट्रीय दल के रूप में स्वीकृति तब मिलती है जब वह, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको ये बहुत डिटेल में आपको समझाना पड़ेगा, इसको आप खुद से पढ़ लीजिए या पढ़ ही देते हैं। चलिए देख रहे हैं, देखिए वहाँ पे आंसर भी सही नहीं दिया हुआ है। बोलता है कुल छः प्रतिशत उसको चार राज्यों में क्या होना चाहिए, मिलना चाहिए, या चार लोकसभा सीट जो है वो जीता रहेगा तब राष्ट्रीय अथी होगा। वर्तमान में क्या क्या है वो देख लीजिए, तीन चार कंडीशन देखने को मिल रहा है। यह लोकसभा अथवा विधानसभा के आम चुनाव में चार अथवा अधिक राज्यों में वैध मतों का छह प्रतिशत, मतलब चार राज्यों में चार स्टेट में अगर वैध मत का छह प्रतिशत अगर मत प्राप्त करते हैं और उसके साथ साथ चार सीट भी अगर आप जीतते हैं तो आपको नेशनल पार्टी का दर्जा मिलेगा। कोई दल राष्ट्रीय दल की मान्यता प्राप्त करेगा यदि वो लोकसभा में दो प्रतिशत के सीट को क्या करता है, जीत लेता है। अगर हंड्रेड परसेंट में दो सौ दो परसेंट अगर जीतेगा तो राष्ट्रीय दल। एक्चुअली इसको बहुत डिटेल से हम कवर किए हैं JSSC कि जो स्पेशल जीएस जो बताया गया उसमें पंचायती राज ये सबको, लेकिन फिर भी क्या कीजिएगा, अभी आप हम कह भी नहीं सकते उसको जाके आप देख लीजिए। चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल का अगर चार स्टेट में उसको स्टेट पार्टी का दर्जा मिला है तो भी वो नेशनल पार्टी बन सकता है। इतना प्रेशर में ये ले ही रहा है कि कुछ कहना नहीं। भारत का उपचुनाव आयुक्त कौन है, तो ये चेंज होते रहेगा। आ, कौन सा अनुच्छेद लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाने और निलंबन से संबंधित है? तो लोक सेवा आयोग के सदस्य को हटाने और निलंबन से संबंधित है अनुच्छेद तीन सौ सत्रह। संविधान के अनुच्छेद 41 के प्रावधान के अनुसार निम्न में से कौन सा विकलांगता राज्य की आर्थिक क्षमता अनुसार सार्वजनिक सहायता की मांग करती है? तो ये होगा अवांछित इकाइयों के मामले में। एक नई अखिल भारतीय सेवा की शुरुआत की जा सकती है, कौन कर सकता है? संविधान 300 के अनुच्छेद 312 के अंतर्गत एक प्रस्ताव लाएगा और ये कहां लाएगा? राज्यसभा में, तभी हो सकता है, बिना राज्यसभा का अनुमति का नहीं होगा। कौन सा अनुच्छेद विधायिका को चुनाव विवादों के निपटाने के लिए प्राधिकरण स्थापित करने के शक्ति यहाँ पे प्रदान करता है? तो यहाँ पे 324 जहां तक 323 बी दिया गया है, 323 बी, 324 में निर्वाचन आयोग के बारे में बात किया गया। 323 भी बोलता है कि विधायिका को चुनाव विवाद को निपटाने के प्राधिकरण एक ट्रिब्यूनल गठन करने का यहाँ पे शक्ति देगा 323 बी। 24 में संविधान निर्वाचन आयोग का बात किया गया। चलिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रांतीय लोक सेवा का गठन है के बारे में, तो प्रांतीय और लोक सेवा दो सौ तीन सौ सत्रह में ही है आपका, 317 नहीं, वहां तो लोक सेवा की थी 315 में प्रांतीय और यूपीएससी और JPSC दोनों साथ में है। भारतीय संविधान की सांचवीं अनुसूची में खाली स्थान का प्रावधान किया गया है, तो यहाँ पे केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का प्रावधान होगा कि केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची ये है। तो केंद्र में कितना यहाँ पे दिया गया है आपका, संघ सूची में 100, राज्य सूची में इकसठ और समवर्ती में बावन। आपात उपबंध संविधान के संशोधन, तो यहाँ पे है देखिए आपात इमरजेंसी में क्या है, भारत के राजनीतिक दल में दल बदल की बुराई को किस संशोधन के द्वारा रोका गया था? तो बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा रोका गया कि आप जो है आप चुनाव लड़ने के बाद इधर उधर नहीं जा सकते हैं। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को संयुक्त राष्ट्रीय आयोग के किस संशोधन के अंतर्गत दो अलग निकायों में बांटा गया है? तो अनुच्छेद जो हो जाएगा वो आपका 89 के तहत यहाँ पे हो जाएगा, सॉरी संविधान संशोधन 89 के तहत ये आएगा। तो इस तरह से आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा, ठीक ना। चलिए अब नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग सवाल देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 163 देखते हैं। अब चलिए ख़त्म होने ही वाला है पॉलिटी। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम का आधार निम्न में से कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका अनुच्छेद 40, क्योंकि नीति निर्देशक तत्व में कहा गया है पंचायती राज को बढ़ावा देना है। जीएसटी संवैधानिक संशोधन विधेयक को राष्ट्रपति की सहमति कब प्राप्त हुई? तो ये तो डेट याद होना है, 8 सितंबर 2000, 2000 क्या लिखा है, 2000 यहाँ पे 16 होना चाहिए, क्या लिख दिया है 2016, चलिए ठीक है। संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत सहकारी समितियों को संवैधानिक स्थिति की सुरक्षा प्रदान किया गया राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के तहत संतानवे संविधान संशोधन, ये इस तरह से दिया गया है। तो एक राज्य के नीति निर्देशक ने भाग नौ का ही यहाँ पे क्या किया गया है, जोड़ा गया है। मिनर्वा मिल मामला किस संविधान संशोधन से संबंधित है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन से मिनर्वा मिल मामला जो है वो संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, संविधान संशोधन के कार्य की समीक्षा के लिए राष्ट्रीय आयोग की स्थापना का गठन कब किया गया था? 2000 में। आपातकाल में संसद लोकसभा का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? तो एक बार में एक साल के लिए बढ़ा सकती है। भारत में नए राज्य के निर्माण के लिए भारत के संविधान के किस अनुसूची का एक तरह से एक संशोधन करना होगा? प्रथम अनुसूची में राज्यों का नाम है इसलिए उसी में करना होगा। विविध में देख लेते हैं, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग मंत्रालय किससे संलग्न है? तो संस्कृति मंत्रालय से संलग्न है। उसके बाद है दूसरे प्रशासनिक आयोग की कौन सी प्रतिवेदन ने भारत में सुशासन की बाध्यताओं को ना की पहचान की है? तो ये आपका नागरिक केंद्रित प्रशासन शासन केंद्र बिंदु करके यहाँ पे दिया गया है। नेक्स्ट सवाल यहाँ पे हम लोग देखते हैं, सभी प्रकार के सामाजिक विभेदन का उन्मूलन मानवाधिकार की किस पीढ़ी के अंतर्गत आता है? तो तीसरी पीढ़ी के अंतर्गत आता है। प्रथम मोदी सरकार में भारत के गृह मंत्री कौन थे? तो गृह मंत्री जो थे राजनाथ सिंह हैं, अभी है ना अमित शाह जी हैं। केंद्र सरकार के स्तर पर शहरी विकास मामलों की देखभाल करने वाले मंत्रालय का निम्नलिखित में कौन सा सही अधिकृत नामकरण है? तो इस तरह से आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय हो जाएगा। ये बैकलॉग का एग्जाम में हुआ था जो 2018 में हुआ था। सीमा चौकसी प्रबंधन किस संघ मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये आता है गृह मंत्रालय के अंतर्गत। तो इस तरह से सीमा चौकसी प्रबंधन गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और ये जो केंद्रीय स्तर सरकार के स्तर पर शहरी विकास मामलों का देखभाल करना होता है तो आवास शहरी मामले। किस देश में सबसे पहले साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी? तो रूस में साम्यवादी 1917 में हुआ था। और इसी से प्रभावित होकर हम लोग जो है समाजवादी एक तरह से कहिए पंचवर्षीय योजना को लागू भी किए थे समाजवादी प्रावधान। 77 में बोलता है भारत सरकार के किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय विरासत शहर विकास और उन्नति योजना का शुभारंभ किया है? तो ये जो होगा शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा होगा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की रैंक क्या है? तो 4 सितारा। यहाँ पे इस तरह के भी प्रश्न ये विविध में है इसलिए कुछ भी पूछ रहा है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव अधिकारों के विश्वव्यापी घोषणा कब की गई? ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे 10 दिसंबर 1948 को यहाँ पे ये आपको दिया जाता है। उसके बाद है लैटिन अमेरिका का कौन सा देश सर्वप्रथम नाटो का सदस्य बना था? तो कोलंबिया जो है वो नाटो का सदस्य यहाँ पे बना था। यूएनएससी का तात्पर्य क्या है? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है, जिसके हम लोग जो है सदस्य बनने का पूरा प्रयास करें, लेकिन अभी तक सदस्यता मिला नहीं है। भारतीय लोक प्रशासन का संस्थान कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। निदेशालय राज्य प्रशासन में है क्या? तो कार्यकारी। देखिए सचिवालय नीति बनाता है, निदेशालय डायरेक्टरेट जो होता है वो क्या करता है, उस नीति को लागू करवाता है। विश्व में बेसिक डेमोक्रेसी मूल लोकतंत्र शब्द किसका, किसने प्रयोग किया था? तो अयूब खान के द्वारा ये किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारत में धार्मिक समुदाय का अवलोकन, समुदाय समुदायों का अवलोकन करे करके यहाँ पे दिया गया है। अल्पसंख्यक समुदाय की पहचान किसको दी गई है? तो अल्पसंख्यक में यहाँ पे सिख भी आएंगे, बौद्ध भी आएंगे, ईसाई भी आएंगे, पारसी भी आएंगे, सभी आएंगे यहाँ पे। तो एक दो तीन चार सभी डी ऑप्शन होना चाहिए। चलिए उसके बाद है कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं है, इसका निर्धारण कौन करते हैं? लोकसभा के स्पीकर करते हैं। इसलिए कोई अगर बैकडोर से अगर कहा जाता है एंट्री करवाना है तो आपको उसको धन विधेयक बना दीजिए, वो उसके बाद क्या हो जाएगा, राज्यसभा से अनुमति लेने का कोई जरूरी ही नहीं पड़ेगा। बहुत ज़्यादा चौदह दिन तक रख सकता है, उसके बाद क्या करेगा, उसके बाद तो पास माना जाएगा। भारत के पहले लोकपाल कौन थे? तो न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ये चेंज हो चुके हैं, छोड़ दीजिए। निम्नलिखित में कौन सा वाद जमींदार व्यवस्था, जमींदारी व्यवस्था से संबंधित है? कामेश्वर सिंह बनाम यहाँ पे आपका बिहार राज्य दिया गया है। फिर रमेश थापर बनाम यहाँ पे दिया गया है आपका मद्रास राज्य करके यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपका दिया गया है यहाँ पे ये जो है आपका मोतीलाल बनाम उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल बनाम यहाँ पे आपका दिया गया है पश्चिम बंगाल बनाम सुबोध गोपाल। तो इस तरह से इसमें कौन सा ही आंसर होगा ये आपको पूछा जा रहा है। ऑप्शन जो है वो नीचे देखने को मिल रहा है कि दो और चार है, एक दो तीन चार है और एक दो है और उसके बाद एक दो तीन करके यहाँ पे दिया गया है। तो इसमें आपको सही आंसर बताना है कि आखिर यहाँ पे सही आंसर आखिर होगा क्या। तो ये जो है सही आंसर इसका कहीं चारों में तो दिख नहीं रहा है, देखते हैं इसमें सही आंसर दिया गया है। स्टार मार्क लगा हुआ है। कामेश्वर सिंह बनाम बिहार राज्य जो है पश्चिम बंगाल बनाम सुबोध गोपाल राय जमींदारी व्यवस्था से संबंधित है, परंतु उचित विकल्प ना मिलने के कारण आयोग ने इसका छोड़ दीजिए, ऐसा भी काम होते रहता है। सुशासन के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा सत्य नहीं है? तो यहाँ धार्मिक भावुकता जो है वो सुशासन के संदर्भ में नहीं है। संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे हम लोग मनाते हैं 26 नवंबर को। क्यों? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हो गया था, लेकिन 26 जनवरी के लिए हम लोग इंतजार कर रहे थे। निम्नलिखित में किस राज्य ने 1970 में लोकायुक्त अधिनियम को पारित किया गया था तो महाराष्ट्र में। निम्न में कौन सुशासन की विशेषता नहीं है? तो लाल फीता सही सुशासन की विशेषता नहीं है। मुख्य नियंत्रक और लेखा परीक्षक अपने ऑडिट रिपोर्ट निम्न में से किसे सौंपते हैं? तो ये जो है अपना राष्ट्र संसद राष्ट्रपति को यहाँ पे सौंपेंगे, राष्ट्रपति को सौंपेंगे, बिल्कुल राष्ट्रपति को ये सौंपेंगे। रिपोर्ट जो है कैग अपना रिपोर्ट राष्ट्रपति को ही देते हैं, फिर राष्ट्रपति संसद में रखते हैं। मानवाधिकार सुरक्षा अधिनियम 1993 को किस वर्ष संशोधित किया गया था? तो 2006 में। किस वर्ष भारतीय सरकार ने विभागों का नाम बदलकर मंत्रालय किया था? तो 1947 में। सातवें केंद्रीय वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो ये हो जाएगा अशोक कुमार माथुर। जमीनी स्तर पर योजना पर विशेषज्ञ समिति का अध्यक्ष कौन है? तो वी रामचंद्रन। निम्नलिखित कैबिनेट समितियों में कौन सी एक अब कार्यात्मक नहीं है? प्राकृतिक आपदाओं के प्रबंधन की कैबिनेट समिति। नेक्स्ट अब क्या है? 199। 200 किस आयोग ने भारत में पद वर्गीकरण प्रणाली को अपनाने की सिफारिश की है? तो यहाँ पे सी हो जाएगा प्रशासनिक सुधार आयोग। प्रधानमंत्री नेहरू ने उन्नीस सौ तिरपन में राज्य के भाषाई आधार पर पुनर्गठन के अध्ययन के लिए एक समिति का गठन किया। वह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ये फजल अली के नेतृत्व में हुआ था। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष किसे किसे नियुक्त किया जा सकता है? तो ऐसा व्यक्ति जो न्यायाधीश रह चुका है उसको नियुक्त किया जा सकता है। उसके बाद अगला है कैबिनेट सचिवालय किस वर्ष जो है अस्तित्व में आया? तो कैबिनेट सचिवालय जो है देता है उन्नीस सौ सैंतालीस में अस्तित्व में आया था। वही ना होगा उन्नीस सौ सैंतालीस जो है, हाँ उन्नीस सौ सैंतालीस ऑप्शन बी। चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट है, अब लास्ट पेज है यहाँ पे, ये पेज खत्म हो जाएगा फिर समाप्त हो जाएगा। आखिरकार राज्यसभा ने विसल ब्लोअर अधिनियम कब पारित किया? तो 2014 में। इससे संबंधित एक पिक्चर भी आया था। किस अनुच्छेद के तहत संसद सार्वजनिक सेवाओं की भर्ती को नियंत्रित कर सकती है? तो ये जो दिया गया है आपका ऑप्शन ए 309 के तहत। उसके बाद दिया भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिजोरम को विशेष प्रावधान मिला हुआ है? तो अनुच्छेद 371 जी के तहत। भारत राज्य के परिसीमन की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? तो अनुच्छेद 3 में यहाँ पे परिसीमन की व्यवस्था अनुच्छेद 3 में किया गया है। ठीक है, नए राज्यों के बनने के बारे में प्रावधान होगा उसको बोला गया। चलिए उसके बाद है बयासी में है लोकसभा के सीट वगैरह का परिसीमन है। वर्तमान में भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो देखिए ऐसा प्रश्न तो नहीं आना चाहिए कि ऐसा अनुच्छेद है। तीन सिंपल सा है कि बारह अनुसूची और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद बदलते रहता है, संविधान संशोधन हो गया कम बेसी होते रहता है, उसमें आपको नहीं जानना। मूल रूप से क्या है वो याद रखिए, तीन सौ पंचानवे और आठ अनुसूची जिसमें बारह अनुसूची चेंज हो चुका है, पंचानवे अनुच्छेद में संशोधन होते रहता है, उसमें नहीं जाना है। मूल भारतीय संविधान में कितने भाग, फिर से वही चीज है यहाँ पे बाईस भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां।
विषय आपराधिक कानून और प्रक्रिया शामिल है तो समवर्ती सूची में। लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस राज्य के मुख्यमंत्री को लोकायुक्त के अधिकार क्षेत्र में नहीं शामिल किया गया? तो राजस्थान के नथी में किया नहीं गया। और इस तरह से हम लोगों का पॉलिटी जो है वो समाप्त हो जाता है। अब चलिए सबसे जो इम्पोर्टेंट एक तरह से कह सकते हैं इसमें जो हम लोगों का सेक्शन है इकोनॉमिक्स, उसको अभी हम छोड़ रहे हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा करंट से रिलेटेड है और दस क्वेश्चन है। SCIENCE और टेक्नोलॉजी को यहाँ पे हम देख रहे हैं जिसमें जनरल SCIENCE जो है वो छः क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट में छः क्वेश्चन है और इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से तीन प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। मतलब कुल मिला के पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और इस तरह से यहाँ पे हम लोग जो हैं इसके भी लगभग 200 प्लस क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। जैसा कि शुरुआत में ही कहा गया, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन का यहाँ उम्मीद नहीं कीजिएगा, हो सकता है कहीं पे हमको बोलने में मिस्टेक भी हो रहा है थोड़ा बहुत, लेकिन आप समझ पा रहे हैं एक ही दिन में सारा चीज़ को रिकॉर्ड करना। C N T S P T भी आज ही रिकॉर्ड हो रहा है, सारा वीडियो आपको तेरह मार्च को मिल जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे इसको भी आज ही हम रिकॉर्ड कर रहे हैं और ये भी तेरह मार्च को अपलोड हो रहा है। आप पता नहीं कब देख रहे हैं, उसका हमको कोई आइडिया नहीं है, लेकिन ये रिकॉर्ड जो है एक ही दिन सारा हो रहा है, पूरा दिन भर से रिकॉर्डिंग चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा हो सकता है परेशानी हो रहा है। पानी आयनिक लवण लवण का सुविलायक है, क्यों? क्योंकि इसका द्विध्रुवीय आघूर्ण से अधिक है। चलिए SCIENCE से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड अभी नहीं जाएंगे क्योंकि ये SCIENCE को अगर बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन हम करेंगे तो पच्चीस छब्बीस क्वेश्चन में ही एक घंटा बीत जाएगा और यहाँ एक आध घंटा में हमको दो सौ प्रश्न को बताना है, केवल इसलिए आंसर बता रहे हैं, एक आइडिया आ जाएगा कि किस तरह के प्रश्न आ चुके हैं। प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में क्या है? तो दूरी का इकाई है 9.4 point four into ten to the power पंद्रह मीटर इसका होता है। असमान सदिश की न्यूनतम संख्या जो शून्य परिणाम दे सकती है वो क्या दिया गया है? तीन दिया गया है। इस सबको अभी हम लोग फिलहाल नहीं निकालेंगे। विद्युत धारा को नापने वाला उपकरण क्या है? तो ये एमीटर है। अभी हम लोग कैलकुलेशन में नहीं जाएंगे, ये सब नहीं, सिंपली जो आ रहा है क्वेश्चन जो कि याद हो सकता है इस लिमिटेड टाइम में वही सब है। समुद्र की गहराई नापने के लिए हम लोग क्या चीज का यूज करते हैं? फाइदोमीटर। नैनोमीटर मतलब होता है ten to the power nine. विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? तो कूलम होता है। उसके बाद दूसरा है यांत्रिकी, ऑटोमोबाइल के हाइड्रोलिक ब्रेक का कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो पास्कल का नियम। दूसरा प्रश्न हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पे देखते हैं कौन सा यहाँ पे है, बादल और वायुमंडल का तैरना किस कारण से होता है? तो शांतता, विस्कोसिटी के कारण यहाँ पे वो तैरता है। निम्नलिखित में कौन जड़ता के नियम को सही बताता है? तो यहाँ पे जड़त्व का नियम न्यूटन का प्रथम नियम बताता है कि जो जिस अवस्था में वो इसी अवस्था में रहना पसंद करता है। वेग समय के ग्राफ का ढलान क्या दर्शाता है? तो ये त्वरण को दर्शाता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये आप ग्राफ में देख सकते हैं कि वेग और जो समय है, मतलब पर सेकंड जो स्पीड आपका बढ़ रहा है वही तो त्वरण है, एक्सेलरेशन है, एक्सेलेरेटर जो आप खींचते हैं अपने गाड़ी में। वर्तमान वातावरण में प्रकाश का विवरण निम्नलिखित में किस वजह से होता है? तो प्रकाश का विसरण, सॉरी यहाँ पे विसरण मतलब क्या होता है? घुलना, तो धूलकण से यहाँ पे होता है। उसके बाद दिया गया लेजर का पूर्ण रूप क्या है? तो light amplification by stimulated emission of radiation.
चलिए, सामान्य स्त्रियों की आवाज का तारतत्व क्या होता है? पुरुष की तुलना में यहाँ पे पिच जो होता है हाई होता है, इसलिए थोड़ा सा उन लोगों का आवाज जो है ज्यादा चुभता है। जैसे कि हम बोलते हैं ना, बाघ का पिच जो है वो कम है, लेकिन आपका मच्छर का पिच जो है हाई है, इसीलिए बाघ का आवाज बर्दाश्त हो जाएगा, मच्छर का नहीं होता है। यदि हवा का तापमान बढ़ता है उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या होगी? बढ़ेगी। तापमान बढ़ेगा, जलवाष्प को ज्यादा ग्रहण करेगा। पानी में भरी डॉट लगी बोतल जमने पर टूट जाती है, क्यों? क्योंकि उसका जो आयतन है, वॉल्यूम है, बढ़ जाता है। क्रायोजेनिक विज्ञान संबंधित है तो निम्न ताप से ये क्या है, संबंधित है, रॉकेट वगैरह में यूज किया जाता है। बर्फ जमी झील के अंदर मछलियां जीवित रहती है, क्यों? क्योंकि नीचे का पानी जो होता है जमता ही नहीं है। परम शून्य ताप है तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस जो है परम शून्य, यहाँ क्या दिया, सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम, सैद्धांतिक रूप से वही है माइनस दो सौ तिहत्तर केल्विन जो है वो सैद्धांतिक, उससे कम हो ही नहीं सकता, वही परम शून्य क्या है, ताप है। तो इस तरह से सॉरी जीरो डिग्री केल्विन माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। न्यूनतम तापमानों के अध्ययन क्रायोजेनिक का अनुभव होता है तो किसमें होता है? अंतरिक्ष यात्रा में, शल्य क्रम में और चुंबकीय प्रोस्थापन में। उसके बाद यहाँ पे दिया गया प्रकाश से प्रकाश उत्सर्जक डायोड के कार्य करने का सिद्धांत है तो विद्युत संप्रेरित करके यहाँ पे दिया गया है। लाइट इमिटिंग डायोड जो है वो मतलब क्लास ट्वेल्व का है, वैद्युत संवैद्युतिकी के सिद्धांत पे कार्य करता है, ऐसा दिया गया है। दूरदृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को कठिनाई होती है, क्या चीज? पास की वस्तु स्पष्ट रूप से देखने का, तो नाम है जैसा दूरदृष्टि दोष, तो दूर का दिखता है, नजदीक का नहीं दिखता है। चलिए यहाँ है थ्री डी फिल्म देखने के लिए चश्मे में प्रयोग होता है तो पोलेराइड चश्मा का, जो पिक्चर में आप जानते गए, गए होंगे तो देखे होंगे, पोलेराइड चश्मा का वहाँ पे अथी होता है। कार चलाते समय अपने पीछे यातायात देखने के लिए मतलब बैक डोर, बैक मिरर के तौर पे हम कौन सा है, उत्तल है, बड़ा चीज को छोटा रूप में दिखाता है। डॉक्टर द्वारा रोगी के व्यक्ति के पेट के आंतरिक परीक्षण के लिए पूर्ण आंतरिक परिवर्तन है ताकि घुमा फिरा के भी वो आपका अंदर का चीज देख सकता है। उचित रीति से कटे हीरे की असाधारण चमक का कारण क्या है? तो पूर्ण एक तरह से कहिए उच्च अपवर्तनांक सूचकांक, वहाँ जो है वो बहुत ज़्यादा लाइट जो है वो मुड़ता है, इसका अपवर्तनांक जो है 2.42 आपका देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे दिया है सूर्य के प्रकाश में कौन सा रंग नहीं होता है? तो सफेद नहीं होता, सबके मिलने से सफेद हो जाता है। यहाँ पे प्रकाश की गति किस के बीच जाते हुए न्यूनतम होगी? तो कांच में जाते हुए क्या होगी, न्यूनतम होगी। बाकी ये जो ऑप्शन है निर्वात जल और वायु के तुलना में। उसके बाद प्रकाश की गति कितना होता है? तो प्रकाश का गति होता है तीन गुना दस का पावन आठ मीटर प्रति सेकंड। याद रखिएगा मीटर प्रति सेकंड में होता है, तीन किलो, तीन लाख किलोमीटर हम लोग पर सेकंड करते हैं। खिलौना में उपयोग किया जाने वाला एलईडी जो होता है वो क्या उत्सर्जन करता है? तो अवरक्त किरण जो होता है, इंफ्रारेड जो होता है वो उत्सर्जन करता है। नेक्स्ट सवाल को यहाँ पे हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा विद्युत चुंबकीय विकिरण टेलीविजन के दूरस्थ नियंत्रण के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो अवरक्त किरण जो है वो लाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है? तो पराध्वनिक तरंग जो है विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है। डायनामो का काम क्या है? तो डायनामो का यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है, बदलता है, डीसी में बदलता है। रेक्टिफायर का क्या काम है? तो रेक्टिफायर एसी को डिश धारा में यानी एसी को डीसी में क्या करता है, बदलता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है नेक्स्ट दिया गया है आधुनिक एवं परमाणुक भौतिकी, पोटेशियम ग्रेफाइट एवं कैल्शियम ग्रेफाइट का सामान्य उप-, उपयोग निम्नलिखित में कौन दर्शाता है? तो सुपर कंडक्टर ये दर्शाता है। पोटेशियम ग्रेफाइट और कैल्शियम ग्रेफाइट का उपयोग ज्यादातर सुपर कंडक्टर के रूप में होता है, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। कौन सा सबसे बड़ा आ, आ, मतलब स्थिर तत्व है बोल रहा है, तो यहाँ पे पोलोनियम जो है, पोलोनियम नहीं है, लेड जो है स्थिर है, बाकी जो है ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। अल्बर्ट आइंस्टाइन को किस असामान्य कार्य के लिए जाना जाता है? तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए है कि यहाँ पे धातु है, जैसे हम लोग सौर ऊर्जा पैनल बनाते हैं ना कि वो यहाँ प्रकाश पड़ेगा तो इससे इलेक्ट्रॉन जो है बाहर निकलते हैं और इलेक्ट्रॉन जो बाहर निकलेंगे इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को ही विद्युत धारा कहते हैं, ये सब सारा चीज है। एस एल वी थ्री क्या है? तो ये एक क्या है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, जिसमें सैटेलाइट यानी उपग्रह को हम लोग लॉन्च करते हैं, यानी गाड़ी की तरह काम करता है। खगोलिकी और गुरुत्वाकर्षण से संबंधित तारे का रंग का सूचक है, उसका ताप के बारे में वो क्या करता है बताता है। फिर है गुरुत्वाकर्षण जी का मान क्या होता है? तो ध्रुवों पर विशेषकृत की अपेक्षा ज्यादा होता है। कहने का मतलब ध्रुव में ज्यादा और विषुवत रेखा में कम होता है। कारण इसका होता है कि विषुवत रेखा में त्रिज्या जो होता है वो आपका ज्यादा होता है। तो इस तरह से ये आप याद कर सकते हैं। उसके बाद है आप गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार किन्हीं दो पिंड के बीच का आकर्षण जो होता है वो किसके होता है, उसके द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती और वेग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। पृथ्वी पर वस्तु का भार जो होता है, पृथ्वी पर वस्तु का भार, अच्छा चंद्रमा का यहाँ पे जो होता है वो छह गुना होगा, पृथ्वी पर बोल रहा है वस्तु का भार, चंद्रमा पर उसके भार के छह गुना, मतलब चंद्रमा में अगर एक किलो है तो यहाँ पे आपको छह किलो लगेगा। वो चीज उल्टा करके यहाँ पे दिया है, ऑप्शन ए सही होना चाहिए जहां तक हमको लग रहा है। चलिए तो ऑप्शन ए ही है, उल्टा करके यहाँ पे दिया है इसलिए दिक्कत हो रहा था। यदि दो वस्तुओं का द्रव्यमान दोगुना कर दिया जाए तो उसके बीच का बल का क्या अति होगा? तो बल बराबर आप देख रहे हैं गुरुत्वाकर्षण, तो द्रव्यमान को दोगुना कर दिया जाए तो फिर क्या होगा? यहाँ पे इनमें से कोई नहीं होगा, मतलब यहाँ पे ना तो अपरिवर्तित रहेगा, ना दोगुना होगा, ना चार गुना होगा, सीधा सा मतलब है यहाँ पे, ठीक ना। किसी पिंड का अधिकतम भार कहाँ होता है? तो निर्यात में अधिकतम भार वायु में होगा, जल में होगा, हाइड्रोजन में होगा, निर्वात, निर्वात में होगा, बाकी सब तो वो एक तरह से कह सकते हैं वो आपका भार को अथी करेगा, है ना, कम करेगा। सापेक्षता सिद्धांत का आविष्कार कौन किए थे? तो अल्बर्ट आइंस्टाइन ही सापेक्षता का सिद्धांत यहाँ पे दिए हुए थे। पैंतालीस है, छियालीस है, किसी इलेक्ट्रॉनिक घड़ी में लोलक घड़ी के समतुल्य ऊर्जा होता है तो क्रिस्टलीय दोलित्र, दोलित्र करके यहाँ पे दिया गया है। रसायन CHEMISTRY हम लोग देख लेते हैं, फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए कौन सा गैस का यूज होता है? एसिटिलीन का होता है। दूध का सफेद रंग होना किसके लिए है? कैसीन के लिए है। देश की 29 राज्यों और 6 संघ राज्यों के क्षेत्र के 312 शहर कस्बों अनाजित सरकार राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता मॉनिटरिंग के अंतर्गत निम्नलिखित में किस मिश्रण को सभी जगह नियमित और मॉनिटरिंग चिन्ह करने के लिए किया गया है? तो यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड इसके लिए मॉनिटर किया जा रहा है, बस वही चीज़ है कि वायु में इसका मात्रा कितना है, तब हम ये पता करेंगे कि वायु प्रदूषण हो रहा है कि नहीं है। दूसरा यहाँ पे दिया गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं, हिग्स बोसन को इससे भी जाना जाता है, किससे? गॉड कण के, गॉड पार्टिकल के नाम से जानते हैं। छपाई में प्रयोग किया जाने वाला सही निम्नलिखित में किसके अपघटन से, किसके टूटने से प्राप्त होता है? तो मीथेन के टूटने से प्राप्त होता है। निम्नलिखित में कौन सी गैस पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है? तो क्लोरीन।
अगला है मच्छर क्वाइल में प्रयोग होने वाला पायरेथीन प्राप्त होता है किससे? बीजगणितीय पौधे से। तो इस तरह से बीजीय पौधे से। डायनामाइट के निर्माण में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ कौन है? तो ग्लिसराइल ट्राई नाइट्रेट जो है इसमें आपका डायनामाइट जो एक तरह से कह सकते हैं विस्फोटक बनाया जाता है। बुलेट प्रूफ जैकेट का निर्माण किस बहुलक से होता है? तो केवलर से होता है। उसके बाद है कृत्रिम रेशे के नाम से कौन जाना जाता है? तो रेयॉन को कृत्रिम रेशे के नाम से हम लोग जानते हैं। फिर है टेफ्लॉन क्या है? तो टेफ्लॉन जो है वो फ्लोरोकार्बन है। उसके बाद है प्राकृतिक रबड़ निम्नलिखित में से एक का बहुलक है, तो वो कौन सा है? आइसोप्रीन का बहुलक है प्राकृतिक रबड़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन में यहाँ पे आपका निम्नलिखित में कौन पायसी कारक है? तो यहाँ पे साबुन जो है वो पायसी कारक के बारे में यहाँ पे क्या किया जा रहा है, दिया जा रहा है। आगे देखते हैं रसोई गैस किसका मिश्रण है? तो रसोई गैस ब्यूटेन और प्रोपेन का क्या होगा, मिश्रण होने वाला है। निम्नलिखित में कौन सा कमरे के तापमान पर द्रव रूप में है? तो ये फ्रेसियम जो है कमरे के द्रव रूप में है। फिर है रासायनिक दृष्टि से सिंदूर क्या है? तो सिंदूर जो होता है वो आपका म्यूरिक ऑक्साइड शायद है, म्यूरिक सल्फाइड होना चाहिए। देखते हैं क्या है, बी है, वही है म्यूरिक सल्फाइड। चलिए म्यूरिक सल्फाइड है। उसके बाद है गैल्वेनाइजेशन की प्रक्रिया में लोहे की कोटिंग के लिए यहाँ पे जस्ता का प्रयोग किया जाता है। गैल्वेनाइजेशन विद्युत के प्रक्रिया के द्वारा करते हैं। नाइट्रोजन की सामान्य संयोजकता कितनी है? तो सामान्य संयोजकता जो है इसकी बीन है, सॉरी तीन है। यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच इस तरह से ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे बनता है। पौधे के द्वारा ली जानी द्वारा ली जाने वाली नत्रजन का रूप है, वो जो नाइट्रोजन जो है वो है नाइट्रोजन किस रूप में लेता है? नाइट्रेट के रूप में। निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण पीतल का रंग हवा में फीका पड़ जाता है, तो हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण। उसके बाद यहाँ पे आपका दिया गया है क्या, उसको देख लीजिए, वाष्पीकरण का कारण क्या है? तो वाष्पीकरण का यहाँ पे कारण है ठंडा होना, ताकि आपका शरीर से जो है वाष्प होता है। तो वाष्प होने के लिए क्या होता है, आपका शरीर से तापमान खींचता है और तापमान आपका गिरते जाता है, ठंडा लगता है। न्यूक्लियस किसके बारे में बना, न्यूक्लियस किससे बना है? तो इनमें से कोई, अच्छा इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन इस तरह से दिया गया है, तो तीनों के मिलने से बनता है। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और सॉरी इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूक्लियस दिया गया, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है। चलिए ठीक है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन केंद्र में होता है, इलेक्ट्रॉन चारों ओर उसका चलता है। विषाक्त मस्टर्ड गैस है तो ये लिक्विड रूप में है, नाम में है गैस लेकिन लिक्विड रूप में देखने को मिलता है। आदर्श गैस मानते हुए समान तापमान पर दाब पर गैस को घनत्व का सही क्रम, मतलब कौन घनत्व जो है वो ज़्यादा है कम है, तो देखिएगा यहाँ पे दिया गया है हाइड्रोजन का घनत्व कम, उससे ज़्यादा मीथेन का, फिर नाइट्रोजन का, और सबसे ज़्यादा घनत्व जो है ऑक्सीजन का होता है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं।
धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया होने पर सामान्यतः कौन सी गैस निकलती है? तो इस तरह से यहाँ पे वो निकलेगा हाइड्रोजन। मोनोजाइट किसका अयस्क है? तो थोरियम का है। उसके बाद है जस्तेदार लोहे की चादरें जंग से बचती रहती है क्योंकि उसमें निम्नलिखित की परत विद्यमान है। तो यहाँ पे किसका परत है? यशद लेपन का यहाँ पे कहते हैं गैल्वेनाइजेशन, जो कि जस्ता का परत यहाँ पे किया। मोती के अवयव हैं तो कैल्शियम कार्बोनेट उसका एक कंपोनेंट होता है। चलिए यहाँ 74 तक हम लोग पहुंच गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नॉन स्टिकी फ्राइंग कढ़ाई में लेप लगा होता है, वो क्या लेप होगा? टेफ्लॉन लेप होगा। उसके बाद यहाँ पे सीयू का उसके अयस्क से निष्कर्षण किस विधि से किया जाता है? तो वो आपका हो जाएगा हाइड्रोमेटलर्जी से। निम्नलिखित में कौन अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ है? तो ये हो जाएगा आपका कांच, अक्रिस्टल है लेकिन ठोस है। मृत मछली से निकलने वाली दुर्गंध किन यौगिक के कारण होती है? तो अमीनो यौगिक के कारण यहाँ पे उसका दुर्गंध हम लोगों को आता है। 79 में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए करके यहाँ पे दिया है, अग्निशामक में खाने का सोडा का प्रयोग लाया जाता है, बिल्कुल सही है। शीशे के उत्पादन में बिना बुझे चूना का प्रयोग होता है, ये भी सही है। पेरिस और प्लास्टर जो है उत्पादन में जिप्सम का प्रयोग होता है, ये तीनों का तीनों स्टेटमेंट जो है वो से, से, मतलब सही है। निम्नलिखित में कौन सा सामान्य प्रशीतक है जिसको घरेलू प्रशीतरों, प्रशीतरों में प्रयुक्त किया जाता है? तो ये हो जाएगा आपका फ्रेओन हो जाएगा। उसके बाद है इनमें से किसको, मतलब रेफ्रिजरेशन के बारे में बात किया जा रहा है, इसमें किसको घनत्व के बढ़ते क्रम में रखा गया है। फिर से यहाँ पे घनत्व के बढ़ते क्रम में रखना है, तो हवा है उसके ज़्यादा घनत्व है पानी, फिर है शहद, फिर है लकड़ी, फिर है सबसे ज़्यादा घनत्व वाला लोहा। अल्फा कण क्या है? तो अल्फा कण एक ही क्या है आपका हीलियम का नाभिक है, लेकिन आवेशित होता है। दोनों यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो निकले हुए होते हैं, तो इस तरह से आवेशित हीलियम के कण होते हैं। आगे देखते हैं निम्नलिखित में कौन सा तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया गया था? टेक्नीशियम करके देता है। बॉक्साइट किस धातु का स्रोत है? तो बॉक्साइट से हमको क्या मिलता है? तो एल्युमिनियम मिलता है, जो बगड़ू पहाड़ जो लोहरदगा का फेमस है। विश्व में उपयोग में लाई जाने वाली प्रथम धातु कौन है? तो तांबा है प्रथम धातु। पोटेशियम ग्रेफाइट एवं कैल्शियम ग्रेफाइट का सामान्य उपयोग निम्नलिखित में कौन दर्शाता है? तो सुपर कंडक्टर दर्शाता है। तो निम्नलिखित में किस धातु और उसके अयस्क में मेल नहीं है? तो कौन धातु और अयस्क में यहाँ पे मेल नहीं है? ये लास्ट में यहाँ पे आंसर दिया होगा उसी को यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे आंसर नहीं दिया है। डोलोमाइट सोडियम का अयस्क नहीं है, इसका अयस्क कैल्शियम है, वो चीज़ दिया होगा। हमको लगा यहाँ चारों मिला होगा तो वही पढ़ देंगे तो काम चल जाएगा। तो डोलोमाइट यहाँ पे सोडियम, यहाँ पे कॉपर जो है कॉपर पायराइट होगा, जिंक कैलेमानाइट होगा, लीड गैलेना होगा, सोडियम का यहाँ पे डोलोमाइट यहाँ पे नहीं होगा। ये लास्ट वाला आंसर था गलत, तो इसलिए गलत ही बताना था। तो डोलोमाइट का सोडियम अयस्क नहीं होगा बल्कि कैल्शियम का ये अलग अयस्क है कौन? डोलोमाइट।
ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी जाती है? तो नियॉन और पारद यानी कि एच जी। निम्नलिखित में कौन सा सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है? तो आयोडीन रहता है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया हाइड्रोजन गैस का एक मूल ऑक्सीजन में अधिक में जब देखिए ये एक तरह से कहिए न्यूमेरिकल से यहाँ पे हम लोग नहीं बनाने जाएंगे। भारी जल का रासायनिक फार्मूला क्या है? तो डी टी ओ है भारी जल का। आवर्त सारणी में बाएं से दाएं पर धात्विक गुण जो है वो आपका घटता है। देखिए हम लोगों के चैनल में CHEMISTRY से रिलेटेड आपके पूरे चैप्टर दिए गए हैं, प्लस MCQ दिया गया, वहाँ अच्छे से समझाया गया। यहाँ पे इतना आपाधापी है कि क्या बताए क्या नहीं बताए वो तो हमको खुद नहीं समझ में आ रहा है अभी, लेकिन फिर भी हाँ कम से कम एक बार गुजरे हुए रहिएगा तो अगर ये सवाल कभी आपको दिख जाए तो हो सकता है आप जो है इसको ना छोड़ें, इसलिए हम ये बताने का प्रयास कर रहे हैं। अपने तरफ से जो भी प्रयास हो सकता है हम कर रहे हैं। लगभग सात है जल का पीएच मान। एक शुष्क सेल में निम्नलिखित में किन का इलेक्ट्रोलाइट की तरह इस्तेमाल होता है? तो अमोनियम क्लोराइड एवं जिंक क्लोराइड का। फिर है सिरका में पाया जाने वाला अम्ल एसिटिक अम्ल होता है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है आपका निम्नलिखित में कौन सा यौगिक लुईस अम्ल नहीं है? तो यहाँ पे एन एच थ्री जो है वो लुईस अम्ल जो है वो नहीं होगा। किसी रासायनिक प्रतिक्रिया जिसमें पदार्थ को उसके गलनांक से नीचे हवा की अनुपस्थिति में गर्म किया जाए उसको क्या कह सकते हैं? तो यहाँ पे उसको क्या कहा जाता है देख लेते हैं, नहीं पता है आंसर। यहाँ पे सी बोला जा रहा है, यानी कि कैल्सिनेशन के नाम से उसको जाना जाता है। एटम में न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो चैडविक के द्वारा किया गया था। ऑप्टिकल कौन निम्नलिखित में कौन सा ऑप्टिकली सक्रिय नहीं है? तो कौन है? गाइसिन जो है वो सक्रिय नहीं है। सूखी बर्फ क्या है? तो ये जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है वो सूखी बर्फ है। फिर यहाँ पे आपको दिया गया है ऊर्ध्वपातन क्या है? तो ऊर्ध्वपातन जो है ठोस का गैस में रूपांतरण जो है ऊर्ध्वपातन है। उसके बाद दिया गया निम्नलिखित में किसे पदार्थ की अवस्थाएं कहा जाता है, वो चीज़ आपको यहाँ पे दिया गया है। तो वो चीज़ यहाँ पे किसे पदार्थ की अवस्था है? ठोस, द्रव और गैस, यही चीज़ है, वही है हमको लगता है। लेकिन किसे पदार्थ की अवस्था कहा जाता है? ठोस, बर्फ और गैस, वही ठोस, द्रव, सॉरी पानी, बर्फ और गैस, ठोस इस तरह से दे रहा है। चलिए ठीक है, ऐसा भी होता है, लेकिन डास डी दे रहा है, क्या है भाई। अच्छा इनमें से कोई नहीं, ठोस द्रव गैस नहीं लिखा इसलिए ये मतलब ज़बरदस्ती गलती करवाने का विचार में है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 103 से, जो कि बायोलॉजी से संबंधित है, और ये याद कीजिएगा यहाँ कोई न्यूमेरिकल्स वगैरह या कॉन्सेप्ट ज़्यादा नहीं होगा। बोलता है निम्नलिखित में कौन प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक है? तो यहाँ पे मच्छर है, मलेरिया फैलता है। भारतीय जंतु विज्ञान सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो कोलकाता में है। शैल विज्ञान में किस वस्तु का अध्ययन किया जाता है? तो चट्टान, नाम ही है शैल। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, फूलों का अध्ययन को हम क्या कहते हैं? एथनोलॉजी के नाम से फूलों के अध्ययन को हम लोग जानते हैं। फिर नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन है कोशिका से है, एक जीवित कोशिका में किस ऑर्गेनल में हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाए जाते हैं? तो लाइसोसाइम में, खुद को ठीक कर लेता है, लाइसोसाइम यहाँ पे एंजाइम पाया जाता है, ऐसा यहाँ पे कहा जाता है। कोशिका की खोज सत्रह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक के द्वारा यहाँ पे किया गया था। उसके बाद यहाँ पे जीन एक खंड है, तो डीएनए का एक भाग है जीन, जो कि आपका एक तरह से कहिए जो भी इंफॉर्मेशन है उसको स्टोर करके रखता है। वाटसन और क्रिक किससे संबंधित है? डीएनए की संरचना से संबंधित है।
अगला प्रश्न है, डीएनए में नाइट्रोजिनस बेस एडेनिन के साथ जुड़ा होता है, तो ये डीएनए जब पढ़िएगा तो बहुत अच्छे से पता चलेगा। यहाँ पे डीएनए के नाइट्रोजन बेस एडेनिन से थाइमिन के साथ जुड़ा होता है, साइटोसाइनिन गुआनिन के साथ क्या होता है, जुड़ा होता है। एडेनिन, गुआनिन, साइटोसाइनिन और थाइमिन डीएनए में मौजूद चार ये एक तरह से तत्व है, नाइट्रोजनी क्षार है। लोहा इसमें से किसमें सर्वाधिक पाया जाता है? तो हरी सब्जी में आयरन पाया जाता है, जैसे कि आप कहते हैं ना साग उग खाना चाहिए। तो निम्नलिखित में क्या आयोडाइज्ड नमक में पाया जाता है? तो यहाँ पे पोटेशियम आयोडाइड पाया जाता है, आयोडीन का कमी को रोकता है। निम्नलिखित में किस विटामिन को हार्मोन भी कहा जाता है? तो विटामिन डी जो है हार्मोन भी कहा जाता है, जो कि सूर्य से आपको फ्री में मिलता है। एक कार्यशील महिला को प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? तो लगभग पैंतालीस ग्राम का प्रोटीन उसको ग्रहण करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है 116 है, निम्नलिखित में कौन सा विटामिन सूर्य के प्रकाश में त्वचा बनाता है? विटामिन डी वही चीज है। नेक्स्ट है, कुछ एंजाइम में नॉन प्रोटीन पदार्थ उसके कार्यशील के लिए आवश्यक होता है, जिससे जिन्हें हम निम्नलिखित में से किस नाम से जानते हैं? तो वो बी नाम से, कोफैक्टर के नाम से जानते हैं। फिर है निम्नलिखित में कौन सा प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है? तो मूंगफली है। उसके बाद यहाँ पे आपका दिया गया है आनुवांशिकी का विकास उन्नीस एक सौ उन्नीस में। सुनहरे चावल में बीटा कैरोटीन जीन कहाँ से आता है? तो ये डैफोडिल करके यहाँ पे दिया गया, वो याद कर लीजिएगा। गुणसूत्रों की वंशागत का सिद्धांत दिया गया था तो सूटन और बेवरी के द्वारा दिया गया था। राइबोजाइम्स होते हैं तो आरएनए राइबोसोमल के नाम से जाना जाता है। जीव जगत का वर्गीकरण, मनुष्य जो है वो क्या है, सजीव प्रजक है, यहाँ पे सजीव को जीवित देने वाले हैं। चलिए उसके बाद यहाँ पे दिया गया है क्या क्वेश्चन, उसको देखिए जल्दी जल्दी। पादप जगत से दिया गया है, कौन सा उपकरण पादप कोशिका को देखने के लिए उपयोग होता है? तो माइक्रोस्कोप है पादप कोशिका को। कार्क निम्नलिखित में किस पेड़ में प्राप्त किया जाता है? तो क्वेकस करके दिया गया। मूंगफली का अत्यधिक हानिकारक रोग है तो ये रोग है टिक्का करके रोग देता है मूंगफली में। कौन सा ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अंतर के लिए उत्तरदायी है? तो कोशिका दीवार। उसके बाद है जंतु जगत। पक्षी उड़ने के समय इधर उधर करने के समय गिरने लगता है, जिसे रोकता है, कौन रोकता है? पंख फैलाकर उसको रोकता है, मतलब पंख अगर अति करते हैं तो बैलेंस नहीं बनता है, पंख से बैलेंस बन जाता है। अगला सवाल है, निम्नलिखित प्राणियों में कौन सा अपने शरीर में जल का संग्रहण कर लेता है? तो ऊंट जो है जल का संग्रहण मरुस्थल में रहता है ना। निम्नलिखित में कौन सा पहला सफल क्लोन जंतु था? तो क्लोन बनाया गया था भेड़ का। निम्नलिखित में कौन सा सजीव अपनी त्वचा से सांस लेता है? तो मेंढक। निम्नलिखित में कौन कीट नहीं है? तो मकड़ी जो है वो कीट नहीं है। उसके बाद यहाँ पे ये देखता है, किस प्राणी के जीव द्रव्य में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है? तो केचुआ में हीमोग्लोबिन का विलय हो जाता है। पादप आकार क्या?
प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे प्रयुक्त करते हैं, क्या प्रयुक्त करते हैं? Carbon dioxide. फिर है निम्नलिखित में कौन सा टमाटर के लाल रंग के लिए उत्तरदायी है? तो लाइकोपीन जो है लाल रंग के लिए उत्तरदायी है। उसके बाद है ऑक्सीन क्या है? तो ऑक्सीन एक पादप हार्मोन है जो कि पौधे की वृद्धि के लिए यहाँ पे उत्तरदायी होता है। उसके बाद है मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? तो अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में वो स्पंदन करने लगता है। मानव कंकाल की स्थितियों स्थिति मतलब अस्थियों की संख्या कितनी है? तो ये जो है दो सौ छः है। कोशिका के आत्महत्या के थैले किसको कहते हैं? लाइसोसोम को कहते हैं। खुद को मार देता है और पूरे कोशिका को बचाने का प्रयास करता है। मानव रक्त में अल्कोहल कितनी प्रतिशत मात्रा में मृत्यु का कारण हो सकती है? तो अगर आपका अल्कोहल का मात्रा पाँच प्रतिशत है तो आप जो है मृत्यु, आपका मृत्यु हो सकता है, ऐसा यहाँ पे देता है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है मानव शरीर किस अंग में लसिका कोशिका बनती है? तो ये दीर्घ अस्थि में यहाँ पे बनती है, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। रक्त का पीएच मान क्या है? तो अम्लीय टाइप से ये, सॉरी क्षारीय टाइप से होता है, सेवन पॉइंट फोर होता है। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? तो एक सौ बीस और एक सौ, सॉरी, एक सौ बीस और अस्सी। तो इस तरह से यहाँ सिस्टोलिक एक सौ बीस है, डिस्टोलिक अस्सी है। मानव में लाल रुधिर कणिकाओं का जीवन काल होता है, क्या होता है? चार महीना होता है। उसके बाद यहाँ पे मानव रक्त की श्यानता का कारण है, तो कारण क्या है? रक्त में प्रोटीन जो है वो विस्कोसिटी का यहाँ पे कारण रहा है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है क्या, उसको देख लेते हैं। एक स्वस्थ मनुष्य के लिए शरीर का ताप होता है, क्या ताप होता है? तो ये देख लीजिए सैंतीस डिग्री सेल्सियस, अंठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट होता है, है ना। निम्नलिखित में कौन सा रक्त ग्रुप सबसे कम पाया जाता है? तो ओ नेगेटिव जो है सबसे कम पाया जाता है। दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम रेनिन और लैक्टेस मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु में लुप्त हो जाते हैं? तो यहाँ पे लगभग आठ वर्ष में वो लुप्त हो जाते हैं। बचपन में ये मात्रा ज़्यादा रहता है, क्यों? क्योंकि बच्चे जो है दूध पीते हैं। निम्नलिखित में कौन सा लार की सहायता से पचता है? तो स्टार जो है मुंह में लार की सहायता से पचता है। चलिए ये देख लिए, एक सौ अड़तालीस तक पहुंच गए, अब खत्म खत्म की ओर ही आ रहे हैं हम लोग। मानव शुक्राणु शुक्राणु में गुणसूत्र की संख्या कितनी है? तो तेईस यहाँ पे है। मानव में कितने क्रोमोसोम होते हैं? तो छियालीस है, तेईस दूनी छियालीस है। उसके बाद है यहाँ पे गुणसूत्र को ही क्रोमोसोम कहा जा रहा है। एंजाइम है, एंजाइम क्या है? एक प्रकार का प्रोटीन है कह सकते हैं, यहाँ पे दिया है। मानव रोग और उपचार, पेनिसिलिन की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो ये जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग पेनिसिलिन का टीका खोजे थे, एडवर्ड जेनर चेचक का। फिर है एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक सूक्ष्म जीव के वैज्ञानिक के जनक है, लुई पाश्चर रेबीज का टीका ये देते हैं, का खोज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक परिपक्व पुटक से अंडाणु के मोचित होने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो अंडोत्सर्ग के नाम से इसको हम लोग क्या कहते हैं, जानते हैं। कोबाल्ट सिक्सटी आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है, तो ये किसके लिए? गामा कैंसर के लिए ये सब होता है। तो इस तरह से यहाँ पे कौन सा रोग कवक का कारण होता है? तो त्वचा का जो होता है दांत खुजली सब होता है वो कवक। एड्स विषाणु के सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा क्या है? तो जीडो जिडोवुडीन करके दिया जाता है। तो ये जो है एंटी रेट्रो वायरल दवा के रूप में ये जाना जाता है, एड्स के लिए प्रयोग किया जाता है। आयोडीन युक्त नमक उपयोगी होता है, क्यों? क्योंकि थायराइड ग्रंथि को ये क्या करता है, नियंत्रित करता है। रतौंधी किसकी कमी से होती है? ये विटामिन ए के। तो यहाँ पे दिया गया रतौंधी जो है विटामिन ए के, बी से सी से क्या होता है, स्कर्वी, डी से रिकेट्स और बी वन से बेरी बेरी होता है। चिकनगुनिया रोग किसके द्वारा फैलता है? तो एडीज मच्छर के द्वारा चिकनगुनिया रोग फैलता है। डेंगू बीमार फैलता है, तो डेंगू जो होता है वो किसके द्वारा फैलता है? वायरस के द्वारा यहाँ पे फैलता है और एडीज मच्छर के काटने से ये वायरस क्या होते हैं, फैलते हैं। तो डेंगू बीमारी के बारे में दिया गया। प्लेटलेट्स ये सब कमी हो जाता है, दिमागी बुखार के तौर पे जानते हैं, जब हो जाता है पूरा शरीर को तोड़ देता है, ये तो आप जानते होंगे। दंत क्षय का कारण क्या है? तो ये बैक्टीरियल संक्रमण जो है वो दंत क्षय आपका करता है। पीला बुखार निम्नलिखित में किससे ये फैलता है? तो जल से, वायु से और घरेलू मिट्टी से सबसे फैलता है। थैलेसीमिया एक वंशानुगत बीमारी है जो निम्नलिखित को प्रभावित करती है, तो ये क्या है? तो खून से संबंधित है। श्वसनांग से संबंधित बीमारी सही है, तो इन्फ्लुएंजा जो है श्वसनांग से संबंधित बीमारी है। नेक्स्ट है, किसी सूक्ष्म जीव के द्वारा हेपेटाइटिस बी की बीमारी होती है, वायरस। तो हेपेटाइटिस बी जो होता है वायरस से होता है। चलिए, तो हेपेटाइटिस बी नाम वायरस है, उसी से बीमारी हो रहा है। निम्नलिखित में कौन सा प्रदूषण तत्व जो जलाशयों में पाया जाता है मिनी माता बीमारी का मुख्य कारण है? और इस तरह से यहाँ पे ये मरकरी है। इंसुलिन में निम्नलिखित में कौन सा धातु मौजूद है? तो जस्ता। उसके बाद यहाँ पे दिया है कोलेस्ट्रोल ए है, एक क्या है? एस्टेरॉयड है कोलेस्ट्रोल। उसके बाद है इंसुलिन क्या है? तो इंसुलिन जो है एक प्रकार का प्रोटीन है। एक मिनट, प्रोटीन है, ऑप्शन क्या दिया हुआ था? कार्बोहाइड्रेट। यहाँ एंजाइम दिया ही नहीं, इसलिए प्रोटीन मान के चल सकते हैं। एंजाइम रहता तो एंजाइम होता है इंसुलिन। चलिए, बोतल का दूध पीने वाले बच्चे की तुलना में माँ का दूध पीने वाले बच्चे में निम्नलिखित में कौन सा विशिष्ट लक्षण देखने को मिलते हैं? तो बोतल का दूध और माँ का दूध में क्या लक्षण देखने को मिलता है? देखिए, वो दीर्घकाय नहीं होगा, उनमें रोगी का प्रतिरोध क्षमता आपका अधिक होगा और दूसरा उसमें विटामिन और प्रोटीन अधिक मिलते हैं। तो माँ का दूध में ये सब फायदा है, इसलिए तो पिया जाता है। उसकी लंबाई में असामान्य वृद्धि होगा, ऐसा नहीं है। बोतल का बच्चा का भी वही आट रहेगा और माँ का बच्चा माँ का दूध पिएगा, उसका भी हाइट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। जीवन की मूल इकाई क्या है? तो जीवन की मूल इकाई जो है वो कोशिका है। लिंकेज शब्द दिया गया था तो मोर्गन के द्वारा ये जो लिंकेज शब्द यहाँ पे है वो दिया गया था, जो कि डार्विन ने जैव विकास के सिद्धांत दिया था। मॉडल मेंडल जो है आनुवंशिक संबंधी का संबंधी विकास दिए थे। इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? अब इनहेरिटेड एक्वायर्ड सिद्धांत किसके द्वारा? वही है, मैं आपका क्या है, लैमार्क के द्वारा दिया गया था। अच्छा, लैमार्क के द्वारा।
यदि खाद्यान्न का सुरक्षित संग्रह सुनिश्चित करना हो तो कटाई के समय उसका आर्द्रता अंश कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए? तो ये दिया गया है आपका 12 प्रतिशत। पौधों में व्हाइट बर्ड रोग किसकी कमी से होता है? तो जिंक की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे सुमेलित करने के लिए दिया, उम्मीद करते हैं ये सुमेलित किया गया होगा। उपयुक्त में से क्या दिया गया है यहाँ सुमेलित करने के लिए कि सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे देखिए सूखा जो होता है वो विटामिन डी से ही होता है, सूखा रोग मतलब हड्डी उड्डी आपका हो गया। फिर दूसरा है बेरी बेरी विटामिन बी वन से ही होता है। फिर आपका निसंधता, ये विटामिन आपका है, मतलब आंख से संबंधित बीमारी है, विटामिन ए से होता है। स्कर्वी विटामिन सी से होता है, मतलब यहाँ सीधा सीधा मिला के दे दिया था, परेशान नहीं करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मेरा भी हालत हो गया है पढ़ते पढ़ते खराब। सोआ रिग्पा प्रणाली क्या है? तो यहाँ पे है तिब्बती पारंपरिक चिकित्सक प्रणाली को सोआ रिग्पा प्रणाली के नाम से जानते हैं। परखनली शिशु के मामले में निषेचन परखनली के अंदर होता है। उसके बाद है इन विट्रो निषेचन होता है तो शरीर के बाहर निषेचन होता है, वही परखनली में होता है, उसी को बोल रहे हैं। किसी वयस्क कामगार के लिए एक दिन में संतुलित आहार, कार्बोहाइड्रेट खाद्य और कुल प्रोटीन खाद्य क्रमशः कितना होना चाहिए? तो आपको दिया गया है कामगार के लिए साढ़े चार सौ से पाँच सौ ग्राम आपको कार्बोहाइड्रेट लेना होगा और बयासी से सौ ग्राम आपको प्रोटीन लेना होगा, सौ ग्राम आपको फैट लेना होगा, ये आपका दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन देखते हैं 181, विकास के उत्परिवर्तन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो ह्यूगो ड्यू व्रीज के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित करता है? तो जाइमेज। विज्ञान एवं टेक्नोलॉजी, यहाँ science टेक्नोलॉजी से यहाँ पे सवाल आपका देखिए दिया है टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट से, तो उम्मीद करते हैं यहाँ से भी सवाल थोड़ा बहुत अगर मिल जाए या कुछ आइडिया आ जाए तो पढ़ लेते हैं। यहाँ बोलता है सूचना प्रौद्योगिकी को परिभाषित किया गया है computer और नेटवर्क से, तभी आप दूसरे से जोड़ सकते हैं। computer में आईसी का मतलब क्या होता है? तो आ, यहाँ पे होता है इंटीग्रेटेड चिप, सिलिकॉन चिप। अच्छा, सिलिकॉन चिप यहाँ से बनता है, वो दिया है, इंटीग्रेटेड सर्किट के तौर पे जानते हैं। चलिए उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि भारतीय वायुसेना के बेड़े बहादुर उपनाम वाला कौन सा लड़ाकू विमान सेवानिवृत्त हो चुका है? तो मिग 27 दिया है। प्रथम सौर ऊर्जा चालित वायुयान जिसने पृथ्वी का पूर्ण चक्कर लगाया वो है सोलर इंपल्स 2। उसके बाद है भारत की पहली सशस्त्र परमाणु पनडुब्बी जो है वो आईएनएस अरिहंत है, तो सशस्त्र परमाणु पनडुब्बी जो है वो है आईएनएस अरिहंत। उसके बाद है ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के जाने में सक्षम सुखोई 30 के एम के आई विमान का पहला स्क्वाड्रन उपमानित किया गया था, तो यहाँ टाइगर शार्क करके यहाँ पे दिया गया है। देखिए ये सब पुराना करंट अफेयर है तो हो सकता है बहुत ज़्यादा ना पूछा जाए, रिसेंट टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट वहाँ से पूछा जाए, लेकिन फिर भी कुछ आइडिया आ जाए, देख लेते हैं। विश्व का पहला सीएनजी पोर्ट टर्मिनल किस स्थान में है? तो आपका भावनगर में है, जो कि गुजरात में बढ़ता है। उसके बाद है भारत का पहला स्वदेशी विमान पोत आई ए सी वन विक्रांत किस शिपयार्ड में बनाया जा रहा है? तो ये कोचिन शिपयार्ड में, केरल में बनाया। चंद्रमा पर जाने वाले दुनिया की पहली प्राइवेट फ्लाइट का नाम है मून एक्सप्रेस। उसके बाद है भारतीय उपग्रह सिग्नल इनसेट किससे संबंधित है? तो इनसेट है मौसम विज्ञान से संबंधित। अब लिमिटेड क्वेश्चन है, आठ दस क्वेश्चन बाकी हुआ है, खत्म हो जाएगा। उसके बाद मेरा परेशानी भी खत्म हो जाएगा पढ़ने का। निम्नलिखित में किन्हें भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है? विक्रम साराभाई। ये लोग एग्जाम डेट इतना करीब दे दिया है कि परेशानी ही करना पड़ रहा है, भले हम कितना भी मोटिवेट करें वो अलग लेवल है, लेकिन आपको समझना चाहिए कि एग्जाम अगर आप दे रहे हैं तो कम से कम महीना भर का तो टाइम दीजिए फॉर्म भरने के बाद। और वो, वो भी आपका बात पे कोई विश्वास भी नहीं करता है कि आप लीजिएगा कि नहीं। तो जब नोटिफिकेशन आया था तभी लोग विश्वास कर सकते हैं, मेरे कहने से या किसी के कहने से लोग विश्वास नहीं करता है। आप अपना एक तरह से ये क्रेडिट खुद खराब करके रखे हैं JPSC कि कब क्या होता है, एक दिन पहले एग्जाम रद्द कर देता है, उसको कोई गारंटी नहीं। तो यहाँ इलेक्शन वगैरह आना था, किसी को भरोसा ही नहीं था एग्जाम होगा, लेकिन ले रहा है। चलिए जो भी है, यहाँ पे अब एक्सक्यूज देने से क्या फ़ायदा है, यहाँ पे अब दुर्घटना घट ही चुका है तो इसी से हम लोगों को निकलना है, निकल लिए तो ठीक, नहीं निकले तो अपने तरफ से तो ये नहीं रहेगा कि हम प्रयास नहीं किए थे। प्रोजेक्ट लून बेतार संचार प्रौद्योगिकी से संबंधित है। उसके बाद है एम आई मिनी मानी ऐप जो है वो क्या से संबंधित है? तो ये संबंधित है मोबाइल एडेड नोड आइडेंटिफिकेशन से संबंधित है, जिसके बारे में कहा जाता है दृष्टिबाधित लोगों को करेंसी नोट के मूल्य की पहचान करने के लिए ये बनाया गया था मनी ऐप। मनी ऐप है, मानी करके हम पढ़ रहे थे, मनी है, है ना। तो ठोस अपशिष्ट निपटान की समस्या को कैसे काम किया जाता है? तो रिसाइकलिंग के द्वारा यहाँ पे देता होगा, देख लेते हैं क्या आंसर दिया है। हाँ, रिसाइकलिंग के द्वारा ही होता है। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का निर्माण हुआ है तो भारत और रूस से ब्रह्मोस यानी कि यहाँ पे ब्रह्मपुत्र और मोस्कोवा नदी जो है उसके नाम से ही रखा गया था। उसके बाद यहाँ पे इसको दागो और भूल भूल जाओ भी कहते हैं। थुम्बा में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र की स्थापना के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारण निम्नलिखित में कौन सा था? तो वो है भूचुंबकीय विषुवत रेखा, मतलब के नज़दीक। कहने का मतलब है कि आप विषुवत रेखा के नज़दीक है तो उसको आपको बाहर इजेक्ट करना थोड़ा सा आसान हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे एक तरह से कहिए जी का मान कम होता है, जी का मान कम होगा तो वो कम दूरी अथी से खींचेगा। चलिए, संचार उपग्रह वायुमंडल के किस स्तर में अवस्थित किए जाते हैं? तो आयन मंडल में। उसके बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मुख्यालय कहाँ है? तो इसरो का मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु में है। इसरो और इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स का संयुक्त उद्यम प्रोजेक्ट निम्नलिखित में से किसके लिए है? तो ये जो है ऑप्टिकल टेलीस्कोप की स्थापना के लिए किया गया है। बुद्धि बहुबुद्धिमत्ता के सिद्धांत का पितामह किसको कहा जाता है? तो ये दिया गया है हावर्ड गार्डनर, बहुबुद्धिमत्ता, बाप रे बाप। मेघ संगणना सेवा सम्मिलित नहीं करती है, नाम भी तो ऐसा ऐसा। विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम आवंटन।
उसके बाद अब चलिए, अब ख़त्म ही होने वाला है। एक पेटाबाइट बराबर होता है तो हज़ार टेराबाइट होता है। उसके बाद है क्वांटम सूचना का मूल मात्रक जो है वो क्या है, तो यहाँ पे क्यूबाइट है, क्यूबिट के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित में कौन computer की चतुर्थ पीढ़ी की भाषाएं हैं, तो रे, रेमिस टू फो, फोकस और नोमाड और ओरेकल ये सब दे रहा है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया निम्नलिखित में कौन आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो इनपुट आउटपुट ये तो टच की स्क्रीन है, इनपुट है, टच कीजिएगा तो इनपुट डिवाइस होगा, आउटपुट तो बाहर देता है। चलिए देखते हैं लास्ट में यहाँ क्या क्वेश्चन है 208 में, निम्नलिखित में कौन एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है, तो ये इंटरनेट एक्सप्लोरर है, ये ओपन सोर्स नहीं है, यानी कि आप क्रोम जब क्रोम कहते हैं माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस कीजिएगा तभी आपको एक्सप्लोरर मिलेगा। उसके बाद एक किलो बाइट में कितने बिट्स होते हैं, तो यहाँ पे बिट्स कैलकुलेशन करके निकाला है, आप देख लीजिए, यहाँ पॉज करके देखना है तो 18 यान, तो एक बाइट में आठ बिट होता है, एक किलो बाइट में इतना होता है, तो आठ से गुना कर दीजिएगा तो 8192 बिट्स निकल जाएगा। वेब पोर्टल जो संबंधित है वो किससे संबंधित है, तो एग्रीकल्चर से है, डैक्सनेट करके D A C N E T करके यहाँ पे दिया है वेब पोर्टल, तो डैकनेट के रूप से एग्रीकल्चर से संबंधित है। इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर सबसे अधिक उपयोगी है किसी डॉक्यूमेंट को बनाने, एडिट करने और प्रिंट करने में, तो सबसे अच्छा है वर्ड प्रोसेसर। चलिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। खत्म हो गया, चलिए परेशानी खत्म हो गया हम लोगों का, सब हम लोग पढ़ दिए। अब देखिए आपका science तो क्लियर हम कंप्लीट क्या किए, देखिए जैसा भी है जैसा किए, इस प्रेशर में इतना भी करना बहुत मुश्किल होता है, और हो सकता है आपको लगा होगा पूरा वीडियो आप देखे होंगे तो चीज़ों को बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन हम नहीं कर पा रहे थे। रीज़न था हम जानबूझ के भी नहीं कर रहे थे, और जब माइंड बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस रहता है, एक ही साथ सब चीज़ बनाना रहता है, तो एक्सप्लेन अच्छा से हम कर भी नहीं पाते हैं, कोई भी नहीं कर पाएगा इतना सारा क्वेश्चन को यहाँ पे, तो थोड़ा सा तो दिक्कत होता है। बहुत सारा चीज़ों को पढ़ाना है, पेपर वन है, पेपर टू है, आपका सब चीज़ को लेते हुए चलना है, तो थोड़ा तो दिक्कत होता है। तो यहाँ हिस्ट्री हम कंप्लीट करवा दिए पंद्रह क्वेश्चन, ज्योग्राफी दस क्वेश्चन, इंडियन पॉलिटी आपका टेन क्वेश्चन कंप्लीट, इकोनॉमिक छोड़ दिए, science technology fifteen question, Jharkhand आपका ऑलरेडी पेपर टू के अंतर्गत हो रहा है आपका, फिर नेशनल और इंटरनेशनल currentaffairs ये तो छोड़ दीजिए, मिसलेनियस टॉपिक जीवन अगर बचा रहे इस सप्ताह से पहले वीडियो बनाने सकेंगे तो अगर कुछ मिलेगा तो इसके बारे में बना देंगे, और नहीं तो समझिए इतना पढ़ के आप एग्जाम देने चले जाइए। उम्मीद करते हैं आपका रिजल्ट जो होगा वो बेहतर होगा। मिलते हैं इसी प्रकार के और भी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।